चलिए जी, आज हम अपनी GST की दूसरी क्लास शुरू करते हैं। पहली जो क्लास थी हमारी उसमें हमने इंट्रोडक्शन करा था, हमने देखा था कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में कि भाई संविधान क्या कहता है, संविधान को क्यों बदलना पड़ा, ठीक है ना। और उसके बाद हमने 174 सेक्शंस का रिव्यू करा था कि भाई जो GST के अंदर 174 सेक्शंस हमारे हैं वो क्या-क्या कहते हैं। तो हमारे को एक कंप्लीट बैकग्राउंड पता लग गया था पूरी क्लास का। यहां तक कोई डाउट आपको नहीं हुआ होगा, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। अगर कोई डाउट्स आपका है तो मैंने आपको नंबर दिया था कि उस नंबर पर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। अब चलते हैं आगे की बात। आज हमारा जो स्टार्टिंग है, चाहे GST लॉ पढ़ो चाहे इनकम टैक्स लॉ पढ़ो, तो सबसे पहले हमें पढ़ना होता है चार्जिंग सेक्शन। तो हमने आपको ये बताया था कि भाई जो चार्जिंग सेक्शन हम इसमें पढ़ेंगे तो चार्जिंग सेक्शन से हम स्टार्ट करेंगे पढ़ना। चार्जिंग सेक्शन का मीनिंग क्या हुआ कि भाई GST में चार्जिंग सेक्शन का मतलब ये हुआ कि अगर आपने वाला सेक्शन पढ़ा, ये सेक्शन हमें बताएगा कि GST किस पर लगेगा। क्योंकि आप अपने आसपास अगर देखोगे तो बहुत सारे लोगों पर GST है और बहुत सारे लोगों पर GST नहीं है। भाई आप लोग हो, आपके के ऊपर तो GST नहीं लगता, लेकिन हिंदुस्तान में तो रह ही रहे हो, लेकिन KJ Classes पर GST लग रहा है। तो ऐसा क्या है, GST किस पर लगता है किस पर नहीं लगता। फिर दूसरी बात, अगर लगता है तो किसे रजिस्ट्रेशन कराना है किसे नहीं। क्योंकि आपने देखा होगा, आप एक मार्केट में से निकल जाओ, उसमें 50 दुकानें होंगी, 50 में से 20 दुकानों ने रजिस्ट्रेशन करा रखा होगा और 20 दुकानों ने नहीं करा रखा होगा। तो ऐसा क्या है कि क्या GST REGISTRATION कराने से GST लगता है? तो इसका फंडा क्या है, आज हम चार्जिंग सेक्शन की मदद से करेंगे और फिर हम रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे। क्लियर हुआ? हाँ जी। तो हमारा चार्जिंग सेक्शन सीजीएसटी में कौन सा था? सेक्शन 9। सीजीएसटी हमने कितने एक्ट पढ़े थे? एक सीजीएसटी एक्ट पढ़ना था हमें और एक आईजीएसटी। तो हमारा चार्जिंग सेक्शन सीजीएसटी में क्या था? सेक्शन 9। और आईजीएसटी का चार्जिंग सेक्शन कौन सा था? सेक्शन, इसी के सामने लिख लो भाई, इसी के सामने लिख लो अपनी नोटबुक में कि भाई सीजीएसटी का चार्जिंग सेक्शन है सेक्शन 9 और आईजीएसटी का क्या है? 5। अगर हमने सीजीएसटी का चार्जिंग सेक्शन 9 पढ़ लिया तो आईजीएसटी का 5 भी हमारा 90% कंप्लीट हो जाएगा। चार्जिंग सेक्शन के नाम से क्लियर हो रहा है आपको?
जहां से चार्ज क्रिएट हो रहा है, जहां से क्या हो रहा है? चार्ज, ठीक है ना। तो पहला सेक्शन हमें यही पढ़ना है। हमने लास्ट क्लास में भी थोड़ा सा इसे टच करा था, लेकिन आज हम इसे पूरा टच करेंगे, ठीक है। तो सेक्शन 9 क्या कहता है? यहां पर वर्डिंग है लेवी और दूसरा क्या है? Collection. Levy and collection. Levy का मतलब क्या बोला था मैंने? लगाना। और कलेक्शन का मतलब क्या बोला था? कलेक्ट करना। ऐसा कई बार हो सकता है कि तुम्हारे ऊपर लेवी तो हो जाए लेकिन कलेक्ट ना हो। घर पे भी कई बार ऐसा हुआ होगा, मम्मी ने बोला होगा तेरे दो चाटे लगा दूंगी, तो क्या हो गया? लेवी। क्या हुआ? लेवी। और अगर मम्मी ने नहीं लगाए वो दो चाटे तो मम्मी ने कलेक्ट नहीं करा, ठीक है। लेवी तो हुए लेकिन कलेक्ट नहीं हुए। क्लियर हुई मेरी बात? तो यहां पर हम दोनों वर्ड्स को देखेंगे, लेवी एंड कलेक्शन। जैसे मैंने एग्जांपल दिया था लास्ट क्लास में जीएसटीआर 1 की लेट फीस, जीएसटीआर 1 की लेट फीस लेवी तो है लेकिन अभी डिपार्टमेंट ने कलेक्ट करनी शुरू नहीं करी है। जिन लोगों ने लेट फाइल करी है उन पर लगती तो है लेकिन डिपार्टमेंट ने कलेक्ट नहीं की। क्लियर है? तो ऐसे ही हम चार्जिंग सेक्शन को पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा ध्यान देना, अटेंशन चाहिए तुम्हारी पूरी, क्योंकि देखो GST के अंदर मैं कहीं से भी तुम्हें GST पढ़ा दूं तो कहीं ना कहीं लिंकेज आएगी कि ये वाला सेक्शन पढ़ रहे हैं तो दूसरा सेक्शन बीच में आएगा, दूसरा पढ़ेंगे तो तीसरा बीच में आएगा। लेकिन मैं तुम्हें कुछ इस तरीके से GST पढ़ाने की कोशिश करूंगा कि जो भी सेक्शन बाद में आने वाले हो वो मैं तुम्हें पहले ही पढ़ा दूं, जिससे कि आपको डिफिकल्टीज कम से कम हो। क्लियर हुई मेरी बात? तो हम बात कर रहे हैं किसकी? सेक्शन 9 चार्जिंग सेक्शन। इसके अंदर 5 सब सेक्शन है। कितने सब सेक्शन है? 5 सब सेक्शन है, ठीक है। तो हम पांचों को बारीकी बारीकी से पढ़ेंगे। पहला सेक्शन क्या कहता है? Sub section 1 of section 9 convey, ठीक है। मैंने थोड़ा सा लैंग्वेज को चेंज करा है, आपके पास अगर एक्ट की लैंग्वेज होगी तो आप एक्ट की लैंग्वेज से देख लेंगे, ठीक है ना। Sub section 1 of section 9 convey that subject to provision. ये क्या होता है? सब्जेक्ट टू। अब सब्जेक्ट टू का मतलब क्या होता है, कोई बताएगा मुझे? सब्जेक्ट टू, सब्जेक्ट टू नहीं।
उस दायरे से बाहर।
अब यहां पर कुछ शब्दों का ध्यान रखना है आपको। अब जैसे ही मैंने बोला सब्जेक्ट टू प्रोविजन, मतलब कि सब्जेक्ट टू का मतलब होता है इसका ध्यान में रखते हुए, इसे ध्यान में रखते हुए। सब्जेक्ट टू का मतलब क्या है? इसे ध्यान में रखते हुए। अगर यहां पर लिखा रहता नोट विद स्टैंडिंग, क्या लिखा रहता? नोट विद स्टैंडिंग, मतलब कि ओवर रूल करते हुए। क्या करते हुए? ओवर रूल। तो हमने क्या बोला? Subject to provision of subsection 2, कि सबसेक्शन 2 में जो लिखा हुआ है उसको ध्यान में रखते हुए ये सेक्शन ये कहता है there shall be levied a tax called, कि हम एक टैक्स लगाएंगे जिसका नाम क्या होगा? Central goods and service tax. तो यहां पर हम कौन से, किसका एक्ट पढ़ रहे हैं? चार्जिंग सेक्शन किसका पढ़ रहे हैं? सीजीएसटी का। तो यहां पर सीजीएसटी लगेगा, किस पर लगेगा जी? इंट्रा स्टेट सप्लाई पे। किस पे लगेगा? Intra state. अब हमने जब ये देखा था कि इंट्रा स्टेट सप्लाई क्या होती है, तो ये हमें कहां से पता लगेगी? बोलो, आईजीएसटी एक्ट का सेक्शन 8 पढ़ने से पता लगेगी कि क्या चीज इंट्रा है। ये लास्ट क्लास में भी डिस्कस हो गया था कि हम इंट्रा स्टेट सप्लाई क्या है, ये सेक्शन 8 हमें बताएगा आईजीएसटी का। लेकिन अभी जब तक हम वो सेक्शन ना पढ़ लें तब तक हम क्या मानेंगे कि इंट्रा स्टेट कोई एक सप्लाई होती है जिसके ऊपर क्या लगता है, सीजीएसटी। क्लियर हुई यहां पर बात? सप्लाई क्या चीज, सप्लाई, सप्लाई मैंने क्या बताया था कि क्या चीज सप्लाई है, ये कहां से पता लगेगा? बोलो, सेक्शन 7 से। कहां से पता लगेगा? सेक्शन 7 से। जब तक सेक्शन 7 हम ना पढ़ लें तब तक हम मान के चलेंगे कि जो नॉर्मल कोर्स में हमें सप्लाई पता है अभी तक वही मानेंगे। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा चार्जिंग सेक्शन कि इंट्रा स्टेट सप्लाई पर, इंट्रा स्टेट सप्लाई पर लगेगा। ठीक है, किसकी इंट्रा स्टेट सप्लाई? गुड्स की। किसकी जी? गुड्स की। और गुड्स की डेफिनेशन कहां से पता करनी है हमें? सेक्शन 2 सब सेक्शन 52। और सर्विस, और सर्विस, और सर्विस की डेफिनेशन। अब यहां पर एक चीज समझना, गुड्स की डेफिनेशन दी गई किसके अंदर? 252 में, तो सर्विस की 253 में नहीं होनी चाहिए थी,
Two one zero two alphabetic
ऐसा क्यों? तो यहां पर यह बात ध्यान रखना कि जब भी डेफिनेशंस हैं तो वो सारी क्या है, अल्फाबेटिकली। क्या है जी? अल्फाबेटिकली। तो कई बार अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो तो इस चीज को आपको मदद मिलेगी जानने में। जैसे मैं आपसे पूछूं एग्रीगेट टर्नओवर की डेफिनेशन, क्या बोलूं? एग्रीगेट टर्नओवर की डेफिनेशन आप बताओ 252 से पहले आएगी या बाद में? क्योंकि ये अल्फाबेट कहां से शुरू हो रहा है? ए से। अगर मैं बोलूं कि टैक्सेबल पर्सन की डेफिनेशन
services के बाद आएगा।
102 के बाद आएगी या पहले? बोलो जी, 102 के बाद में।
वन ज़ीरो टू के बाद में।
क्यों आएगी? क्योंकि यहां पर 102 तक क्या है? सर्विस। क्या है? सर्विस। क्लियर है मेरी बात या नहीं? यहां तक क्लियर है? यहां तक कोई डाउट? बोलो। तो हमने क्या बोला कि भाई इंट्रा स्टेट सप्लाई पर, इंट्रा स्टेट सप्लाई पर सीजीएसटी लगेगा। किस चीज की सप्लाई होनी चाहिए? गुड्स की और सर्विस की। अब मैं आपसे एक छोटी सी बात पूछ लेता हूं, मैं आपसे एक छोटी सी बात मुझे बताना, आप सब लोगों का बैंक में अकाउंट है? होगा? बैंक में अकाउंट होगा। तो जो ये बैंक में अकाउंट है, तो बैंक में जो आपका अकाउंट है उसमें बैलेंस भी होता होगा, लाख, दो लाख, पचास हजार, बीस हजार, तीस हजार। तो जब आपका बैंक में अकाउंट है तो उसमें बैलेंस भी है, तो आपको इंटरेस्ट मिलता है उस पर नहीं मिलता?
सेविंग में मिलता है।
हाँ, सेविंग पे मिलता है, करंट में नहीं मिलता। करंट में अगर एफडी वगैरह करा लो तो मिलता है। तो जो मेरे को बैंक से इंटरेस्ट मिला, बैंक से मुझे जो इंटरेस्ट मिला, तो क्या मैंने बैंक को कोई सर्विस दी या नहीं दी, ये बताओ। बैंक से इंटरेस्ट मिलना क्या मेरी सर्विस होगा या नहीं?
हाँ भाई, बैंक मुझे इंटरेस्ट दे रहा है या नहीं दे रहा?
इनकम तो जनरेट हो रही है।
बैंक मुझे इंटरेस्ट दे रहा है, तो बताओ मैंने बैंक को सर्विस दी या नहीं दी? सोचो, ये नॉर्मल चीजें आप नहीं सोच पाओगे। और अगर आपने ये चीजें नहीं सोची, नहीं दिमाग लगाया, तो पूरा GST गड़बड़। अब आपने कहा सर क्या मतलब? भाई मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, मैं आपको सर्विस दे रहा हूं, दिख रही है तुम्हें। मैंने बैंक में पैसा जमा करा, बैंक ने उसके बदले में मुझे कुछ इंटरेस्ट दिया, तो मैंने बैंक को सर्विस दी या नहीं दी? तो यहां पर जहां सर्विस लिखा है ना, यहां पर लिख लो एक लाइन डाल के, एक लाइन डाल के नीचे नोटिंग करके लिख लो। क्या लिखोगे कि जो मैंने बैंक में पैसा जमा करा, चाहे हिंदी में लिख लो चाहे इंग्लिश में लिख लो, क्योंकि आज मैं रजिस्ट्रेशन का चैप्टर पढ़ाऊंगा और उसमें इसकी जरूरत पड़ेगी। मैं रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में इसकी जरूरत पड़ेगी, तो मैं इसलिए बता रहा हूं, ठीक है। अगर मेरी बात पे यकीन ना हो तो मैं तुम्हें इसकी डेफिनेशन पढ़ा देता हूं पहले, ठीक है। तो पहले इसकी डेफिनेशन, तब तक आप हिंदी में लिख लो ये चीज कि बैंक में पैसा जमा करा तो मैंने बैंक को क्या दी? सर्विस दी। सुनने में अटपटा लग रहा है या नहीं? अभी GST के अंदर मैं तुम्हें ऐसी चीजें निकालूंगा सब अटपटी लगेंगी, लेकिन हमें वो मानना है, ठीक है। और अपनी बात को प्रूव करने के लिए तुम मेरी बात तो मानोगे नहीं, ठीक है। तो मैं तुम्हें क्या पढ़ा रहा हूं यहां पर? सर्विस की डेफिनेशन। क्या पढ़ा रहा हूं? सर्विस की डेफिनेशन पढ़ो। सर्विस मींस क्या लिखा है यहां पर? सर्विस मींस। जब भी कोई डेफिनेशन मीन से शुरू होगी तो उसका मीनिंग ये होगा कि मींस का मतलब मींस इसके बाहर कुछ नहीं है। तो कहता है एनीथिंग अदर देन गुड्स, कि जो गुड्स नहीं है वो सब सर्विस है, पहली चीज तो, ठीक है। मनी एंड सिक्योरिटीज, ठीक है, other than goods money and security. तो जो मनी है या सिक्योरिटी, सिक्योरिटी कौन से? शेयर्स वगैरह, उन्हें हम नहीं मानेंगे। मनी को भी हम सर्विस नहीं मानेंगे। मतलब कि तुमने मुझे 2000 रुपए दिए और मेरे से 100-100 के नोट ले लिए या 10-10 के नोट ले लिए, तो ये सर्विस नहीं है, ठीक है ना। बट क्या लिखा है? But includes activity relating to use of money. क्या लिखा है जी? Includes activity relating to use of money. Bank ने मेरी मनी को यूज करा या नहीं करा, ठीक है ना। और इट्स कन्वर्जन बाय कैश और by any other mode from one currency और denomination to another form currency for which a separate consideration is charge. तो यहां पर जो यूज ऑफ मनी है वो क्या है? सर्विस। क्या है जी? Use of money is a service. तो जब मैं बैंक में पैसे जमा करता हूं और बैंक मुझे उस पर इंटरेस्ट देता है, तो मैंने बैंक को क्या दी?
सर्विस दी। ये वाली बात अपने माइंड में रखना, ठीक है, यहां पर आपने नोट कर ली, ठीक है। तो मैं सर्विस की डेफिनेशन एक बार के लिए आपको क्लियर है? हाँ बोलो, सर्विस की डेफिनेशन क्लियर है या नहीं? बोलो। चले अब आगे चलते हैं। यहां से मुझे कुछ आपको बात बतानी है, इसलिए मैं आपके लिए ये चीज करी है। तो इन्होंने क्या बोला कि भाई सप्लाई ऑफ गुड्स होना चाहिए, सप्लाई ऑफ सर्विस होनी चाहिए, और both except on the supply of alcoholic liquor. Alcoholic liquor की सप्लाई पे GST नहीं आता, ये वाली बात कॉन्स्टिट्यूशन ने ही मना कर दी थी, है ना। लास्ट क्लास में हमने जब कॉन्स्टिट्यूशन में डेफिनेशन पढ़ी थी GST की, तो उसने कहा था सब पर GST लगाना, लेकिन किस पर मत लगाना, अल्कोहलिक लिकर में। There shall be no GST levied, ठीक है, ये हमने। और उसके बाद किस वैल्यू पे लगेगा, सेक्शन 15। किस पे लगेगा जी, डिटरमाइन बाय सेक्शन 15। और रेट कौन सा होगा जी, ठीक है, जो भी गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी, लेकिन नोटिफाई किससे ज्यादा नहीं हो सकता, 20%। क्या जी, 20% सीजीएसटी और 20% एसजीएसटी। तो आज की डेट में अगर रेट है, आज की डेट में रेट है कितना, 28%। कितना रेट है, मैक्सिमम रेट कितना है, तो 28 का मतलब क्या है, 14। तो कमर पक्की रखो, हो सकता है ये 28 कभी भी 40 हो जाए, लेकिन 40 से ज्यादा नहीं होगा। कब होगा 40 से ज्यादा? जब गवर्नमेंट्स अमेंड करेगी। लॉ को अमेंड करना पड़ेगा, लेकिन 40 से ज्यादा गवर्नमेंट्स नहीं कर सकती, ठीक है। और 40 तक नोटिफिकेशन लाके कर सकती है। क्लियर है? अब ये तो हो गया लेवी, ये तो क्या हो गया लेवी। लेवी समझ में आया? इंट्रा स्टेट सप्लाई पे लगेगा। सप्लाई किस चीज की होनी चाहिए? गुड्स और सर्विस की होनी चाहिए। वैल्यू डिटरमाइन कहां से करेंगे? सेक्शन 15 से। रेट कौन सा लगाएंगे? जो नोटिफाइड होंगे, लेकिन वो किससे ज्यादा नहीं होंगे? 20% से ज्यादा नहीं होंगे। क्लियर है? अब आगे की लाइन जो आज का इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, एंड कलेक्टेड, क्या लिखा है जी यहां पे आगे वर्डिंग, एंड कलेक्टेड। अब आ गई कलेक्टेड की बात, लगाएंगे, ठीक है, लगाना क्लियर हो गया। And collected in such manner as may be prescribed and shall be paid by, and shall be paid by, and shall be paid by taxable person. इस वर्ड को हाईलाइट कर लो कि ये जो टैक्स जो पेड करेगा वो कौन पेड करेगा? टैक्सेबल पर्सन। अगर जो व्यक्ति टैक्सेबल पर्सन ही नहीं है, जो व्यक्ति टैक्सेबल पर्सन नहीं है, उस पर टैक्स लेवी तो होगा लेकिन वो पेड नहीं करेगा। तो अब हमारे को क्या समझना है कि टैक्सेबल पर्सन कौन होता है। यहां पर इस चीज को समझे, चार्जिंग सेक्शन ने क्या क्या बात बोली, लेवी ऑन करेक्ट। उन्होंने बोला लेवी करेंगे सब पर, और कलेक्ट किससे करेंगे? टैक्सेबल पर्सन से। और अगर किसी तरीके से कपिल जैन टैक्सेबल पर्सन की डेफिनेशन से बाहर हो जाए, अगर कपिल जैन टैक्सेबल पर्सन की डेफिनेशन से बाहर हो जाए तो क्या कपिल जैन पे GST आएगा? लेवी तो होगा लेकिन कलेक्ट नहीं होगा। पहली चीज क्या थी भाई? गुड्स और सर्विस होना चाहिए, सप्लाई होना चाहिए, समझ रहे हो मेरी बात को? लेकिन अल्टीमेट मजे की बात क्या निकाल दी इन्होंने कि सब कुछ हो लेकिन तुम किससे बच के निकल जाओ? टैक्सेबल पर्सन से, तो मजा आ जाएगा। तो मैंने पूछा टैक्सेबल पर्सन क्या होता है, तो उन्होंने कहा सेक्शन 2107। अब निकाल लो सेक्शन 2107 किसकी डेफिनेशन है? टैक्सेबल पर्सन। बड़े ध्यान से पढ़ना भाई, मैं हर चैप्टर को पढ़ने का आपको तरीका बताऊंगा कि मैं ये चैप्टर क्यों पढ़ रहा हूं। तो टैक्सेबल पर्सन कौन होता है, क्यों पढ़ रहे हैं टैक्सेबल पर्सन की डेफिनेशन? अगर आपका क्लाइंट टैक्सेबल पर्सन की डेफिनेशन से अगर आप उसे बाहर कर दो तो जितना मर्जी GST लगा लेना, लेकिन उससे कोई भी कलेक्ट नहीं कर पाओगे। तो हमारे पास अगर कोई क्लाइंट आता है तो हम पहले उसे बताते हैं तुम टैक्सेबल पर्सन हो या नहीं। तो इन्होंने क्या बोला? टैक्सेबल पर्सन मींस, क्या बोला? Taxable person means a person who is registered, who is, उन्होंने कहा टैक्सेबल पर्सन वही है जो कि रजिस्टर्ड है, जो कि रजिस्टर्ड। अब यहां पर यह बात बड़ी अच्छी है, तो मैंने कहा कपिल जैन टैक्सेबल पर्सन वो होता है जो कि रजिस्टर्ड है, और टैक्स किससे लिया जाता है? टैक्सेबल पर्सन से। तो मैंने कहा मैं रजिस्ट्रेशन कराऊंगा ही नहीं, और जब मैं रजिस्ट्रेशन नहीं कराऊंगा तो क्या मैं टैक्सेबल पर्सन बनूंगा? नहीं, तो गवर्नमेंट में से टैक्स नहीं लेगी। गवर्नमेंट ने कहा रुको रुको रुको, इन्होंने कहा टैक्सेबल पर्सन कौन होता है? Means a person who is registered. तो इसका मतलब यहां से एक बात इंटरप्रिटेशन से निकल कर आई कि अगर कोई व्यक्ति GST में रजिस्ट्रेशन करा लेता है तो वो क्या बन जाता है? टैक्सेबल पर्सन, और उसके ऊपर GST लगेगा ही लगेगा। तो अगर कोई व्यक्ति GST में रजिस्टर्ड है, इसे नोट कर लो, अगर कोई व्यक्ति आपके आसपास GST में रजिस्टर्ड है तो आप उसे क्या बोलोगे? You are a taxable person. तो तुम पे लेवी भी होता है और तुम पे कलेक्ट भी होता है। अब तुम ये मत कहना मैं GST पे नहीं करूंगा, ठीक है। अब लेकिन अगर मुझे टैक्सेबल पर्सन से बचना है तो मैंने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया। तो उन्होंने क्या कहा कि taxable person means a person who is registered और liable to be registered under section 22 और 24। उसने कहा कपिल जैन रजिस्ट्रेशन मत लो, लेकिन अगर हमें यह पता लग गया कि तुम लायबल हो, क्या हो तुम? लायबल हो, किसके लिए? रजिस्ट्रेशन के लिए। कौन से सेक्शनों में? 22 और 24 में, तो हम तुम्हें भी टैक्सेबल पर्सन बना देंगे और टैक्सेबल पर्सन से टैक्स कलेक्ट होगा, चाहे वो किसी से कलेक्ट करे या ना करे। यहां पर इस बात को समझना, मेरी सेल, एग्जांपल लिख लो यहां पर, मेरी सेल 80 लाख रुपए, लेट सपोज कपिल जैन की सेल 80 लाख रुपए, लेकिन कपिल जैन GST में रजिस्टर्ड नहीं है। GST में क्या नहीं है? रजिस्टर्ड नहीं है। तो क्या कपिल जैन टैक्सेबल पर्सन है?
बट लाइबल हो गया ना।
क्या वो टैक्सेबल पर्सन है? चेक करेंगे कि अगर वो लायबल है सेक्शन 22 और 24 में, अभी के लिए लिमिट याद रखो, अभी मैं पूरा बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए आपको तो लिमिट पता है ना 40 लाख की, तो इसका मतलब वो टैक्सेबल पर्सन है क्योंकि वो लायबल है। लायबल है किसके अंदर? 22 के अंदर। तो ये टैक्सेबल पर्सन हो गया या नहीं हो गया? अगर ये टैक्सेबल पर्सन हो गया तो चाहे ये GST में रजिस्ट्रेशन कराए या ना कराए, गवर्नमेंट इससे टैक्स लेगी इस 80 लाख रुपए की सेल पर। आप मेरे पॉइंट को समझे या नहीं? हाँ, लेकिन इसके विपरीत एक व्यक्ति है जिसकी टर्नओवर 5 लाख है, जिसकी टर्नओवर कितनी है? 5 लाख, ठीक है। क्या ये लायबल है सेक्शन 22 और 24 से? अभी हम मान के चल रहे हैं नहीं लायबल है क्या? नहीं, लेकिन इसने अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया। बताओ ये टैक्सेबल पर्सन हो गया या नहीं? और अगर ये टैक्सेबल पर्सन हो गया तो क्या गवर्नमेंट से टैक्स कलेक्ट करेगी? करेगी। तो हमारे को क्या कोशिश करनी है, अगर GST से बचना है तो अपने आप को टैक्सेबल पर्सन मत बनाओ। लेकिन टैक्सेबल पर्सन कौन बनता है? जो लायबल हो 22 और 24 में। तो अगर अब हमें यह पता करना है कि हम पे GST लगेगा या नहीं, तो हमें 22 और 24 पढ़ना पड़ेगा। तो अब आपको क्लियर हुआ कि 22 और 24 क्यों पढ़ना है? Are you getting my point? मैंने डायरेक्ट आपको यह नहीं बोला कि 22 और 24 रजिस्ट्रेशन के लिए पढ़ना है, नहीं नहीं, 22 और 24 हमें रजिस्ट्रेशन के लिए नहीं पढ़ना, हमें क्या चेक करने के लिए पढ़ना है कि हम टैक्सेबल पर्सन है या नहीं। क्योंकि टैक्सेबल पर्सन कौन होता है? जो लायबल होता है, जो लायबल होता है। तो जब भी तुम्हारे पास कोई क्लाइंट आए, जब भी तुम्हारे पास कोई क्लाइंट आए कि मेरा GST में रजिस्ट्रेशन करा दो, तो सबसे पहले उससे बोलना कि अपनी इच्छा से करा रहे हो या तुम पे GST लगता है। वो कहेगा हाँ मेरे पे लगता है। उसे लगाने से पहले क्या चेक करना है? 22 और 24 कि तुम लायबल भी हो या नहीं। Are you getting my point? Her chapter का हमारे को पढ़ने से पहले यह पता होना चाहिए हम इस चैप्टर को पढ़ क्यों रहे हैं। सिंपल ये नहीं कि 22 और 24 पढ़ रहे हैं, ऐसे नहीं। बैक में जाके क्लियर हुआ? पहले हमने पढ़ा चार्जिंग सेक्शन। चार्जिंग सेक्शन क्या कहता है कि कलेक्ट किससे करेंगे? टैक्सेबल पर्सन से। किससे करेंगे? और टैक्सेबल पर्सन कौन होता है?
जो लायबल हो। और लायबल कौन से सेक्शनों में? 22 और 24 में। अब आपको समझ आया 22 और 24 क्यों पढ़ना है? स्टार्ट करें 22 और 24 पढ़ना। चलो अब आते हैं 22 और 24 पे, ठीक है। मैंने सेक्शन 9 को भी छोड़ दिया, सिर्फ एक सब सेक्शन पढ़ाकर। अभी इसके कितने रहते हैं हमारे? 4, वो भी आज की क्लास में हम फिनिश कर लेंगे, ठीक है। आपको समझ आ रही है, लय समझ आ रही है हम कैसे पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं SECTION-22। तो इन्होंने क्या बोला, इस बात को समझना। इन्होंने क्या बोला कि वैसे तो तुम्हें रजिस्ट्रेशन का पूरा ही चैप्टर पढ़ना है, तो रजिस्ट्रेशन के पूरे सेक्शन कहां से कहां तक थे? 22 से 30। और रूल्स कितने थे? 8 से लेकर 26। रूल कितने थे? 8 से 26। तो हम पहले सेक्शंस पढ़ेंगे फिर रूल्स। रूल्स कभी भी बिना सेक्शन पढ़े मत पढ़ लेना, ये मेरी वार्निंग है तुम्हें। जब तक सेक्शंस ना पढ़ लो तब तक रूल्स नहीं पढ़ने। ऐसा क्यों कह रहे हो? क्योंकि जब आप रूल्स पढ़ोगे तो वहां पर सेक्शन का रेफरेंस होगा, और जब तक आपने सेक्शन नहीं पढ़ा होगा तो आपको क्लियर नहीं होगा। तो 22 से 30 तक पूरे रजिस्ट्रेशन के सेक्शन पढ़ने हैं, लेकिन इसमें से दो सेक्शन किस लिए पढ़ने हैं? बोल, हम टैक्सेबल पर्सन है या नहीं, ठीक है, क्लियर है।
टैक्स बटन के लिए।
तो आ जाओ SECTION-22 और 24, SECTION-22 और SECTION-24। तो इन्होंने दो सेक्शन क्यों बनाए लायबल के लिए? पहली चीज हमारे को यह समझनी है, एक ही बना देते बहुत था। इन्होंने कहा दो सेक्शन है, एक तो है टर्नओवर बेस, एक तो क्या है टर्नओवर बेस्ड, और एक है मैंडेटरी, एक दूसरा क्या है
In certain cases.
मैंडेटरी। तो टर्नओवर बेस का मतलब क्या है, अगर तुम्हारी टर्नओवर कुछ स्पेसिफिक लिमिट से ऊपर होगी तो तभी तुम क्या बनोगे, टैक्सेबल पर्सन, तभी हम तुमसे टैक्स लेंगे, ठीक है। और मैंडेटरी में क्या है कि हम टर्नओवर को नहीं देखेंगे, हम तुम्हें टैक्सेबल पर्सन बनाते हैं और तुमसे टैक्स लेंगे, ठीक है। अब ये वाला जो सेक्शन है ये कई बार चेंज हुए, ठीक है, ये सेक्शन क्या हुए, कई बार चेंज हुए। तो मैं आपको फाइनल क्रक्स बताऊंगा कि फाइनल क्रक्स क्या है। अब आप इस चीज को समझना, हमारे देश में कितनी स्टेट्स है?
26, 29, 29.
हाँ? 29 कह रहा है कोई, 26 कह रहा है। प्रधान, भारत का प्रधानमंत्री बनोगे कैसे बनोगे तुम? हाँ, तुम्हें स्टेट ही नहीं पता। अच्छा, अंडमान निकोबार भारत में है या नहीं है? हाँ पक्का? लक्षद्वीप, लक्षद्वीप भी भारत में, हाँ पक्का? चलो तो भाई पहले ना ये समझ लो कि हमारे देश में स्टेट है कितनी, क्योंकि स्टेट वाइज यहां पर लिमिट होगी।
भारत का संविधान जब भी तुम कभी पढ़ोगे तो वहां पर मैं तुम्हें क्रक्स में बता देता हूं भाई, हमारे देश के अंदर, ठीक है ना, हमारे देश के अंदर 28 स्टेट्स तो एक है, ठीक है, और 3 स्टेट्स एक है। सर क्या मतलब? मैंने कहा बताऊंगा। हमारे देश के अंदर 28 स्टेट्स हैं और 3 ऐसी हैं जिनका लेजिस्लेचर है। 3 क्या है? जिनका लेजिस्लेचर है। स्टेट सिंपल कितनी है? 28, ठीक है। तो भैया अपने हिंदुस्तान में रहते हो, इतना तो पता हो कि कितनी स्टेट है, और 5 हमारी क्या है? यूनियन टेरिटरी। अब मैं इनके बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आपके पास आपका कोई क्लाइंट आए और उसकी 25 स्टेट्स में रजिस्ट्रेशन हो। अगर वो 25 स्टेट्स में रजिस्ट्रेशन हो या वो अपना बिजनेस 25 स्टेट्स में करना चाहता हो, तो आपको यहां पर पता होना चाहिए कि वो रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल है या नहीं, और किस स्टेट में है और किस स्टेट में नहीं, ठीक है। तो पहला रजिस्ट्रेशन क्या है? टर्नओवर बेस, ठीक है। तो अगर मैं हिंदुस्तान की बात करूं, ठीक है, ये हमारा हिंदुस्तान, इसके अंदर मैंने क्या बताया, 3 चीजों में बांटा मैंने अपने आप को। एक तो बोला क्या, स्टेट, और एक बोला यूनियन टेरिटरी। पता है ना यूनियन टेरिटरी क्या होती है? क्या होती है यूनियन टेरिटरी?
केंद्र शासित प्रदेश।
केंद्र शासित प्रदेश। क्या जी? केंद्र शासित प्रदेश। और फिर ये क्या होती है? यूटी विद लेजिस्लेचर। इसका मतलब क्या होता है?
Government with separate legislation. Unit trust.
तो यहां पर समझो, ठीक है, अगर आप संविधान की बात करोगे तो संविधान में दो ही चीजें, स्टेट्स, ठीक है, और यूनियन टेरिटरी, ठीक है। लेकिन GST के एंगल से हमें ये 3 पढ़ना पड़ता है। सर ऐसा क्या है? मैं आपको बताऊं कि भाई देखो, जो संविधान हमारा बना उसमें जैसे उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश क्या सिंपल स्टेट, स्टेट होगी यहां पर, और यहां पर इनका मुख्यमंत्री होगा, इनकी विधानसभा होगी, और ये अपने सारे कानून बनाएंगी। कौन से कानून बनाएंगी? जो भी स्टेट लिस्ट में लिखे होंगे। जो भी किसमें लिखे होंगे? लास्ट क्लास में हमने डिस्कस करा था स्टेट लिस्ट, तो जो भी स्टेट लिस्ट में लिखे होंगे उसमें कानून बनाएगी, चाहे वो टैक्स का कानून हो, चाहे पुलिस का कानून हो, चाहे कुछ भी। अब हम बात करते हैं यूटी, किसकी बात करते हैं जी? You, union territory. Union territory हमने एक एग्जांपल ले लिया, अंडमान एंड निकोबार। इन्होंने क्या कहा कि यह है केंद्र शासित प्रदेश, यहां पर ना तो कोई मुख्यमंत्री होगा, ना यहां पर कोई विधानसभा होगी, यहां पर एक ही व्यक्ति होगा, ठीक है, एलजी, सुना है ना नाम, ठीक है, कौन?
हाँ, लाइफ गुड, ये तो एलजी कंपनी वाला नहीं भाई, ठीक है, लेफ्टिनेंट गवर्नर, ठीक है, लेफ्टिनेंट गवर्नर होगा वही इसे देखेगा। क्लियर हुई बात? अब एक तीसरा और निकल कर आ गया, तीसरा निकल कर आ गया दिल्ली। क्या निकल कर आ गया? दिल्ली। दिल्ली क्या है?
स्टेट भी और यूटी भी है।
दिल्ली क्या है? दिल्ली स्टेट नहीं है, दिल्ली क्या है? यूनियन टेरिटरी। क्या है? यूनियन टेरिटरी है तो केंद्र शासित प्रदेश, लेकिन इसके साथ कुछ अरेंजमेंट ऐसा किया हुआ है कि केंद्र शासित प्रदेश भी है लेकिन स्टेट भी है। सर क्या मतलब? इन्होंने क्या कहा कि यहां का मुख्यमंत्री भी होगा, है ना मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी, यहां का मुख्यमंत्री भी होगा, यहां की विधानसभा भी होगी, ठीक है जी, यहां का मुख्यमंत्री भी होगा और यहां की विधानसभा भी होगी, और साथ में इस विधानसभा के अंदर कानून भी बनेंगे, लेकिन सारे कानून विधानसभा नहीं बनाएगी, सारे कानून विधानसभा नहीं बनाएगी। टैक्सेशन वाले कानून तो विधानसभा बना देगी, लेकिन अगर मैं बात करूं पुलिस की, जैसे अरविंद केजरीवाल बार बार क्या कहते हैं, दिल्ली पुलिस मेरे हाथ में नहीं है, क्योंकि पुलिस से रिलेटेड कानून कौन बनाएगा? यूनियन। क्या बनाएगी? यूनियन। तो यहां पर अब आपको ये क्लियर हुआ, इन तीनों का मतलब क्लियर हुआ या नहीं? स्टेट का मतलब क्लियर हुआ? हाँ, स्टेट मतलब क्या है? विधानसभा भी, मुख्यमंत्री भी, सारे कानून, पुलिस वुलिस, टैक्स वैक्स सब हम बनाएंगे। यूनियन टेरिटरी का मतलब ना विधानसभा ना मुख्यमंत्री, सिर्फ और सिर्फ एलजी, ठीक है, सब वो बनाएंगे यूनियन टेरिटरी। और इसका मतलब क्या हुआ? यूटी प्लस लेजिस्लेचर है तो यूटी, लेकिन साथ में क्या है? विधानसभा भी है, साथ में क्या है? मुख्यमंत्री भी है, साथ में टैक्सेशन के कानून बनाएगा, साथ में टैक्सेशन के कानून बनाएगा, लेकिन पुलिस वाले कानून या पब्लिक ऑर्डर वाले कानून नहीं बनाएगा। अगर हम GST पढ़ रहे हैं तो GST की नजरों में क्या यूटी विद लेजिस्लेचर को स्टेट माना जाए या नहीं? तुम बताओ GST की नजरों में, क्योंकि हमारे को क्या मतलब है? टैक्सेशन। किस कैसे मतलब है? टैक्सेशन। तो GST की नजरों में जब भी हम बात करेंगे, जब भी हम बात करेंगे तो हम कितनी स्टेट मानेंगे भाई?
Thirty one.
31। कितनी स्टेट मानेंगे? 31। अब ये मैं सारी बातें क्यों बता रहा हूं? मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि तुम्हारे पास कोई क्लाइंट आ सकता है, वो नागालैंड से हो, हो सकता है या नहीं, तो आपको उसकी लिमिट पता होनी चाहिए ना। और पांच हम क्या मानेंगे? यूनियन टेरिटरी। तो मैंने आपकी सहूलियत के लिए ये मैंने एक चार्ट बना दिया, ठीक है। इस चार्ट को समझने का एक सिंपल फंडा तो यह है कि मैंने चार्ट बना दिया, उसके सामने लिमिट लिख दी, काम खत्म। एक है कि नहीं सर ये लिमिट आई तो आई कैसे, मुझे बताओ, क्योंकि मैं चार्ट पूरा याद नहीं कर सकता। जिसके आगे मैंने एस लिखा हुआ है उसका मतलब क्या है? स्टेट। जिसके आगे मैंने एस प्लस यूटी लिखा हुआ है क्या मतलब है?
है तो ये यूटी, है तो ये यूटी, लेकिन GST की नजरों में इसे क्या समझना, स्टेट। और जिसके सामने यूटी लिखा हुआ है तो वो तो यूटी है ही, ठीक है ना जी, और बाकी सब स्टेट। क्लियर हुई मेरी बात? तो जब ये GST का कानून बन रहा था तो अब इन्होंने क्या कहा, हर व्यक्ति को पकड़कर तो GST नहीं लगा सकते, तो हमें कुछ ना कुछ रिलैक्सेशन देना पड़ेगा। क्योंकि आप अगर गली से निकलते हो तो आप सैलून पे गए तो सैलून छोटा व्यक्ति है, ठीक है, उसकी टर्नओवर हो सकता है कि वो साल में कितने रुपए कमा रहा हो, 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, क्या उस पर GST लगा दे? हाँ, मोची जो बैठा हुआ है क्या उस पर GST लगा दे? क्योंकि गुड्स और सर्विस तो दे रहे हैं सब, गुड्स और सर्विस तो दे रहे हैं, मतलब चार्जिंग सेक्शन में तो आ रहे हैं, चार्जिंग सेक्शन में आ रहे हैं या नहीं आ रहे बोलो। लेकिन अब उन्हें बाहर निकालने के लिए कि उन्हें GST के दायरे से बाहर निकालना हो तो हमने उसे किसकी डेफिनेशन से बाहर करा, टैक्सेबल पर्सन। और कहां पे, कहां से टैक्सेबल पर्सन, SECTION-22 और 24। तो हमने SECTION-22 में क्या लिखा, जिस व्यक्ति की टर्नओवर, हमने क्या बोला, जिस व्यक्ति की टर्नओवर, जिस पर्सन की टर्नओवर, जिस सप्लायर की टर्नओवर एक सर्टेन लिमिट से कम होगी वो टैक्सेबल पर्सन ही नहीं है। और अगर वो टैक्सेबल पर्सन नहीं है, अगर वो अपनी इच्छा से देना चाहे, अगर वो अपनी इच्छा से देना चाहे तो रजिस्टर्ड करा ले अपने आप को और क्या बन जाए, टैक्सेबल पर्सन। लेकिन हमारी नजरों में वो टैक्सेबल पर्सन नहीं है। तो अब हमारी बात हुई है टर्नओवर की बात। अब ये बताओ, जब GST लगता है तो सीजीएसटी भी लगता है और एसजीएसटी भी लगता है। तो जब ये लिमिट सेट हो रही होंगी तो स्टेट और सेंटर दोनों ही होंगी। तो जिस स्टेट्स को अपने यहां पर लोगों को फायदा देना होगा उन्होंने लिमिट्स ज्यादा रखी होगी या कम? क्या रखी होगी? ज्यादा। उन्होंने ये लिमिट्स क्या रखी होंगी? ज्यादा, कि भाई हम इस लिमिट्स तक तुमसे कोई भी टैक्स नहीं लेंगे। जितनी लिमिट्स कम रखेंगे उतना टैक्स बेस बढ़ जाएगा, जितनी लिमिट्स बढ़ाएंगे उतना टैक्स बेस कम हो जाएगा। तो SECTION-22 सब सेक्शन 1 की ओपनिंग लाइन निकाल लीजिए। SECTION-22 किसके बेस पर है? टर्नओवर। किसके बेस पर? टर्नओवर। तो इन्होंने क्या बोला, SECTION-22 निकाल लिया, क्या कहता है ओपनिंग लाइन इसकी, एवरी सप्लायर। क्या वर्डिंग से शुरू है यहां पर? एवरी सप्लायर। ध्यान से पढ़ना, आपको मजा आएगा समझ में, नहीं तो लिमिट्स एक मिनट में रट भी सकते हो। तो यहां पर इन्होंने क्या बोला, एवरी सप्लायर। अब जब हम बात करें एवरी सप्लायर, तो सप्लायर कौन होता है, उसकी डेफिनेशन किसमें लिखी है, SECTION 2105 में, ठीक है। Every supplier shall be liable to be registered, shall be, यहां पे वर्डिंग क्या है, शैल बी, कि हर वो सप्लायर, यहां पे इन्होंने पर्सन नहीं बोला, यहां पे इन्होंने कोई और वर्ड नहीं बोला, क्या बोला, सप्लायर, जो भी सप्लाई करता होगा, चाहे गुड्स की करे चाहे सर्विस की करे। तो इन्होंने कहा every supplier shall be liable to be registered under this act, ठीक है, in the state, in the state. In the state. State का मतलब यहां पर क्या है बोलो? यूपी स्टेट है या नहीं है? दिल्ली स्टेट है?
Plus state UT plus state.
नहीं सर वो यूटी है GST के
तो इसलिए आपको पहले स्टेट की डेफिनेशन पढ़नी है। किसकी डेफिनेशन पढ़नी है? स्टेट की डेफिनेशन किसमें लिखी हुई है? सेक्शन 2103। मैं जो भी बात तुम्हें बोलूंगा उसे पहले यहां पर दिखाऊंगा। 103, जरा एक बार स्टेट की डेफिनेशन पढ़ो, क्या लिखा हुआ है। स्टेट, अगर आप GST की क्लास में ना आते और मैं आपसे पूछता स्टेट क्या है, तो आप ये बोलते सर यूपी स्टेट है लेकिन दिल्ली स्टेट नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ा कौन? कॉन्स्टिट्यूशन। कौन? और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर UP is a state but Delhi is a union territory. क्या है जी?
With legislation.
विद लेजिस्लेचर है, लेकिन वो स्टेट नहीं है। लेकिन जब GST पढ़ोगे तो यहां पर स्टेट का मतलब क्या होता है? State includes a
Union territory with
with legislature. तो यहां पर स्टेट कितनी है एक तरीके से? 28 includes union territory with legislature मतलब 3। तो ये 31 कैसे आया? GST के अंदर क्लियर हुआ। तो स्टेट का मतलब क्या है? State with union territory, clear हुआ विद लेजिस्लेचर। संविधान के हिसाब से स्टेट कितनी है?
thirty one.
संविधान के हिसाब से सर,
Sir वैसे ट्वेंटी
संविधान के हिसाब से 28, GST के हिसाब से 31।
थर्टी वन
आप मेरे पॉइंट को समझ रहे हो या नहीं? हाँ जी, क्लियर हुई ये वाली डेफिनेशन? बोलो जी।
Yes sir.
तो देखो जब आप पढ़ते हो तो डीप में जाके पढ़ना है। तो इन्होंने क्या बोला? Every supplier shall be liable to be registered under this act in the state और यूनियन टेरिटरी, चाहे उसे स्टेट में हो चाहे वो यूनियन टेरिटरी। ठीक है, यूनियन टेरिटरी की डेफिनेशन इन्होंने लिख के बताई है कि ये, ये यूनियन टेरिटरी है। जिन लोगों के पास पुराना एक्ट है तो ये यूनियन टेरिटरी की डेफिनेशन थोड़ी सी चेंज हुई है। क्या हुई है? चेंज हुई है, उसमें अमेंडमेंट आई है। तो जो पुराना एक्ट लेकर बैठे हैं तो वो उसे चेंज कर लेंगे। आज की डेट में मैंने कितनी यूनियन टेरिटरी बताई है?
plus
पांच। कितनी बताई है? पांच। कोई बताएगा पांचों के नाम मुझे? पांचों के नाम बताएगा कोई? तो लिखो अंडमान एंड निकोबार। क्या लिखो? अंडमान एंड निकोबार। दूसरा लिखो लक्षद्वीप, ठीक है। तीसरा लिखो चंडीगढ़। चौथा लिखो Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli, Dadra and Nagar Haveli. पहले ये जो दोनों यूनियन टेरिटरी थी ये अलग अलग थी। पहले क्या थी ये? अलग अलग थी, लेकिन बाद में ये क्या हो गई है? मर्ज हो गई है। बाद में क्या हो गई है? मर्ज। ठीक है, तो क्या बताइए मैंने union territory? Andaman Nicobar, Lakshadweep, Chandigarh, Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli.
Lakshadweep Chandigarh Daman and Diu.
और पांचवा कोई मुझे बताएगा?
पांचवा कोई मुझे बताएगा?
गोवा।
अरे गोवा तो स्टेट है, मुख्यमंत्री है वहां का, तो
अब आ गया।
प्रधानमंत्री कैसे बनोगे हिंदुस्तान के?
पांडिचेरी, पांडिचेरी।
अरे पांडिचेरी का तो मुख्यमंत्री है,
लेजिस्लेचर है उसकी विधानसभा है अपनी।
उसकी तो विधानसभा है।
तभी तो इकतीस स्टेट।
मैं वही तो बता रहा हूं, मैं तुम्हें भारत पे राज कराने की सोच रहा हूं, तुम्हें पता ही नहीं है भारत में है क्या। तो राज कैसे करोगे भारत पे, प्रधानमंत्री कैसे बनोगे? अगर तुम्हें बना दिया जाए फाइनेंस मिनिस्टर, अरे भाई एक लद्दाख, क्या लद्दाख, ठीक है। तो ये टिप्स पे होनी चाहिए तुम्हें। पता चले बच्चे ने पूछ लिया पापा पापा बताओ कितनी स्टेट है, और तुम सोच रहे हो बेइज्जती करा दोगे तुम तो, ठीक है। तो ये पांच क्या है, यूनियन टेरिटरी। क्या है? यूनियन टेरिटरी। क्लियर हुई है मेरी बात? तो यहां पर हम क्या पढ़ रहे थे भाई, और देखो ना मैंने तुम्हारी सुविधा के लिए यहां पर लगा दिया है लक्ष्य, देखो लद्दाख है ना, अंडमान निकोबार, ठीक है, और ये मैंने एक ही में मर्ज कर दी, और ये चंडीगढ़, ठीक है, ये क्लियर है? हम्म, बोलो जी।
जी।
हाँ, क्योंकि मुझे पता तुम मेहनत नहीं करोगे, ये ज्योग्राफी भी तुम सोचोगे GST वाले ही पढ़ा दे, है ना। तो हमने क्या बोला, एवरी स्टेट, स्टेट कितनी,
अट्ठाईस।
28 प्लस 3, 28 प्लस 3, और यूनियन टेरिटरी कितनी,
तीन।
फाइव।
5, ठीक है। अब यहां पर यह कहता है कि यहां पर जो भी आप स्टेट में जाओ या यूनियन टेरिटरी में जाओ, आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा from where he makes a taxable supply. क्या बोला इन्होंने? From where he makes a taxable supply. अगर तुम वहां से क्या करते हो, टैक्सेबल सप्लाई करते हो, तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, अदरवाइज नहीं कराना। अगर आप वहां से क्या करते हो, टैक्सेबल सप्लाई। अब आप एक एग्जांपल लिख लो इसमें, इसमें एक एग्जांपल लिख लो, ठीक है, इसमें एक एग्जांपल लिख लो टैक्सेबल सप्लाई के नीचे, ठीक है। एग्जांपल मैं देता हूं, मैं कपिल जैन, ठीक है, मैं यहां पर बैठा हूं दिल्ली में, ठीक है, और अभी हम ये मान के चल रहे हैं कि दिल्ली में मेरी टर्नओवर है 80 लाख रुपए, लेट्स सपोज, ठीक है, और मेरी एक प्रॉपर्टी है यूपी में, एक प्रॉपर्टी है पंजाब में, और मुझे यहां से रेंट आता है 30 लाख रुपए, और यहां से भी रेंट आता है 30 लाख रुपए। अब मेरा क्वेश्चन आप लोगों से यह है कि क्या मुझे ये दोनों प्रीमिसेस मैंने किराए पर दिए, ठीक है ना, ये दोनों प्रीमिसेस मैंने किराए पर दिए, मुझे रेंट आ रहा है, ठीक है, क्या मुझे इन दोनों स्टेट में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा या नहीं?
क्या मुझे इन दोनों स्टेट्स में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा या नहीं? सिर्फ वहां पर मेरी क्या है, प्रॉपर्टी है, और वो प्रॉपर्टी किस पे गई हुई है, रेंट पे। तो इसका आंसर मुझे बताएं, कराना पड़ेगा या नहीं? अब कई लोगों का मानना यह है कि सर चूंकि तुम्हारी प्रॉपर्टी यूपी में और पंजाब में है तो इस बात से यह प्रतीत होता है कि आप वहां से टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो।
खाली दिल्ली में।
आप वहां से क्या कर रहे हो, टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो। लेकिन मैं ये कहता हूं कि ये जो मैं टैक्सेबल सप्लाई कर रहा हूं, जो मैंने प्रॉपर्टी को रेंट पर देना, प्रॉपर्टी को रेंट पर देना, क्या ये सर्विस है या नहीं है? है। तो ये अगर मेरी सर्विस है तो इसमें मैं टैक्सेबल सप्लाई कर रहा हूं, लेकिन मैं उस स्टेट से नहीं कर रहा। उस स्टेट में मेरी क्या है, प्रॉपर्टी है, लेकिन मैं वहां से टैक्सेबल सप्लाई नहीं कर रहा। मैं टैक्सेबल सप्लाई कहां से करता हूं? सिर्फ दिल्ली से। इसलिए, इसलिए मैं उन दो स्टेट में रजिस्ट्रेशन नहीं कराऊंगा, मैं उन दो स्टेट में रजिस्ट्रेशन नहीं कराऊंगा क्योंकि मैंने वहां से टैक्सेबल सप्लाई करा ही नहीं। अब एक व्यू पॉइंट लोगों का यह आता है, चूंकि तुम्हारी प्रॉपर्टी यहां पर है तो जो ये रेंट की सर्विस है, ये क्या है, रेंट की जो ये सर्विस है, ये हम ये मानेंगे कि आपने कहां से दी, यूपी और पंजाब से। मैंने कहा अगर तुम ये बात मानते भी हो और तुम मुझे कहते हो कि रजिस्ट्रेशन कराओ, तुम मुझे क्या कहते हो, रजिस्ट्रेशन कराओ, कहां पर, यूपी में और पंजाब में। तो मेरी बात को ध्यान से समझना, क्या मैं इसे प्रैक्टिकल करा पाऊंगा? क्या मैं यूपी और पंजाब में करा पाऊंगा? मेरी प्रॉपर्टी मैंने आपको किराए पर दे दी और आपसे कितने रुपए ले रहा हूं, 30 लाख। अगर मुझे अब यूपी में या पंजाब में रजिस्ट्रेशन कराना है तो मुझे वहां पर फिजिकल प्लेस ऑफ बिजनेस दिखाना पड़ेगा। तो क्या आप उस प्रॉपर्टी में मुझे कोई जगह दोगे कि मेरे को फिजिकल प्लेस ऑफ दिखाना पड़े?
जरूरी नहीं।
वो तो आप अपना रजिस्ट्रेशन कराओगे ना, क्योंकि आप मुझे रेंट दे रहे हो, आप मुझे क्या दे रहे हो? तो वहां पर जब मेरी कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है, जब वहां पर मेरी कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है तो मैं वहां पर रजिस्ट्रेशन कराऊं क्यों? तो इसका जो मेरा अपना ओपिनियन ये है कि अगर आप 10 जगह पर प्रॉपर्टी रखे हुए हो और आप उसे मैनेज एक ही जगह से कर रहे हो तो आपको डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में रजिस्ट्रेशन नहीं कराना, क्योंकि आप इस दायरे में आते ही नहीं। From where he makes a taxable supply. आप टैक्सेबल सप्लाई कहां से बना रहे हो? दिल्ली से। अभी मेरे पास एक कंसल्टेंट आया, उसने कहा मुझे एक कंसल्टेंसी चाहिए आपसे, ठीक है, और रजिस्ट्रेशन के चैप्टर से चाहिए। क्या था उसका क्वेश्चन समझना। उसने कहा कि मैं हूं एक जीटीए, गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी, ठीक है, और मैंने क्या कर रखा है, दिल्ली, यूपी, हरियाणा, हर जगह से मेरी बुकिंग होती है, हर जगह से मैं ट्रक वगैरह किराए पर देता हूँ, लेकिन सारा मैनेजमेंट, सारे बिल, सब कुछ कहाँ से इशू करता हूँ? दिल्ली से, सब कुछ यहाँ से इशू करता हूँ। यहाँ पर तो सिर्फ मैंने अपने एक तरीके से एजेंट बिठा रखे हैं। तो उसने मेरे से पूछा कि क्या मुझे हर स्टेट में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा? तो मैंने कहा इस सवाल का जवाब देने के लिए हमें क्या पढ़ना पड़ेगा, SECTION-22। और SECTION-22 क्या कहता है? From where he makes a taxable supply. अगर आप वहां से टैक्सेबल सप्लाई बनाते हो, वहां से देते हो, तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, अदरवाइज नहीं कराना। क्लियर हुआ मेरा व्यू पॉइंट या नहीं? ठीक है, एक और एग्जांपल से करता हूं। ठीक है, एक और एग्जांपल से करता हूं। दिल्ली है, दिल्ली में हमारी KJ Classes चल रही है, ठीक है, और यहां पर हमारी टर्नओवर कितनी है? 80 लाख। यूपी के अंदर, यूपी के अंदर हमने क्या करा, अपना एक नया सेटअप खोला और यहां से हम मैगजीन बेचते हैं। क्या बेचते हैं? जो कि हमारी एग्जेम्प्ट है, जो कि हमारी क्या है, या हमने क्या कर लिया, यहां पर एक शराब का ठेका खोल लिया, ठीक है, हमने शराब का ठेका, देसी शराब का ठेका, ये हमने यूपी में खोल लिया और यहां पर हमारी टर्नओवर है मान लो, ठीक है ना, 80 लाख यहां मान लो। क्या मुझे यूपी में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा क्या?
ठेका तो सर आपका वहीं है, वहीं से माल बेच रहे हो।
एग्जाम है।
मैंने यहां पर क्या बोला कि आपको रजिस्ट्रेशन कब कराना है, from where he makes a taxable supply. क्या बोला? जहां से आप क्या कर रहे हो, टैक्सेबल सप्लाई। क्या मैं दिल्ली से टैक्सेबल सप्लाई कर रहा हूं? यस, तो दिल्ली में कराना है। क्या मैं यूपी से टैक्सेबल सप्लाई कर रहा हूं? नो, तो मैं वहां पे रजिस्ट्रेशन नहीं कराऊंगा। तो रजिस्ट्रेशन कराने के लिए पहले क्या चीज चेक करनी है, from where
Taxable supply.
Taxable supply, कि आपकी वहां से टैक्सेबल सप्लाई होनी चाहिए। प्रॉपर्टी वाले केस में मेरी वहां से टैक्सेबल सप्लाई नहीं थी, प्रॉपर्टी तो थी लेकिन टैक्सेबल सप्लाई नहीं थी। बिल्टी वाले केस में सारी इसमें कहां से मैनेज कर रहा था, यहां से, तो मैं टैक्सेबल सप्लाई वहां से नहीं। अगर डिपार्टमेंट ने किसी भी बात, किसी भी दिन यह प्रूव कर दिया कि तुम्हारी यहां से टैक्सेबल सप्लाई है और तुमने यहां पर रजिस्ट्रेशन नहीं करा रखा, तो वो तुम पर पेनल्टी लगा देगा। तो जब भी किसी क्लाइंट को सजेशन दो तो आपको क्या चेक करना है कि वो वहां से टैक्सेबल सप्लाई कर रहा है या नहीं। क्लियर है? टैक्सेबल सप्लाई की डेफिनेशन कहां से पढ़ लोगे? यहां से। अब सर टैक्सेबल सप्लाई का क्या मतलब? 10 रुपए की टैक्सेबल सप्लाई कर दे तब भी? मैंने कहा नहीं, क्योंकि SECTION-22 किस बेस पे है? टर्नओवर। तो इन्होंने क्या बोला कि अगर वहां से टैक्सेबल सप्लाई हो रही है कितनी, ठीक है, अब यहां पर इस चीज को ध्यान रखना, इफ हिज एग्रीगेट टर्नओवर, क्या जी, अगर उसकी aggregate turnover, aggregate turnover, aggregate turnover की डेफिनेशन है सेक्शन 2 सबसेक्शन 6 में, ठीक है, एक्सीड्स 20 लाख, क्या लिखा है जी यहां पर, 20 लाख। अब आपके मन में सवाल होगा सर ये तो लिमिट 40 लाख हो गई। नहीं, बताऊंगा मैं। अगर आपकी एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख रुपए से ऊपर जाती है, किसमें? स्टेट्स में। किसमें? स्टेट्स में या यूनियन टेरिटरी में, and 10 lakh for special category state, 10 lakh for special. Sir ये स्पेशल कैटेगरी स्टेट क्या है? तो जो मैंने आपको कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाया था, तो कॉन्स्टिट्यूशन में हमने काउंसिल पढ़ा था, GST काउंसिल पढ़ा था या नहीं? तो GST काउंसिल ने यह बताया था कि हिंदुस्तान के अंदर कुछ स्टेट्स को हमने दर्जा दिया है स्पेशल कैटेगरी का। किसका जी? स्पेशल कैटेगरी का। अगर मैं बात करूं स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स का, अगर आपको ध्यान हो, अभी भारत का नक्शा आपने देखा था, ठीक है, ये कंसेप्ट भी सुन के रखना क्योंकि ये आपको काम आने वाला है, ठीक है। मैंने एक नया टर्म यूज करा, क्या जी? Special category states. अब अगर मैं बात करूं यहां पर मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अच्छा तुम्हें इन स्टेट्स को देखकर कुछ लग रहा है, इन पर कुछ तरस आ रहा है क्या? ये छोटी, क्या ये उत्तर प्रदेश की जैसी इतनी बड़ी है? बोलो, क्या ये एमपी की तरह इतनी बड़ी है? क्या ये महाराष्ट्र की तरह इतनी बड़ी है? तो अगर हम इन दोनों के लिए GST के प्रोविजन सेम बना दे तो कुछ भेदभाव होगा या नहीं होगा? जैसे एग्जांपल समझो कि हमने उत्तर प्रदेश में कहा कि जिसकी टर्नओवर 20 लाख, क्या बोला जी, जिसकी एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख से ऊपर है उन्हें रजिस्ट्रेशन कराना है, 20 लाख से कम वाले माफी। और अगर हम यही वाली बात नागालैंड को बोल दे, यही वाली बात मिजोरम को बोल दे, तो तुम्हें क्या लगता है मिजोरम एक बड़ा शहर है छोटा? छोटा, छोटी स्टेट है, तो यहां पर सारे व्यक्ति छोटे छोटे होंगे, तो हो सकता है कि सारे व्यक्ति 20 लाख से नीचे हो जाए, और जब 20 लाख से सारे व्यक्ति नीचे हो जाए तो वहां पे GST का रजिस्ट्रेशन होगा क्या? और जब GST का रजिस्ट्रेशन नहीं होगा क्या वहां पे रिवेन्यू कलेक्ट होगा क्या? तो वहां की स्टेट भूखी रह जाएगी। तो इन्होंने कहा अपने को 20 लाख नहीं चाहिए, अपने को लिमिट क्या करो, कम, क्या करो, कम, कितनी, 10 लाख, कितनी, 10 लाख, कितनी करो, 10 लाख, जिससे कि हमारे पास भी रिवेन्यू आता रहे। तो इन्होंने क्या बोला कि अगर आप एक नॉर्मल स्टेट में हो, अगर आप एक नॉर्मल स्टेट में हो तो कितनी लिमिट, 20 लाख, और अगर आप स्पेशल कैटेगरी में हो, अगर आप किसमें हो, स्पेशल कैटेगरी स्टेट में हो तो कितनी, 10 लाख। लेकिन मैं आपको एक चीज और बता दूं, ये इतना आसान नहीं है। आपने बोला नॉर्मल में कितनी, 20 लाख। अच्छा ये जो 20 लाख और 10 लाख की बात कर रहे हैं हम, ये गुड्स की बात कर रहे हैं सर्विस की? बोथ। किसकी बात कर रहे हैं? बोथ। तो हमने क्या बोला कि भाई अगर तुम्हारी टर्नओवर 20 लाख से ऊपर है ठीक है, 20 लाख से ऊपर है तो नॉर्मल में, और 10 लाख क्या जी, स्पेशल कैटेगरी स्टेट में। ठीक है, और स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स को हमने साथ में यह भी बोल दिया कि अगर तुम्हारा मन लगे तुम अपनी स्टेट्स को बेनिफिट देना चाहते हो, सेंट्रल ने क्या बोला, अगर तुम अपनी स्टेट्स को बेनिफिट देना चाहते हो तो तुम अपनी ये जो 10 लाख की लिमिट है इसे कभी भी बढ़ाकर क्या कर सकते हो, 20 कर सकते हो, हमें कोई आपत्ति नहीं है। क्लियर है? क्लियर है कि आप 10 से बढ़ाकर अपने आप को कितना कर सकते हो, 20, हमें कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? चले आगे, यहां तक कोई दिक्कत है? बोलो जी। हाँ, मैं आपको बता दूं आज की डेट में सिर्फ और सिर्फ ये 4 स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है। कितनी? SECTION-22 के लिए। किसके लिए जी? SECTION-22 के लिए सिर्फ और सिर्फ ये 4 स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं। अगर आप आर्टिकल 279A 4G of the constitution पढ़ेंगे जिसमें स्पेशल कैटेगरी की बात की गई है, वहां पर तो बहुत सारी स्टेट्स हैं। कितनी? 11। पूरे GST के लिए अगर मैं बात करूंगा तो स्पेशल कैटेगरी स्टेट कितनी मिलेगी तुम्हें? 11। लेकिन अगर मैं SECTION-22 के लिए बात करूंगा, क्योंकि SECTION-22 में क्या लिखा हुआ है, नॉर्मल स्टेट के लिए लिमिट कितनी? 20 लाख, और स्पेशल कैटेगरी के लिए कितनी? 10। और स्पेशल कैटेगरी कितनी है? सिर्फ 4।
चार
किसके लिए? SECTION-22 के लिए। तो इन 4 में लिमिट कितनी हो गई भाई?
दस दस
10 लाख। और अगर ये चाहें तो अपनी लिमिट क्या कर सकते हैं?
बड़ा
बढ़ा सकते हैं। कितनी बढ़ा सकते हैं? 20 लाख। तो पहली चीज क्लियर हुई? बोलो जी। हाँ, अब आपने ये तो सुना होगा कि सर आपने तो पुराना एक्ट पढ़ा दिया, लिमिट कितनी है GST में? 40। लो में तो नहीं लिखा, लो में कितनी लिखी है? क्या लिखी है लो में? 20। तो 40 कैसे? तो अब एक बात नोट करो, एज पर फाइनेंस एक्ट 2019, क्या जी? एज पर फाइनेंस एक्ट 2019 गवर्नमेंट में फॉर नॉर्मल कैटेगरी स्टेट, क्या बोला जी? Normal category state at request of state and recommendation of council, की रिक्वेस्ट करे स्टेट और recommendation of council enhance the aggregate turnover, कि वो क्या कर सकती है? एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख से क्या कर सकती है? ठीक है, लेकिन बढ़ा सकती है कब, कितने तक? 40 लाख तक। लेकिन कब? In case of exclusively supply of goods. लेकिन तुम्हारी हम जो 20 से 40 करेंगे सिर्फ कब करेंगे? जब तुम्हारे पास क्या सेल कर रहे हो? गुड्स। तो सर्विस के लिए, सर्विस के लिए इन एनी केस, सर्विस के लिए इन एनी केस 20 लाख ही है, और गुड्स के लिए 20 से बढ़ाकर क्या कर सकती है? 40, subject to term and condition as may be notified.
तो गुड्स के लिए कितनी है? 40। ये वाली बात कब आई? फाइनेंस एक्ट 2019 से। लेकिन इन्होंने क्या बोला है, क्या बोला है? Normal category state on recommendation of council as may be notified. क्या लिखा है जी? एज मे बी, तो लिख लो साथ में, अभी तक कुछ भी नोटिफाई नहीं हुआ, अभी तक कुछ भी नोटिफाई, सर नोटिफाई नहीं हुआ, लेकिन लिमिट तो कितनी सुनते में आ रहे हैं, 40 लाख। तो ये कैसे हुआ बताओ भाई?
आप बताओ।
अरे सब कुछ मैं ही बताऊंगा।
काउंसिल ने रिकमेंड कर दिया होगा ना अभी तक।
इन्होंने बोला सर्कुलर आया था। पहली बात, कोई भी सर्कुलर, कोई भी नोटिफिकेशन एक्ट को ओवररूल कर सकती है क्या? एक्ट में SECTION-22 किस चीज के लिए? टर्नओवर के लिए। किसके लिए? टर्नओवर में क्या लिखा हुआ है? Normal state 20 lakh, special category 10 lakh. Amendment act finance act 2019 ने क्या बोला था कि 20 को बढ़ाकर क्या कर सकते हो? 40। 20 को बढ़ाकर क्या कर सकते हो? 20 को बढ़ाकर क्या कर सकते हो? 40। लेकिन किस केस में? गुड्स पे। लेकिन जब हम नोटिफाइड करेंगे, क्या करेंगे? लेकिन इसमें अभी तक कोई भी नोटिफाइड नहीं हुआ, तो फिर लिमिट 40 लाख कैसे? कुछ तो गड़बड़ है दया। हाँ,
कहीं से
पह-, पहले वाला बेस क्लियर हुआ मेरा, मुझे भी पता है 40 है, तुम्हें भी पता है 40 है, लेकिन किसी को यह नहीं पता ये 40 है तो कैसे है।
कैसे?
तो अब मैं एक सेक्शन को इंट्रोड्यूस कर रहा हूं नए को। SECTION-22 क्लियर हुआ? SECTION-22 में लिमिट्स कितनी लिखी है?
ट्वेंटी बीस और
हाँ, 20 स्पेशल कैटेगरी के लिए 10, लेकिन नया 22 क्या कहता है? 20 की जगह हम क्या कर देंगे? 40। लेकिन कब? जब नोटिफाइड होगा। लेकिन अभी नोटिफाइड नहीं हुआ, तो इसमें ये अभी रीड ओनली है, क्या ये? लेकिन प्रैक्टिकल चल क्या रहा है? 40। तो ऐसा क्या हुआ? ठीक है, इसे इंसर्ट करने के लिए, इसे इंसर्ट करने के लिए एक नया सेक्शन में डाल रहा हूं। उस सेक्शन का नाम है SECTION-23। क्या है जी? SECTION-23, ठीक है, SECTION-23। अब आप कहोगे सर 22 तो पूरा कराया नहीं, 23 पे आ गए। स्टोरी ऐसे ही चलेगी, बीच बीच में जो फालतू की चीजें होंगी ना वो मैं बाद में बताऊंगा, और वो बाद में आप खुद भी रीड कर सकते हो। ये मैं सोचना पहले 22 पूरा लाइन से करा दिया, फिर 23 करा रहे हो, ऐसे नहीं। अब मैं करा रहा हूं आपको 23। SECTION-23 का टाइटल पढ़ो, टाइटल। SECTION-23 का टाइटल क्या है? Person not liable for registration. इन्होंने कहा SECTION-22 या SECTION-24 कुछ भी कहते रहे, लेकिन अगर मैंने लिख दिया बीच में, ये सेक्शन क्या है बीच में 23, ये कहता है अगर मैंने कह दिया person not liable for registration तो वो लायबल है नहीं, वो लायबल है नहीं। दो सेक्शन कह रहे हैं तुम लायबल हो रजिस्ट्रेशन के लिए, लेकिन एक सेक्शन कह रहा है तुम लायबल नहीं हो। किसकी बात मानोगे?
बाद में आया।
सेकंड वाले
हाँ, किसकी बात मानोगे भाई? जो हमें स्पेशली मना कर रहा है, जो हमें स्पेशली, ठीक है, मना कर रहा है, तो हम उसकी बात मानेंगे।
लेटेस्ट देना पड़ेगा।
तो जब तुम पे ये दो सेक्शन लगाने लगे, क्योंकि टैक्सेबल पर्सन कब बनता है? जब वो 22 और 24 में लायबल हो। लेकिन हो सकता है मैं 22 और 24 में लायबल हूं, मैं हो सकता है मैं किसमें लायबल हूं? 22 और 24 में, लेकिन सेक्शन 23 मुझे कहते तुम लायबल नहीं हो, तो मैं लायबल बनूंगा क्या? नहीं बनूंगा, क्योंकि ये क्या है? स्पेसिफिक सेक्शन क्या है? और स्पेसिफिक सेक्शन जनरल सेक्शन को क्या करता है? ओवर रूल। क्या करता है? ओवर रूल। क्लियर है? क्लियर है? तो जब भी किसी व्यक्ति का रजिस्ट्रेशन के लिए प्रेरित करो, दो सेक्शन नहीं पढ़ने, कितने पढ़ने? तीन। कितने पढ़ने? मैंने शुरू में कितने बोले थे? दो। ठीक है, तो जो उस क्लास को पढ़कर सो गया होगा उसे ये नहीं समझ आएगा फिर। ठीक है, तो पूरा a little knowledge is very dangerous thing, और GST में तो स्पेशली। ठीक है, तो सेक्शन 23 क्या कहता है? Person not liable for registration. अब इसकी स्टोरी समझना, ठीक है, इसकी स्टोरी समझना कि ये स्टोरी है क्या। ठीक है, सेक्शन 23 ने क्या कहा, मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूं पहले, फिर समझना कि इसकी जरूरत क्यों हुई। एक था किसान, किसान तो तुम्हें पता है, जैसे ही मैंने नाम बोला किसान, तुम्हारे मन में किसकी इमेज आई? तुम्हारी किसान मन में आई एक गरीब सा किसान बेचारा कंधे पर फावड़ा लेकर चल रहा है, ठीक है, मेहनती किसान है, ठीक है, कपड़े फटे हुए, उसकी इमेज नहीं आई जिसके घर के सामने फॉर्च्यूनर खड़ी है, उसकी इमेज नहीं आई जिसके घर के सामने खड़ी है फॉर्च्यूनर वाइट कलर की, और वाइट कुर्ता, वाइट पजामा, ब्राउन जूते।
मेहनती है।
हाँ, किसान तो दोनों ही है ना, लेकिन इनके ऊपर जब भी हम किसान बोलते हैं तो पहली इमेज आती है निकल के सामने। अब ध्यान से समझना, एक किसान है, किसान खेती कर रहा है, और खेती कर रहा है किसकी? काजू की। किसकी खेती कर रहा है? काजू। अब जो व्यक्ति किसान काजू की खेती कर रहा है, अफीम की खेती कर रहा है, चरस की खेती कर रहा है, उसके घर के सामने फॉर्च्यूनर होगी या नहीं होगी? ठीक है, अब इसने खेती करी और खेती करके इसने 50 करोड़ की, कितने की? 50 करोड़ की काजू बेच दी बीकानेर वाले को। 50 करोड़ की काजू बेच दी बीकानेर वाले को। तो बताओ चार्जिंग सेक्शन के हिसाब से इसने सप्लाई ऑफ गुड्स करा या नहीं? बोलो, चार्जिंग सेक्शन के हिसाब से इसने सप्लाई ऑफ गुड्स किया या नहीं?
किया।
SECTION-22 के हिसाब से क्या ये GST में रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल है या नहीं? लेकिन जब इसके घर पर GST ऑफिसर गए, अरुण जेटली साहब गए, 50 करोड़ की काजू बेची है, टैक्सेबल पर्सन हो तुम, क्या हो? टैक्सेबल पर्सन हो, तुम्हें रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। उसने कहा मैं नहीं कराता। उसने कहा कराना पड़ेगा, टैक्सेबल पर्सन हो, 50 करोड़ पे GST कलेक्ट करके दो। उसने कहा मैं फांसी लगा लूंगा। किसान ने क्या बोला? मैं फांसी लगा लूंगा और कल को अखबार में आएगा एक किसान GST के बोझ के तले दबके मर गया, उसने फांसी लगा ली और सरकार गिर जाएगी। किसी को यह नहीं समझ आएगा कि यह किसान 50 करोड़ की काजू बेच रहा था, सबको क्या समझ आएगा? सिर्फ किसान। तो उसने कहा देख मेरे से पंगा मत लियो जेटली, मैंने बड़े बड़ों की सरकार गिराई है। उसने कहा भाई साहब हमने तो SECTION-22 में लिख दिया कि जिसकी एग्रीगेट टर्नओवर, जिसकी एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख से ऊपर हो और वो सप्लाई ऑफ गुड्स टैक्सेबल अगर करता हो तो उसे GST में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। उसने कहा देख तू जो मर्जी बना एक्ट, अपने को तू GST नहीं लगा सकता, ज्यादा करेगा हम बॉर्डर रोक देंगे सारे। तो अब इस किसान को बचाना था या नहीं बचाना था? हाँ, तो इस किसान को बचाने के लिए SECTION-23 को लाया गया। किसे लाया गया? SECTION-23 को। और SECTION-23 में क्लियर क्या बोला कि अगर कोई एग्रीकल्चरिस्ट है, क्या है जी, कोई एग्रीकल्चरिस्ट है और जो कल्टीवेशन ऑफ लैंड करता है, क्या करता है जी, जो कल्टीवेशन ऑफ लैंड। अब ये नहीं किसान है, अब किसान के पास खेत भी है, अब उस खेत में शाहरुख खान ने कहा कि मुझे एक फिल्म की शूटिंग करनी है। शाहरुख खान ने क्या बोला, मुझे एक फिल्म की शूटिंग करनी है, दिलवाले दुल्हनिया वापस कर जाएंगे, ठीक है, जो लेकर गए थे अब वो वापस करके जानी है, उसकी फिल्म की शूटिंग करनी है। तो किसान ने क्या कहा, कर ले मेरे खेतों में, मैं तेरे से क्या लूंगा, 50 लाख। तब तुम किसान नहीं रहे क्योंकि तुम तो फिल्म की शूटिंग के लिए दे रहे हो। लेकिन अगर कोई व्यक्ति जो एग्रीकल्चरिस्ट है और वो क्या कर रहा है, कल्टीवेशन ऑफ लैंड कर रहा है, क्या कर रहा है जी, मतलब खेती कर रहा है और कुछ उगा रहा है, ठीक है ना, खेती कर रहा है और कुछ उगा रहा है, ठीक है, तो उस व्यक्ति को SECTION-23 में हमने क्या बोला, तुम्हें GST से एग्जेम्प्ट करते हैं, तुम्हें रजिस्ट्रेशन लेना ही नहीं, यू आर नॉट लायबल। वो कह रहा है SECTION-22 लिमिट छोड़, तुझे लेना ही नहीं, क्लियर है। लेकिन एग्रीकल्चरिस्ट की डेफिनेशन पढ़ लेना सेक्शन 2 सब सेक्शन 7 से, किससे? क्योंकि एग्रीकल्चरिस्ट का मीनिंग क्या है, जो व्यक्ति या तो खुद या अपनी फैमिली से या अपने सर्वेंट से, हायर लेबर से खेती कराता है, वही एग्रीकल्चरिस्ट है, उसे रजिस्ट्रेशन नहीं लेना। वैसे तो 22 से लेना था, लेकिन किसने मन रोक दिया, 23 ने। तो किसकी बात माने? तो अब आपको क्लियर हुआ कि किसानों को, किसान कभी भी क्या नहीं बनेंगे, टैक्सेबल पर्सन नहीं बनेंगे, क्योंकि किसानों को कोई गवर्नमेंट टच नहीं कर सकती। तो उसके लिए SECTION-23 को लाया गया। लेकिन अब मोदी जी ने क्या कहा, मोदी जी ने क्या कहा, यार ये तो किसान तो बड़े पंगे में आ गए। अब किसान भर भर के काजू बेच रहा है, भर भर के अफीम बेच रहा है, भर भर के चरस बेच रहा है, और घर के सामने कौन सी गाड़ी खड़ी है? फॉर्चूनर। इन्होंने कहा इसे टैक्स तो लगाना है, और जैसे ही टैक्स लगाने की बात आती है किसान फांसी का फंदा लेके तैयार हो जाता है। तो अब इन्होंने क्या करा, यहाँ पर ना इसके घर के सामने ना किसे खड़ा कर दिया, ठीक है ना, जेटली साहब को खड़ा कर दिया कि भाई टैक्स तो लेना है, इससे तू सोच कैसे लेगा। तो इन्होंने क्या देखा कि किसान के यहाँ पर आता है बीकानेर वाला, कौन आता है जी, क्या लेने, काजू, हल्दीराम वाला आता है काजू लेने। अब हिंदुस्तान का तुम्हें पता ही है, किसान को जैसे ही जा रहे थे वो फंदा दिखा रहा था। तो इन्होंने क्या करा, जेटली साहब ने किसान को तो छोड़ दिया और पकड़ लिया बीकानेर को और पकड़ लिया हल्दीराम को। उसने कहा तू टैक्स दे, उसने कहा, उसने कहा भाई साहब मैं तो कुछ बेच ही नहीं रहा, जब मैं बेचूंगा अपनी दुकान पर जाकर तब तुम मेरे से टैक्स ले लेना। उसने कहा नहीं नहीं तू टैक्स दे, परचेजिंग के ऊपर भी टैक्स दे। क्या दे? परचेजिंग के ऊपर भी तू टैक्स दे। हमने कहा ये कौन सी उल्टी गंगा बना बहा रहे हो तुम? उसने कहा हाँ, अब हम इसे उल्टी गंगा बहाएंगे और इसे हम नाम देंगे रिवर्स चार्ज। क्या देंगे जी? Reverse charge. तो रिवर्स चार्ज का जन्म कहां से हुआ? इस किसान के चक्कर में, ठीक है, इस किसान के चक्कर में रिवर्स चार्ज का जन्म हुआ। और भी मैं ऐसे बताऊंगा तुम्हें कई लोग जिनके चक्कर में रिवर्स चार्ज का जन्म हुआ, नहीं तो जन्म नहीं होता। हिंदुस्तान का नियम क्या था? फॉरवर्ड चार्ज। क्या था? कपिल जैन सर्विस दे रहा है, कपिल जैन सर्विस दे रहा है, जिसे वो सर्विस दे रहा है दस हजार रुपए GST के लिए अट्ठारह रुपए टैक्स ले, अट्ठारह परसेंट और गवर्नमेंट को दे दे, इसे क्या बोलते हैं? फॉरवर्ड। पूरा हर जगह यही देखते हो। लेकिन अगर यही गंगा किसान चलवा देते कि सेल करी काजू बीकानेर वाले से लेते और लेकर क्या करना था, जमा ही तो करना था। उसने कहा अपने को जमा करना ही नहीं, फांसी पे लटक जाएंगे, ठीक है। तो किसे पकड़ा गया? बीकानेर। और बीकानेर को जब पकड़ा गया तो क्या बनाया गया? रिवर्स चार्ज। क्या बनाया गया? Reverse charge. तो चार्जिंग सेक्शन दो बने। क्या बना? एक तो नाइन वन जो मैं तुम्हें पढ़ा कर आया हूं, जिसमें हमने बोला फॉरवर्ड चार्ज। क्या बोला है? और फॉरवर्ड चार्ज हर जगह लगेगा। कहां कहां लगेगा? हर जगह। लेकिन जहां जहां टैक्स के लगाने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कलेक्ट करने में दिक्कत है। किसमें दिक्कत है जी? कलेक्ट करने में दिक्कत है, वहां क्या आएगा? रिवर्स चार्ज। क्या आएगा? सर हमें तो समझ नहीं आ रहा, रजिस्ट्रेशन पढ़ा रहे थे फिर रिवर्स चार्ज में घुस गए। मैंने कहा यही तो टेक्निक है। अब हम, मैं तुम्हें क्या पढ़ा रहा हूं? रिवर्स चार्ज चार्जिंग सेक्शन का सेक्शन नाइन सबसेक्शन थ्री निकाल लो, सेक्शन नाइन सबसेक्शन थ्री, ठीक है। तो सेक्शन नाइन सबसेक्शन थ्री क्या कहता है? पढ़ो सेक्शन नाइन सबसेक्शन थ्री के सामने लिख लो रिवर्स चार्ज। क्या लिखोगे जी?
क्यों आया रिवर्स चार्ज? जहां पर लेवी में कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन किसमें दिक्कत थी? कलेक्शन में। तो इन्होंने क्या लिखा, as per subsection 3 of section 9 the government may, क्या लिखा है, government may on the recommendation of council by notification, by notification specify category of supply of goods और service, specify category of goods और सर्विस। सब पे नहीं लगाएंगे, कुछ गुड्स पर और कुछ सर्विस पर स्पेसिफाई करेंगे। The tax on which shall be paid on reverse charge basis, जिसमें टैक्स किससे पेड किया जाएगा? रिवर्स चार्ज। रिवर्स का मतलब हो गया ना उल्टा। Reverse charge basis by the recipient, by the recipient. Recipient की जगह यहां पे क्या लिख लोगे हमारे एग्जांपल में?
Purchaser.
Purchaser Haldiram Bikaner. By the recipient of such goods और सर्विस और both and all the provision, all the, all the provision of this act shall apply to such recipient. और सारे जो लॉ के प्रोविजन होंगे उस पर एप्लीकेबल हो जाएंगे, उस पर एप्लीकेबल हो जाएंगे as if is the person liable for paying tax in relation to supply of goods और सर्विस और बोथ। तो यहां पर जो सेक्शन 9(3 में रिवर्स चार्ज है उसमें कुछ गुड्स और कुछ सर्विस है, कुछ गुड्स और कुछ सर्विस। अब आप कहोगे सर हमें तो ऐसे याद नहीं होगा, तो हमने क्या करा है, आपके लिए लिस्ट बना दी। हमने क्या करा, लिस्ट बना दी। भाई जैसे हमने क्या बोला, कैश्यू नट काजू पे लगता है, तंबाकू पे लगता है, सिल्की यान पर लगता है, लॉटरी पर लगता है, ठीक है। तो ये कुछ क्या है, गुड्स। और ये लिस्ट हमने तुम्हें एक बार तो बनाकर दे दी, लेकिन गवर्नमेंट ने क्या बोला, नोटिफाई करेंगे। क्या करेंगे? तो ये क्या होगी, अनंत काल तक चलती रहेगी। लेकिन जब भी कभी 9(3 में नोटिफिकेशन आए तो आप समझ जाना इस वाले गुड्स पर क्या है, आरसीएम। क्या है, आरसीएम। सब पर नहीं होगा, जहां पर कलेक्शन में दिक्कत होगी, जहां पर किसमें दिक्कत होगी, कलेक्शन में दिक्कत होगी। जैसे तंबाकू, जैसे क्या है, तंबाकू। अब तुम्हें पता है तंबाकू के जो ठेके होते हैं, कोई शरीफ आदमी लेगा, कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट या कोई बदमाश टाइप ले रहा होगा, है बदमाश टाइप। अब पता चला वहां पे जेटली साहब चले गए, ठीक है ना, ठीक है, वहां पर चले गए को-, कोई भी, तो उन्हें देगा वो टैक्स? उन्होंने कहा इसे छोड़ो, इस दबंग आदमी से पंगा नहीं। लेकिन जो तंबाकू खरीद रहा है, कौन खरीद रहा है, चैनी खैनी, ठीक है ना, बिजनेसमैन, उसे पकड़ लो, उसे पकड़ लो, तो उससे हम ले लेंगे। तो अब आपको ये क्लियर हुआ। तो आरसीएम कब लगता है, जब भी कभी किसमें दिक्कत हो, कलेक्शन में। किसान में कलेक्शन में दिक्कत हुई थी, लगा दिया। तो यहां पर कुछ गुड्स हैं, क्या है जी, कुछ गुड्स, और इसी तरीके से कुछ सर्विसेज, किसी तरीके से कुछ सर्विसेज, ठीक है। तो जो गुड्स और सर्विस यहां पर लिस्ट में लिखी है उन्हीं पर आरसीएम होता है और बाकी किसी पर नहीं होता। क्लियर हुआ 9(3? बोलो 9(3 क्लियर है? कोई डाउट है यहां तक?
सर्विस में थोड़ा बताया।
क्या जी,
सर्विस में।
हाँ, अब इन्होंने कहा सर्विस में बता दो। आज का हमारा टॉपिक क्या है? रजिस्ट्रेशन। अब सर्विस के अंदर क्या है? सोलह सर्विसेज है। क्या है जी? सोलह सर्विस। तो मैं अगर बताऊं कि किस किस सर्विस पर आरसीएम है और क्यों है, तो आज का सेशन तीन घंटे का आरसीएम पे चला जाएगा। तो मैंने इसे क्या करा है, सिर्फ टच अपॉन क्या करा है, एक अलग से चैप्टर बनाएंगे आरसीएम का, आगे चल के उसे पढ़ेंगे। लेकिन बीच में ये आ गया था तो मैंने तुम्हारे को ये करा के खत्म करा। क्लियर है मेरी बात? हाँ, तो लेकिन तुम्हारे लिए, तुम्हारे को रात को नींद ना आए, कौन कौन सी सर्विस ऐसी है, तो मैंने तुम्हें ये चार्ट दे दिया, तब तक खुद समझ लेना। ठीक है, क्लियर हुआ नाइन थ्री या नहीं? चलो अब एक क्वेश्चन और, क्योंकि ये मेरे को बीच में परेशान करता मेरे रजिस्ट्रेशन पढ़ाने में, इसलिए मैं आपको क्लियर करा रहा हूं। ये समझना मैं अपने लिए क्लियर करा रहा हूं, क्योंकि तुम बीच में फिर बोलोगे कि सर ये कैसे हुआ, ये तो वर्ड समझ नहीं आ रहा। चलो अब मैं आपको बताता हूं, एक व्यक्ति है जो है ट्रांसपोर्टर। क्या है जी? मान लो ट्रांसपोर्टर समझते हो ना, ट्रक ड्राइवर है ना, ट्रांसपोर्टर ट्रक ड्राइवर जो इसका ट्रक है, ठीक है, जीटीए जिसे बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं? जीटीए, गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी, ठीक है। या मान लो वकील साहब हमारे, एडवोकेट साहब, ठीक है, इनसे पंगा नहीं लेना कभी, सबसे ले लेना, इनसे नहीं, ठीक है ना, ये तुरंत एफआईआर करा देते हैं, ठीक है। तो जो हमारे एडवोकेट साहब हैं या ट्रांसपोर्टर, अब इनकी कहानी सुनो। ये सर्विस देते हैं, क्या सर्विस टैक्सेबल है? अभी मान के चलेंगे हाँ सर्विस टैक्सेबल है। ये सर्विस देते हैं और ये सर्विस क्या है? टैक्सेबल। अब इन्होंने दी अस्सी लाख की सर्विस, कितने की? अस्सी लाख की। अब बताओ, अब बताओ ये जो अस्सी लाख रुपए की सर्विस दी है, क्या ये SECTION 22 के हिसाब से लायबल है या नहीं है? लायबल है। पहला एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल, एक व्यक्ति है जो कि बेचता है, लेट सपोज गेहूं, चावल, दूध, नेशनल फ्लैग, ठीक है, ठीक है, औरत के हाथों की चूड़ियां, ये। अब चूंकि हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान में क्या बोला गया, पहले तो चार्जिंग सेक्शन बना दिया, चार्जिंग सेक्शन में क्या लिख दिया कि गुड्स और सर्विस पर GST लगाएंगे। लेकिन मैंने तुम्हें एक सेक्शन और पढ़ाया था, सेक्शन इलेवन, क्या पढ़ाया था कि अगर हमारा बस चलेगा तो हम कुछ गुड्स को या कुछ सर्विस को क्या कर देंगे, एग्जेम्प्ट कर देंगे। तो इन्होंने कहा देखो ये जो चूड़ियां होती है ना, सुहाग की चूड़ियां, ठीक है, ये तो हम पहनेंगे पहनेंगे, ठीक है, सोने की चूड़ियों की बात नहीं कर रहा, लेकिन जो सुहाग की चूड़ियां हम ये पहनेंगे पहनेंगे, तो इसे क्या करो, एग्जेम्प्ट।
नेशनल फ्लैग, देश की निशानी से क्या करो? एग्जेम्प्ट। दूध को क्या करो? एग्जेम्प्ट। चावल गेहूं को क्या करो? एग्जेम्प्ट। तो इन्होंने कहा इन चीजों को क्या करो? एग्जेम्प्ट। अब एक व्यक्ति है जो ये सारी एग्जेम्प्ट चीजें बेचता है, जो ये सारी एग्जेम्प्ट चीजें बेचता है और यहां पर उसकी टर्नओवर 80 लाख रुपए है, तो अब आप बताओगे कि सर इसे रजिस्ट्रेशन कराना है या नहीं। तो अब मैं दो सेक्शनों से बात करता हूं। SECTION-22 ने क्या बोला था? From where he makes a taxable supply. तो एक तो बात वो होगी कि सर ये तो टैक्सेबल सप्लाई नहीं कर रहा तो इसे रजिस्ट्रेशन नहीं कराना, लेकिन इस वाली बात को SECTION-23 ने भी लिखा। किसने लिखा? SECTION-23 ने। और क्या लिखा SECTION-23 ने? यह लिखा person engaged, person engaged exclusively, क्या लिखा जी? Exclusively in supplying goods और service both not liable to tax. कि जो गुड्स और सर्विस जो नॉट लायबल टू टैक्स है या जो होली एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स है, जो क्या है जी? होली एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स है, उस व्यक्ति को रजिस्ट्रेशन नहीं कराना। तो SECTION-23 में कितने लोग आ गए? एक तो एग्रीकल्चरिस्ट, कौन आ गया जी? एग्रीकल्चरिस्ट, और दूसरा कौन आ गया? एग्जेम्प्ट वाला। क्लियर हुई मेरी बात यानी? तो इन्हें रजिस्ट्रेशन नहीं कराना। लेकिन हमारा जो मेन पॉइंट रह गया वो रह गया किसका?
गेहूँ चावल वाले।
नहीं जी, हमारा रह गया एडवोकेट्स का। अब ये जो एडवोकेट्स या ट्रांसपोर्टर या जीटीए की बात करें, ये 80 लाख की सर्विस दे रहे हैं। कितने की सर्विस दे रहे हैं? क्या ये एज पर SECTION-22 लायबल है या नहीं? हाँ, एज पर 22 लायबल है। लेकिन एडवोकेट साहब से बोला गया, एडवोकेट साहब से बोला गया, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, सीरियस मत ले लेना, समझाने के लिए दे रहा हूँ भाई। कभी भी कोई एडवोकेट साहब बोले मुझे कि सर ये आप हमारे पे क्यों दे रहे हो, मैं सिर्फ कंसेप्ट क्लियर करने के लिए दे रहा हूँ, ठीक है। एक एडवोकेट साहब पे बोला गया कि भाई तुम्हारे ऊपर GST लगाएंगे, उन्होंने कहा लगाओ, हम कब मना कर रहे हैं। तो एडवोकेट साहब पे GST लगाया गया, 1 करोड़ की सर्विस दी एडवोकेट साहब ने, उस पर GST लगाया गया कितना? 18%। कितना जी? 18 लाख। इन्होंने ये सर्विस दे दी किसे? किसी कंपनी को, प्राइवेट लिमिटेड को, मान लो किसी प्राइवेट लिमिटेड को दी। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ने इन्हें कितने रुपए दे दिए? 1 करोड़ अट्ठारह लाख। एक करोड़ किस चीज के? सर्विस के। और अट्ठारह लाख रुपए किस चीज के दिए कि जाना या अट्ठारह लाख रुपए गवर्नमेंट को जमा कर देना। अब जो हमारे एडवोकेट साहब थे मिस्टर एक्स, उन्होंने कहा हाँ कर देंगे जमा, क्या दिक्कत है। जेटली साहब आए, उन्होंने कहा भाई वो अट्ठारह लाख रुपए जमा करने टैक्स का। उसने कहा देखो फालतू मत बोलो, अभी तो मूड खराब है हमारा, ठीक है ना, अभी कोर्ट में बिजी है, अभी जमा करने का टाइम नहीं है। उन्होंने कहा भाई साहब कर दो जमा, तुमने लिया अट्ठारह लाख। उन्होंने कहा देखो तरीके से बात करो, नहीं कर रहा जमा, जाओ क्या कर लोगे, नोटिस भेज दो। उन्होंने कहा ठीक है नोटिस भेज दो। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, नोटिस भेज दिया रिकवरी के लिए। कोर्ट में केस चलता रहा, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। दस साल बाद, दस साल बाद फाइनल जजमेंट आई। जजमेंट जब आई, जिस वकील के ऊपर केस था उसका जो दोस्त था वो जज बन चुका था। तो उन्होंने कहा अरे भाई साहब तुम पे पुराना केस चल रहा है, बीस साल पुराना। उसने कहा हाँ सर। क्या केस, केस क्या है, केस क्या है सर, अट्ठारह लाख रुपए इन्होंने GST के लिए थे और वो जमा नहीं करे। हाँ वकील साहब जमा क्यों नहीं कर रहे? सर कर दूंगा जमा, मैं मना कब कर रहा हूँ। तो जमा करते क्यों नहीं, केस को रफा दफा करो। सर कर दो ऑर्डर, मैं अभी जमा कर देता हूँ। Sir interest penalty, sir interest penalty तो मत लो क्योंकि तुम अपनी बिरादरी के ही हो। तो उन्होंने कहा ठीक है चलो, वकील साहब को यह सजा दी जाती है कि वो दस लाख रुपए या जो अट्ठारह लाख रुपए वो क्या कर दे जमा। तो वकील साहब ने अट्ठारह लाख रुपए कितने दिनों तक यूज कर लिए,
दस साल।
विदाउट इंटरेस्ट, विदाउट। उन्होंने कहा वकील साहब से पंगा नहीं लेना। जेटली साहब ने क्या बोला, वकील साहब से पंगा नहीं लेना। उन्होंने फिर क्या करा कि जब भी वकील साहब किसी भी कंपनी को सर्विस देंगे, या तो इस सर्विस को कर दो एग्जेम्प्ट, या तो इस सर्विस को कर दो एग्जेम्प्ट, क्योंकि टैक्स तो वैसे भी नहीं आना। और अगर टैक्स लगाना ही है तो किसे पकड़ लो, किसे पकड़ लो, किसे पकड़ लो, कंपनी को पकड़ लो, तो कंपनी से। तो क्या इस वाली सर्विस पर भी आरसीएम है? क्यों आरसीएम है? क्योंकि यहां पर कलेक्शन में थोड़ी सी दिक्कत थी। भैया आपका व्यू पॉइंट और कुछ भी हो सकता है। मैंने क्या बोला था कि मैं तुम्हें हर GST सेक्शंस के कुछ लॉजिक्स बताऊंगा, या तो वो सही होंगे या वो लॉजिक्स मेरे खुद के बनाए हुए होंगे। लेकिन ये लॉजिक बता किस लिए रहा हूं, सिर्फ कि तुम्हारे माइंड में अंडरस्टैंडिंग हो जाए, जम जाए। अगर इसका कोई और लॉजिक होगा तो उसे मान लेना और मुझे भी बता देना। ठीक है, क्लियर हुई मेरी बात या नहीं? बोलो जी, बोलो, यहां तक डाउट क्लियर है? अब क्वेश्चन ये आया कि अगर कोई वकील साहब एक करोड़ की सर्विस दे रहे हैं और उस पर आरसीएम एप्लीकेबल है, उस पर क्या एप्लीकेबल है? आरसीएम एप्लीकेबल है। अब बताओ वकील साहब को रजिस्ट्रेशन करवाएं या ना करवाएं?
अच्छा, SECTION-22 के हिसाब से रजिस्ट्रेशन होगा या नहीं होगा? लेकिन इन्हें रजिस्ट्रेशन से माफी दिलवाए या नहीं दिलवाए? ये कह रहे हैं मत दिलवाओ, रजिस्ट्रेशन करा दो। वो रजिस्ट्रेशन कर भी लेगा, क्या कर लोगे रजिस्ट्रेशन करा के? वो हर हर महीने वकील साहब आएंगे रिटर्न भरेंगे, हर महीने वकील साहब आएंगे रिटर्न भरेंगे। टैक्स कौन दे रहा होगा? टैक्स कौन दे रहा होगा? कंपनी। हमने कहा क्यों टेंशन लेते हो, तुम रजिस्ट्रेशन हटाई दो ना, तुम रजिस्ट्रेशन, तुमसे रजिस्ट्रेशन हटवाई देते, काय के लिए रजिस्ट्रेशन कराना? कोई जरूरी है क्या वकील साहब का रजिस्ट्रेशन? फिर
नहीं, अगर वो सर्विस देता है छोटे आदमी को।
मैंने क्या बोला, अगर कोई वकील साहब ऐसी सर्विस दे रहे हैं जिस पर क्या है हंड्रेड परसेंट आरसीएम है, क्या है जी, तो क्या उसे रजिस्ट्रेशन करवाएं? नहीं। तो इसलिए ऐसे लोगों को बाहर करने के लिए हमने कौन सा सेक्शन बनाया है? 23। क्या बनाया है? तो 23 में कितने लोग आ गए? तीन लोग। कितने लोग आ गए? तीन लोगों। एक तो आ गया एग्रीकल्चरिस्ट, कौन आ गया जी? और दूसरा कौन आ गया जो हंड्रेड परसेंट क्या दे रहा है? एग्जेम्प्ट गुड्स और सर्विस दे रहा है। और तीसरा पर्सन आ गया नोटिफाइड पर्सन, क्या जी? Notified person. तो गवर्नमेंट का जब भी किसी का मन करता है, जब भी किसी का मन करता है कि इसे बाहर करो, तो वो क्या कर देती है? SECTION-23 में नोटिफिकेशन निकालती है। क्या निकालती है? SECTION-23 में नोटिफिकेशन। तो जब भी कभी SECTION-23 की नोटिफिकेशन निकल कर आएगी तो समझना कि कुछ रिलैक्सेशन है। क्या है? कुछ रिलैक्सेशन है। तो SECTION-23 में एक नोटिफिकेशन निकल कर आई और उसने क्या बोला, एक नहीं है कई सारी नोटिफिकेशन है। क्या है? कई सारी नोटिफिकेशन है जिसने हमें बचाया, जिसने हमें बचाया। क्या बचाया? कि तुम्हारे ऊपर रजिस्ट्रेशन नहीं है, you are not liable, you are. तो जब भी तुम्हें कोई कहे कि तुम SECTION-22 और 24 की वजह से लायबल हो, तो साथ में क्या कहना कि मुझे बचाने कौन आएगा? 23। एक बार जरा मैं 23 में नोटिफिकेशन चेक कर लूं, क्या पता कोई नोटिफिकेशन तो नहीं आई। Are you getting my point? हाँ, क्लियर? तो अब आया मैं फाइनल कंक्लूजन पे। फाइनल कंक्लूजन कहां था हमारा कि एक व्यक्ति दिल्ली में 30 लाख रुपए के गुड्स बेचता है। क्या बेचता है? 30 लाख रुपए के गुड्स। एज पर SECTION-22 ये रजिस्ट्रेशन है या नहीं है? लायबल, क्योंकि वहां पर दिल्ली में लिमिट कितनी थी?
ट्वेंटी लाख
20 लाख, 20 लाख। लेकिन तुम लोग क्या कह रहे थे कि लिमिट कितनी है? कितनी लिमिट है? 40। ये कहां से निकल कर आई होगी? ये कहां से निकल कर आई होगी लिमिट?
नोटिफिकेशन
बाय नोटिफिकेशन। और नोटिफिकेशन कौन से सेक्शन में?
ट्वेंटी थ्री में।
23 में। किसमें? क्योंकि बचाने के लिए नोटिफिकेशन किसकी है? 23। तो SECTION-23 की ये इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन याद रखो जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, पढ़ाने जा रहा हूं। तो नोटिफिकेशन नंबर 10 आई थी सेंट्रल टैक्स की 7 मार्च 2019 को। SECTION-22 में भी लिमिट 20 से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? 40, लेकिन वो अभी नोटिफाइड नहीं है। जिस दिन वो नोटिफाइड हो जाएगी तो इसे कट कर देना।
और जब तक वो नोटिफाइड नहीं हो जाती तब तक क्या चल रहा है, सिर्फ सेक्शन 23 से। Are you getting my point और नॉट? तुम्हें यह तो पता होगा ये आम जिंदगी है कि टर्नओवर 40 लाख है। मेंटोस जिंदगी वो है कि तुम्हें यह भी पता हो ये 40 लाख है तो कैसे है, सेक्शन में लिखा है, कौन से में लिखा है, नोटिफिकेशन है या कैसे है। यहां पर इन वीडियोस को देखने का आपका यह पर्पज है। बिना इस वीडियो के देखे आपको यह पता है कि लिमिट 40 लाख है, लेकिन इस वीडियो को देखने का पर्पज क्या है आपका, हमारी क्लासेस का बेनिफिट क्या है कि ये कैसे, ये कैसे, तभी ये कोर्स 150 घंटे का है। नहीं तो मैं बिना कुछ बताए सिर्फ ये बता देता इन्हें GST में रजिस्ट्रेशन नहीं कराना, इन्हें कराना है। मैं तुम्हें ना तो किसान वाली कहानी, ना एडवोकेट वाली कहानी, ना आरसीएम वाली कहानी, मैं कोई कहानी नहीं सुनाता। लेकिन वो क्या है, सिर्फ आम जिंदगी, मेंटोस जिंदगी है। ठीक है, समझ आ रहा है? बोलो, लेयर बाय लेयर समझ रहे हो? हाँ, तो आ जाओ। तो हमने क्या पढ़ा, यह नोटिफिकेशन पढ़ा रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, जिसकी वजह से टर्नओवर की लिमिट 20 से क्या हुई थी, 40 के क्या हुई थी, 40। लेकिन हर केस में नहीं, हर केस में नहीं। तो इसने क्या बोला 7 मार्च को, in exercise of the power conferred by the subsection 2 of section 23। अब सेक्शन 23 समझ आ गया क्या है, पर्सन नॉट लायबल, बचाने के लिए, ठीक है। कि सेक्शन 23 2 ने नोटिफिकेशन निकाली, ठीक है, और क्या कहा, on the recommendation of council hereby specify the following person of category of person exempt from obtaining registration, कि हम तुम्हें क्या करते हैं, एग्जेम्प्ट। 22 कुछ भी बोलता रहे, 22 में लिमिट कितनी चल रही थी, 20, कितनी चल रही है, 20। लेकिन 23 ने क्या कहा, मैं तुम्हारे को करता हूं 40, मैं क्या करता हूं तुम्हारे को 40। तो किसकी बात मानोगे, 23 की, क्योंकि 23 is a specific section, later is better, ठीक है। तो क्या बोला, any person who is engage supply of goods, क्या बोला जी, हु इज एंगेज, लेकिन ये रिलैक्सेशन किसे है, सिर्फ सिर्फ गुड्स वालों को, सिर्फ गुड्स वालों के, and whose aggregate turnover financial year does not exceed 40 lakh, किसे, तो 20 से होकर क्या हो गई 40। लेकिन इसके लिए, इस नोटिफिकेशन का बेनिफिट उठाने के लिए तुम इन चार में से कुछ नहीं होने चाहिए। ये इन्होंने कितनी कंडीशन दी है, 4। और जो सेक्शन 22 में मैंने आपको पढ़ाया है कि 20 से लिमिट कितनी हो गई 40, लेकिन वो अभी क्या नहीं हुई, तो नोटिफाइड जब होगी वहां पर और कंडीशन भी हो सकती है, लेकिन जब तक वो पिक्चर में नहीं है तब तक क्या चलेगा, ये 23। और ये चार कंडीशन कौन कौन सी है? तो इन्होंने क्या बोला कि आप लायबल नहीं होने चाहिए उस 24 में। अगर तुम 24 में लायबल हो तब इस नोटिफिकेशन का बेनिफिट तुम्हें नहीं मिलेगा, क्योंकि वहां पर क्या है, मैंडेटरी लायबल। क्या है जी वहां पे?
हंड्रेड
मैंडेटरी लायबल। क्लियर है या नहीं है? बोलो। तो हम 24 को नहीं टच कर रहे, हम तो सिर्फ तुम्हें किसके प्रकोप से बचा रहे हैं?
बाईस
22 से। और 22 के प्रकोप से भी इसलिए बचा रहे हैं टाइम बीइंग के लिए, बाकी तो हमने 22 में इंतजाम कर दिया है। क्या कर दिया है? इंतजाम कर दिया है कि 20 से 40 कर लो। लेकिन गवर्नमेंट क्या है, कंफ्यूज करती है, पहले नोटिफिकेशन ले आई फिर सेक्शन में चेंज कर दिया, क्योंकि नोटिफिकेशन कभी भी परमानेंट नहीं होती, लेकिन अभी ये परमानेंट है। तो जब वो सेक्शन इंप्लीमेंट हो जाएगा, कौन सा वाला, 22 वाला जो अमेंडमेंट आई है, तो इस नोटिफिकेशन का कोई यूज रहेगा क्या? हाँ रहेगा क्या? लेकिन आज की डेट में इसका यूज है क्या? और कब से है? देखो 2019 में आई और अभी 21 चल रहा है, यूज है, कंफ्यूज कर रही है, कंफ्यूज कर रही है। और आधे से ज्यादा लोगों को यह पता है कि SECTION-22 की वजह से 40 लाख है। और ये वाली चीजें आपको कंप्लाइंस में काम नहीं आती जब नोटिस का रिप्लाई बनाते हो, जब इंटरव्यू देते हो बड़ी कंपनी में। क्योंकि अगर किसी ने बोला SECTION-22 से है तो मैं वहां पर बोलूंगा नोटिफाइड लिखा है। क्या लिखा हुआ है? प्रिस्क्राइब्ड लिखा है, नोटिफाइड लिखा है, लाल लेके आ नोटिफिकेशन, और तुम दे पाओगे क्या कुछ? नहीं दे पाओगे। दे पाओगे तो सिर्फ ये दे पाओगे। आप पॉइंट को समझ रहे हो? तो आपको ये नहीं पता होना चाहिए कि लॉ क्या है, साथ में ये पता होना चाहिए ये कैसे है, कब से है, क्या है। नहीं तो सबको GST पता है, ठीक है। तो चार लोगों को मना करा, किसे मना करा? चार लोगों को। एक तो किसे, जिसकी 24 में रजिस्ट्रेशन है। एक इन्होंने कहा सब गुड्स वाले, सब, सब गुड्स वाले, ठीक है ना, लेकिन तीन गुड्स मत बेचना। क्या ना बेचना? तीन गुड्स। कौन से तीन गुड्स? ये वाले तीन गुड्स, आइसक्रीम, पान मसाला और तंबाकू। तुम्हारे लिए 40 लाख नहीं है, तुम्हारे लिए तो लिमिट कितनी है जो है 20 लाख नॉर्मल में और स्पेशल में 10 लाख। क्लियर है? ठीक है, तुम्हारे लिए नहीं। और इन्होंने कहा तुम तीन स्टेट्स भी, इन्होंने कहा भाई देखो ये नोटिफिकेशन तो ला रहे हो, अपने लिए मत लाओ, नहीं तो अब तो डूब जाएंगे, मर जाएंगे हम, क्योंकि हमें छोटे छोटे बच्चे हैं। तो इन्होंने कहा अपने लिए 40 मत करो, क्योंकि अगर अपने लिए 40 हो गई तो कोई बचेगा ही नहीं GST में। तो इन्होंने क्या कहा, स्टेट कौन कौन सी? अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, पांडिचेरी, सिक्किम, तेलंगाना, त्रिपुरा और उत्तराखंड। उत्तराखंड ने कहा 6 महीने तो शिवजी नाराज रहते हैं हमारे से, ठीक है ना, कोई आ ही नहीं सकता, इतनी बर्फ है, ठीक है। तो अपने को ये लिमिट नहीं जचेगी। तो ये जो 40 लाख की लिमिट है, पहली बात किसके लिए? गुड्स के लिए। किसके लिए?
दूसरे
एक्सक्लूसिवली गुड्स। क्या जी?
तीन
एक्सक्लूसिवली गुड्स। और ये तीन गुड्स नहीं होने चाहिए, ठीक है, और वो 24 में मैंडेटरी नहीं होना चाहिए, और वो इन स्टेट्स में भी ना हो, और वो वॉलेंट्री भी रजिस्ट्रेशन लेके ना रखा हो। ठीक है, अभी मैं ये भी बताऊंगा। ये वाली नोटिफिकेशन क्लियर हुई या नहीं? हाँ बोलो बोलो। अब मैं तुम्हें एक चार्ट कराता हूं जिससे अब तुम्हें हर स्टेट में रजिस्ट्रेशन की लिमिट पता लग जाएगी और सब चीजों को जोड़ तोड़ मरोड़ के लगानी है लिमिट। ठीक है, हाँ बत क्या जी?
मैपिंग करनी है आपस में। मैपिंग करनी उनकी आपस
हाँ मैपिंग करनी होगी, बताना पड़ेगा कैसे। नोटिफिकेशन क्लियर है? हाँ चलो आ जाओ, आप आ जाओ मेरे साथ। हाँ जी, यूपी, यूपी में लिमिट कितनी है? 40 गुड्स के लिए। 40 किसके लिए? और सर्विस के लिए कितनी?
बीस लाख।
सर्विस के लिए कितनी? 20 लाख। 40 गुड्स के लिए कौन से सेक्शन की वजह से?
SECTION-23 में नोटिफिकेशन आई थी सात मार्च।
हाँ, SECTION-23 में नोटिफिकेशन आई थी उसके लिए। अगर यूपी में कोई व्यक्ति तंबाकू की गुड्स की सप्लाई करेगा, बोलो होगी क्या?
नहीं होगा।
बीस लाख रुपए।
कितनी हो जाएगी? 20। हाँ जी, बिहार में
चालीस लाख
सेम
सेम सर्विस के लिए कितनी?
बीस
20, और उसके लिए गुड्स के लिए 40।
चालीस
लेकिन वो गुड्स तीन तरह के नहीं होने चाहिए। क्लियर है? तो भाई देखो, यूपी, बिहार, झारखंड, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, एमपी, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, एपी, कर्नाटका, केरल, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और तमिलनाडु, सबका सेम कंसेप्ट। तो अगर इस स्टेट्स में आप हो तो आपके लिए सर्विस की लिमिट कितनी? 20 लाख। कौन से सेक्शन की वजह से?
ट्वेंटी थ्री
और 22,
ट्वेंटी टू।
ट्वेंटी टू।
22 गुड्स के केस में लिमिट कितनी? 40 लाख। गुड्स के केस में कितनी? 40। अब मैं तुम्हें एक चिंटू सा क्वेश्चन देता हूं, ठीक है। अब मेरा चिंटू सा क्वेश्चन यहीं तक के लिए, आप यूपी में हो, आप उत्तर प्रदेश में हो, यहां पर गाड़ियां पलटती हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आप क्या करते हो, आप 40 की जगह 45 लाख के गुड्स बेचते हो, या 40 की जगह थोड़ा सा करेक्शन कर लेते हैं, 35 लाख। क्या जी? 35 लाख का गुड्स बेचते हो, ठीक है, कोई भी गुड्स मान लेते हैं, है ना, जो कि टैक्सेबल गुड्स है, 35 लाख के गुड्स बेचते हो। 35 लाख के गुड्स बेचे, 35 लाख के गुड्स बेचे, और गुड्स बेचने के बाद पैसा बैंक में आया, बैंक में एफडी कराई, सेविंग अकाउंट खुलवाया, और बैंक वालों ने तुम्हें इंटरेस्ट दिया। इंटरेस्ट दिया कितना? 2 लाख रुपए का। अब आप बताओ, whether you are liable for registration और नॉट।
सर SECTION-22 के हिसाब से तो टैक्सेबल पर्सन है बन जाएगा, लेकिन 23 तो उसको क्या है, बचा रही है।
इन्होंने कहा SECTION-23 ने बचा लिया। कौन से 23 ने बचाया? नोटिफिकेशन ने। किसने बचाया? जरा नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ो। नोटिफिकेशन ने क्या लिखा था कि तुम क्या कर रहे हो एक्सक्लूसिवली, और यहां पर तुम एक्सक्लूसिवली गुड्स दे रहे हो या सर्विस भी दे रहे हो?
कुछ
सर्विस भी दे रहा तो वो एप्लीकेबल
एक्सक्लूसिवली गुड्स दे रहे हो या सर्विस भी दे रहे हो?
सर्विस
मैंने आपको क्लास शुरू होने से पहले आज की क्लास में क्या बताया था? बैंक को ब्याज, बैंक से ब्याज मिलना क्या है? सर्विस देना।
सर्विस प्रोवाइड करना।
तो भाई ये जो है ना नोटिफिकेशन गलत आई थी और ये 2 साल से गलत ही चल रही है। अगर इस नोटिफिकेशन का कोई बेनिफिट उठा के आपको नोटिस दे दे और कह दे कि तुम्हारे लिए लिमिट अब 35 लाख नहीं है, सिर्फ कितनी है 20 लाख, तो उसकी बातों में सच्चाई होगी। लेकिन ये बात ना तो डिपार्टमेंट को पता ना तुम्हें पता, सब चल रहा है, लेकिन नोटिस आ सकता है। यही एक्सीलेंस है। यही क्या है? एक्सीलेंस है। अगर किसी व्यक्ति के पास ये नोटिस आ गया तो आप गलत नहीं कह सकते। क्लियर है मेरी बात या नहीं? तो अब आप ये समझो, इस एक्सीलेंस पर पहुंचने के लिए हमें कितना टाइम लगा। सर्विस की डेफिनेशन पढ़ी, फिर हमने क्या पढ़ा कि 20 लाख की लिमिट SECTION-22 में गुड्स और सर्विस दोनों के लिए होती है, लेकिन एग्जेम्पशन किसे है? सिर्फ, सिर्फ गुड्स वालों को, एक्सक्लूसिवली गुड्स वालों को, और चूंकि ये सर्विस है, चूंकि ये सर्विस है, तो ये नोटिफिकेशन में लैकुना था, गलती थी, और इस गलती को गवर्नमेंट को क्लैरिफाई करना था, लेकिन गवर्नमेंट ने ऐसा नहीं किया।
कुछ वालों को।
लेकिन अभी तक इसके नोटिस ऐसे इशू नहीं हुए हैं, लेकिन इन फ्यूचर हो सकते हैं। तो अब ये बताओ, अगर कुछ ऐसी गलती हो जाए तो क्या गवर्नमेंट को ठीक करनी चाहिए या नहीं? तुम्हारा दिल क्या कहता है कि सिर्फ 10 रुपए का इंटरेस्ट आ गया, कितने रुपए का इंटरेस्ट आ गया? और ये इंटरेस्ट एग्जेम्प्ट है, ये इंटरेस्ट क्या है? एग्जेम्प्ट है, टैक्स नहीं है, लेकिन ये क्या है? सर्विस। और इसी डेफिनेशन की वजह से ये क्या हो गया? डिस्क्वालीफाई। क्या हो गया? तो गवर्नमेंट ने इस बात को समझा कि ये नोटिफिकेशन हमसे क्या निकल गई, गलत क्या निकल गई, लेकिन उन्होंने कहा अब निकल गई तो निकल गई, हम अपनी गलती मानते थोड़ी है। तो उन्होंने कहा नहीं मानेंगे नहीं। मैंने कहा SECTION-22 में आपने चेंज कराया, क्या कराया SECTION-22 में? क्या चेंज कराया? 20 लाख की लिमिट को बढ़ाकर क्या कराया? 40 कराया या नहीं करा? लेकिन वो अभी नोटिफाइड नहीं है। उसने कहा हमें अपनी गलती पता लग गई, लेकिन नोटिफिकेशन के लिए तो कुछ नहीं कहेंगे। किसके लिए नहीं कहेंगे? नोटिफिकेशन के लिए तो कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन आगे के लिए। किसके लिए जी? आगे के लिए। आगे मतलब इसके लिए।
कि 20 लाख से हम अपनी लिमिट कितनी कर रहे हैं, 40। तो इन्होंने कहा जब भी ये सेक्शन अप्लाई होगा तो इन्होंने साथ में क्या दे दी, एक्सप्लेनेशन। क्या दे दीजिए, एक्सप्लेनेशन। क्या एक्सप्लेनेशन दे दी, for this purpose a person shall be deemed to, क्या बोला जी, a person shall be deemed to be exclusively engage in supply of goods, कि उसे हम ये मान लेंगे तुम एक्सक्लूसिवली गुड्स में ही डील करते हो, even if, even if, even if he engage in exempt supply of service provided by extending deposit, loan, advance और इंटरेस्ट अगर उसे आता होगा तो हम क्या मान लेंगे, तुम गुड्स ही डील में करते हो। लेकिन ये बात किसमें लिखी, सेक्शन में। क्या नोटिफिकेशन के लिए दी क्या? लेकिन अगर कल को नोटिस आ जाए तो तुम बता देना कि गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन गलत निकाली थी और उस गलती को यहां पर ठीक किया है, तो तुम यहां पर बच सकते हो। क्या बोला है कि इस गलती को, लेकिन ये एक्चुअल में ये गलती ये किसके लिए, इसके लिए, जब ये 20 से 40 होगा तो गवर्नमेंट को समझदारी क्या करनी चाहिए, इस नोटिफिकेशन को तो क्या करे, विड्रॉ, और यहां पर क्या निकाले, नई नोटिफिकेशन निकाले जिससे कि सारी चीज स्ट्रीमलाइन हो। अब कई लोग ये कहते हैं कि तुम्हें कैसे पता रहता है कि भाई ये नोटिफिकेशन आएगी ये गलत है। जब तक हमें गलत नहीं पता होगा कि गलत क्या है तो हम सही की उम्मीद कैसे करेंगे। तो आपको अपना लेवल इतना बढ़ाना है कि जब भी कोई नई नोटिफिकेशन आए तो तुम्हें पता लग जाए ये क्यों आई। आप मेरी बात को समझ रहे हो? अब अगर कभी भी मैं रात को सो रहा हूं और किसी ने मुझे बोल दिया SECTION-22 में एक नोटिफिकेशन आई है, 20 से उठा के लिमिट 40 कर दी, तो मेरे माइंड में क्या सेट है कि हाँ ये तो होना ही था। ठीक है ना। देखिए ना गंगा जल मूवी, वो सिगरेट पीते हुए कहता है ये तो होना ही था।
मूवी देख।
ठीक है, तो आपके मन में क्या होना चाहिए, ये तो होना ही था। कोई पूछे ये ऐसा क्यों हुआ, तो बोल देना कि ये अभी तक प्रक्रम चल रहा था SECTION 23(2 से और उसमें एक गलती रह गई थी क्योंकि वो इंटरेस्ट की इनकम वालों को उससे बाहर कर देते थे, इस वजह से ये होना ही था। क्लियर है मेरी बात? यानी लिंकेज कर पा रहे हो, संभाल पा रहे हो इतना सारा वजन, या सिंपल सिंपल पढ़ना है, 20 लाख लिमिट, 40 लाख लिमिट? हाँ? आगे चलूं, आगे चलूं तो हम कहीं से कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उठा पटक करते रहेंगे। हैवी तो नहीं हो रहा ना सेशन, इतना झेल लोगे ना? हाँ, या वही करना है रजिस्ट्रेशन? मैं ये बता रहा हूं कि हर सेक्शन पे कंसल्टेंसी है, और अभी मैं हम जब क्लास खत्म कर लेंगे रजिस्ट्रेशन की तो मैं कम से कम तुमसे 15-20 क्वेश्चंस पूछूंगा, अगर वो मेरे तैयार हो गए तो, कि जो एक अमूमन क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर गलत है, ठीक है, और जो मैं आपको बता दूंगा। जैसे अभी मैंने एक दो क्वेश्चंस आपके बीच में ले लिए थे कि लोग बाग इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछेंगे। चलो आगे, चलो आ जाओ भाई अपने चार्ट पर आ जाओ।
तो भाई यूपी में लिमिट क्लियर हुई 40, लेकिन अगर उसे इंटरेस्ट आता होगा तो लिमिट कितनी हो जाएगी?
बीस।
कितनी हो जाएगी? 20। चलो अब हम ये मान के चलते हैं, अब अगर हम ये मान के चलते हैं एक एग्जांपल और, यूपी में टर्नओवर 38 लाख, मैं आगे की बात बता रहा हूं, आगे की, मुझे रेंटल सर्विस आई, क्या आई जी? रेंटल, और मैं मान के चल रहा हूं कि SECTION-22 के अंदर जो ये अमेंडमेंट आई है ये भी एप्लीकेबल है। SECTION-22 के अंदर ये अमेंडमेंट भी आ चुकी है और एप्लीकेबल भी है, हालांकि अभी आई नहीं है। और उसे रेंटल इनकम आती है जो कि एग्जेम्प्ट है, जो कि क्या है? एग्जेम्प्ट है 6 लाख की। कितने की? ठीक है, बताओ जी, रजिस्ट्रेशन कराना या नहीं?
पुराना एग्रीगेट
हाँ, एग्रीगेट टर्नओवर कितनी है?
फोर्टी फोर
44, तो लिमिट कितनी है यहां पर सिर्फ?
चालीस।
हाँ, इन्होंने कहा लिमिट है 40, 40 है।
चालीस।
वहां पर क्या वर्डिंग थी वहां पर? एक्सक्लूसिवली।
वो बीस की है यहाँ पर तो चालीस बाईस की
ठीक है, अगला एग्जांपल लेता हूं, चलो और समझना तो मैं पक्का कर देता हूं इसमें। 34 लाख की सेल, रेंटल इनकम 5 लाख, रजिस्ट्रेशन कराना है नहीं?
कराना पड़ेगा।
हाँ, क्योंकि लिमिट कितनी है?
बीस।
लिमिट कितनी है? सिर्फ 20। 40 की कब है?
गुड्स के लिए।
गुड्स के लिए। किसके लिए जी? गुड्स के लिए। क्लियर है? 5 लाख की इंटरेस्ट इनकम है, तब
सब भी कराना पड़ेगा।
अभी कराना पड़ा है,
एक्सप्लेनेशन के बाद
एक्सप्लेनेशन आने के बाद उसके बाद नहीं कराना, क्योंकि ये, क्योंकि ये माना जाएगा कि आप एक्सक्लूसिवली गुड्स कर रहे हो।
not counted
ये वाला कॉम्बिनेशन क्लियर हुआ या नहीं? बोलो। हाँ, तो अब आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप जो आज तक लो है वो तो आपको पता ही पता है, लेकिन आने वाले समय में लो क्या होगा उसकी भी एक झलक मैं आपको दे रहा हूं। आप मेरी बात को समझ रहे हो या नहीं? कि उसकी भी एक झलक मैं आपको दे रहा हूं कि जो अभी प्रेजेंट में है तो इंप्लीमेंट नहीं हुआ है, तो हम टाइम टाइम पर यह चीज भी आपको देंगे। क्लियर हुई ये वाली बात? इतना हजम कर जाओगे? हाँ, तो लिमिट कोई भी पूछेगा बता देगा। अच्छा, तेलंगाना में लिमिट कितनी? क्यों 20? क्यों
उसको एक्सक्लूडेड किया होता है। नोटिफिकेशन
20? क्यों 20 से 40 किसने करा था?
नोटिफिकेशन
नोटिफिकेशन ने। और अगर इस नोटिफिकेशन ने लिख दिया होगा, अगर इस नोटिफिकेशन ने लिख दिया होगा, यहां पे इसका फोटो खींच लो एक बार, अगर इस नोटिफिकेशन ने लिख दिया होगा तेलंगाना, तो क्या उसे इस नोटिफिकेशन का बेनिफिट मिलेगा? नहीं। तो इसलिए लिमिट इसके लिए कितनी हो गई? 20। और अगर तुझे 20 से 40 पे जाना है तो किसका बेनिफिट ले? 22 का, जो अभी नोटिफाइड नहीं हुआ। तेलंगाना 20 क्यों? क्लियर? बोलो, क्लियर है? बोलो। हाँ, इसका फोटो खींच लिया एक बार, याद रहेंगे वाली स्टेट्स, क्योंकि मैं बार बार दिखाऊंगा।
देख लो एक बार, लिख लो इस वाली को एक बार ना, क्योंकि फिर मैं नीचे स्क्रीन पर जाऊंगा। लिख लो भाई कहीं पे ये वाली स्टेट्स, अरुणाचल, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, पांडिचेरी, सिक्किम, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तराखंड। लिख लो, लिख लो फटाफट लिख लो, क्योंकि वो चार्ट कंप्लीट करना है ना हमें। लिख लिया? हाँ चलो, फोटो खींच लिया किसी ने, मुझे याद दिलाते रहना है। क्लिक की आवाज आ गई। अब तेलंगाना में लिमिट है तो स्टेट है तो स्टेट, तो इस पर क्या लग रहा है? सिर्फ SECTION-22 लग रहा है, इसे 23 का बेनिफिट नहीं मिलना। दिल्ली, दिल्ली स्टेट है,
स्टेट है स्पेशल
स्पेशल नहीं है, यूनियन, ठीक है ना, स्टेट मानेंगे हम उसे, तो
यूनिट यूनिट टेरिटरी
यूटी
यूटी विद लेजिस्लेचर है। लिमिट कितनी रहेगी? 40। कितनी क्लियर, कितनी रहेगी?
चालीस।
चालीस।
क्लियर है? हाँ, कोई दिक्कत? हाँ जी। पांडिचेरी, पांडिचेरी को देखो उस लिस्ट में था या नहीं था?
चालीस है स्टेट में
तो बीस ही रहेगा।
ठीक है, लिस्ट में, तो इसे 23(2 का बेनिफिट नहीं मिल रहा, तो इसलिए लिमिट कितनी हो गई? 20। जम्मू एंड कश्मीर 40। क्या जी? हमेशा लिमिट क्या थी? SECTION-22 ने 10 और 20 क्या थी?
दस और
10 और 20 गुड्स और सर्विस दोनों के लिए। 10 किसके लिए? स्पेशल कैटेगरी। किसके लिए? और कितनी स्पेशल कैटेगरी थी? 4। कितनी थी? 4। कौन कौन सी? त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है, नागालैंड और मणिपुर। यही 4 स्पेशल कैटेगरी रह गई थी। वैसे तो स्पेशल कैटेगरी कॉन्स्टिट्यूशन की से, कॉन्स्टिट्यूशन से 11 थी, लेकिन मैंने क्या बोला बाद में से SECTION-22 के लिए कितनी है? सिर्फ 4। तो इन 4 में लिमिट कितनी है? सिर्फ 10 लाख, चाहे गुड्स हो चाहे सर्विस हो। ठीक है, स्टेट में कितनी है? 20। लेकिन जिन्हें 23(2 का बेनिफिट मिला उनके लिए क्या हो गई? 40, सिर्फ किसके लिए? गुड्स के लिए। ठीक है, तो अब यहां पर आ जाओ, जम्मू कश्मीर, चंडीगढ़ 40 40, दमन एंड दीव, दादर नागर हवेली 40, अंडमान 40, लक्षद्वीप 40, लद्दाख 40, हिमाचल 40, आसाम 40, उत्तराखंड, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम, अभी जो मैंने बताया 23(2 का बेनिफिट उन्हें नहीं मिलेगा, तो इनकी कितनी रह गई? 20। और बाकी ये जो 4, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, उन्हें भी 23(2 का बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो उनके लिए लिमिट कितनी रह गई? 10। तो अब आपको क्लियर हुआ कि 10 कैसे, 20 कैसे, 40 कैसे, सर्विस के केस में कितनी, गुड्स के केस में कितनी, समझ आया? कुछ हुई दिमाग की एक्सरसाइज? हाँ, 23(2 समझ आया? लेकिन मेरी गवर्नमेंट से क्या रिक्वेस्ट रहेगी कि 23(2 वाली नोटिफिकेशन को हटाकर
ट्वेंटी टू में
ट्वेंटी टू में।
22 वाले से ही हैंडल कर लो, है ना, क्योंकि अब तुम 22 को अमेंड कर चुके हो। पहले देखो लॉ में दिक्कत होती है, पहले SECTION-22 में सिर्फ यही लिखा था 10 और 20, क्या लिखा था?
दस और बीस।
10 और 20। जब तुमने लॉ को अमेंड कर ही दिया भाई, 23(2 तुम कब लाए थे? जब लॉ में पावर नहीं थी। तुम 20 को 40 करना चाहते थे क्योंकि बहुत सारे गुड्स वालों ने बोला था, बहुत सारे गुड्स वालों ने बोला था कि लिमिट कम है, तुम इसे बढ़ाओ। एक्साइज में तो डेढ़ डेढ़ करोड़ की मिलती थी। तो गवर्नमेंट ने इस बात को ध्यान में रखा और गवर्नमेंट ने कहा कि जब एक्ट चेंज करेंगे तब बढ़ाएंगे। तो एक होशियार आदमी ने कहा तुम्हें अगर रिलैक्सेशन देना है तो 23(2 से भी दे सकते हो। उन्होंने क्या समझाया कि तुम कहां से दे सकते हो, 23(2 से भी रिलैक्सेशन दे सकते हो।
ट्वेंटी
तो गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन ला के 2 साल पहले रिलैक्सेशन दे दी थी। अब गवर्नमेंट ने कहा दे दी तो दे दी। अरे हमने कहा जब तुमने एक्ट में ही प्रोविजन डाल दिया अब तो तुम SECTION-22 से भी कर सकते हो। तो अब गवर्नमेंट को करना चाहिए या नहीं?
करना चाहिए।
करना चाहिए या नहीं? क्लियर हुआ? तो SECTION-22 क्लियर है, 23 क्लियर है। अब आ जाओ 24 पे, लिमिट्स क्लियर है। हाँ एक क्वेश्चन पूछ लेता हूं बस तुमसे, ठीक है, एक क्वेश्चन पूछ लेता हूं, है ना, ध्यान से बताना, फंसना नहीं, ठीक है। कपिल जैन KJ Classes, ठीक है, KJ Classes दिल्ली में टर्नओवर है 8 लाख। कितनी है जी? 8 लाख। ध्यान से समझना। कपिल जैन ने एक ब्रांच खोली अपनी नागालैंड, ठीक है, और वहां पर टर्नओवर है 3 लाख। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं? गुड्स की। किसकी बात कर रहे हैं? गुड्स की। दोनों टैक्सेबल गुड्स है, दोनों क्या है? अब बताओ कपिल जैन को कहां रजिस्ट्रेशन कराना है और कहां नहीं?
कंपलसरी तो है ही नहीं।
दिल्ली में कराना पड़ेगा।
हाँ
दिल्ली में क्या आते हैं वो सर्विस दे रहा है, वो जो भी गुड्स दे रहा है।
नहीं
सोचो, दिमाग लगाओ, मैं तुम्हें 1 मिनट का टाइम देता हूं भाई, देखो ऐसे गड़बड़ नहीं, सारी पढ़ाई लिखाई सब खराब नहीं हो जानी चाहिए। कंसल्टेंसी लेने आएगा कोई भी व्यक्ति तुमसे। दिल्ली में लिमिट कितनी?
आठ लाख।
लिमिट लिमिट 40 गुड्स के
लिमिट तीस लाख।
चालीस चालीस बीस।
केस में 40। अच्छा नागालैंड के केस में लिमिट कितनी? 10। अब अगर कोई व्यक्ति दिल्ली लॉ पढ़ता है, दिल्ली का CGST एक्ट पढ़ता है, तो यहां पर क्या कहा गया? Every supplier whose makes a taxable supply, taxable supply कर रहा है इन अ स्टेट और in a union territory other than special category state from where his aggregate turnover exceeds, his aggregate turnover exceeds 40 lakh या 20 लाख, तो मैं लायबल हूं क्या? नहीं, छोड़ दो। अगली बात, अब वही व्यक्ति नागालैंड का CGST एक्ट पढ़ रहा है, नागालैंड के CGST एक्ट को पढ़ते हुए क्या कह रहा है? A person, every supplier who makes a taxable supply from the special category state, from the स्पेशल कैटेगरी स्टेट, और वहां पर उसकी टर्नओवर किससे ज्यादा? दस। क्या बताओ एग्रीगेट टर्नओवर, क्या एग्रीगेट टर्नओवर कितनी है? एग्रीगेट टर्नओवर बोल रहा हूं मैं, वहां पे वर्डिंग क्या है? एग्रीगेट टर्नओवर। और aggregate turnover section two sub section six के हिसाब से पूरे पैन नंबर पे ऐड कर कर होती है, एग्जेम्प्ट और टैक्सेबल ऐड कर कर होती है, होती है या नहीं? तो एग्रीगेट टर्नओवर कितनी होगी? क्या वो नागालैंड में, क्या वो नागालैंड में लायबल हो गया या नहीं हो गया? हो गया, नागालैंड पे टिक कर दो। और जब वो नागालैंड पे टिक हो गया तो एक व्यक्ति अगर एक स्टेट में रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल है तो वो हर स्टेट में रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल है अगर वो टैक्सेबल सप्लाई करता है। तो क्या वो इस हिसाब से दिल्ली में लायबल हो गया नहीं हो गया? तो नोट करके इस एग्जाम्पल को लिखो कि जब भी कभी तुम, जब भी कभी तुम लोअर स्टेट्स की या स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए अपनी टर्नओवर चेक करोगे और वो अगर आपकी टर्नओवर, अगर वो आपकी टर्नओवर क्रॉस कर जाती है तो आप बाकी स्टेट्स में भी लायबल हो जाओगे। आप ये नहीं कहोगे कि दिल्ली के लिए मैं चालीस चेक करूंगा और नागालैंड के लिए मैं दस चेक करूंगा। क्लियर हुआ मेरा ये वाला पॉइंट या नहीं? बोलो जी। हाँ, तो ये आपको हलवे की तरह नहीं लिखी होगी कहीं भी चीजें कि कहां लिखा, ये है इंटरप्रिटेशन। ये क्या है? हो सकता है आपकी इंटरप्रिटेशन अलग हो, हो सकता है। तो ऐसे हम कई सारे क्वेश्चंस बनाएंगे। आज हमारी चौदह मार्च है, ये क्लास हम कर रहे हैं, इक्कीस मार्च को हमारी क्लास नहीं होगी, तो ये आपके लिए मैं होमवर्क दे के जाऊंगा बहुत, ठीक है, जिससे कि तुम अपनी सारे क्वेश्चंस कवर अप कर लो। तो बाईस क्लियर, तेईस क्लियर, हाँ क्लियर हुआ। अब हम आज बात करते हैं चौबीस पे। किस पे बात करते हैं? चौबीस पे। चौबीस को शुरू करने से पहले हमने नाइन वन कर लिया था और नाइन थ्री कर लिया था, ठीक है। तो मैं नाइन फोर और फाइव भी करा दूं, फिर चौबीस पे आऊंगा क्योंकि वहां पर थोड़ी सी उसकी लिंकेज आपको मिलेगी, ठीक है। चलो यहां तक कोई डाउट है किसी को? क्लियर हो रहा है? हैवी तो नहीं लग रहा? चलो आ जाओ भाई, अब हम बात करते हैं, थोड़ा सा आप लाइटर मोड में आ जाओ, कोई टेंशन नहीं है जो टफ था। अच्छा ये लिमिट बना लोगे या तुम्हारा एक बार टेस्ट ले लूं? टेस्ट ले लूं तुम्हारा? चलो भारत के नक्शे पे थोड़ी सी दो मिनट ना लिमिट्स भर दो, ठीक है। भारत के नक्शे पर लिमिट्स भर दो, किस स्टेट में गुड्स के लिए अलग भरनी है लिमिट और सर्विस के लिए अलग, ठीक है। चलो अंडमान निकोबार कितनी?
दस लाख।
है क्या कह रहे हैं? दस लाख। अच्छा, अंडमान निकोबार है क्या?
यूनिट
यूनिट
यूनियन टेरिटरी क्या है? हाँ, लिमिट कितनी है?
बीस चालीस
बीस लाख।
हाँ, बीस चालीस।
बीस चालीस
सर्विस के लिए
तीस
बीस
बीस और गुड्स के लिए
चालीस
चालीस
चालीस, क्योंकि ट्वेंटी थ्री टू का बेनिफिट इसे मिलेगा यार।
नहीं मिलेगा। मिलेगा।
क्यों नहीं मिलेगा? जो नोटिफिकेशन आई थी बेनिफिट मिलेगा ना, अंडमान निकोबार था ना उसमें, ठीक है,
सात
Yes sir.
समझ में आई मेरी बात, है ना? लेकिन चालीस किसके लिए? सिर्फ गुड्स के लिए, और तीन गुड्स ना बेचे, तीन गुड्स ना बेचे। अगर इंटरेस्ट ले रहा होगा तो दिक्कत आ जाएगी, लेकिन ट्वेंटी टू में अगर नोटिफिकेशन आ गई तो इंटरेस्ट को वहां पर हैंडल कर लिया है, ठीक है। चलो हाँ बोलो, आंध्र प्रदेश,
Forty twenty.
हाँ
फुल है फुल है तो बीस चालीस
वो बीस बीस
बीस चालीस सेम रहेगा, सेम रहेगा या नहीं रहेगा?
हम्म। हाँ सेम।
चलो मिजोरम,
ट्वेंटी लाख
Twenty lakh.
दस बीस
हाँ
ट्वेंटी लाख है सर
दस दस लाख
दस बीस दस बीस स्पेशल कैटेगरी में।
क्या जी, ये कह रहे हैं दस बीस, कोई ऐसा है क्या दस बीस हो जिसमें?
बीस बीस ही बीस है, बीस ही बीस है।
दस लाख दस लाख दस
मिजोरम ट्वेंटी है सर।
हाँ जी बोलो,
दस लाख दस लाख
मिजोरम दस है, क्या है जी?
दस दस
क्योंकि ये चार स्पेशल कैटेगरी थी, कौन कौन सी थी?
चार लाख
चार स्पेशल कैटेगरी थी, वहां पर हमेशा दस से कभी बीस हुई नहीं। गवर्नमेंट ने कहा कि दस से बीस कर सकते हो, लेकिन रहेगी कितनी अभी?
दस
दस। किसके लिए? गुड्स के लिए भी और सर्विस के लिए भी।
सर्विस के लिए
तो कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूज नहीं होना है। लेह और लद्दाख स्टेट है, यूनियन टेरिटरी,
यूनियन टेरिटरी
क्या ये,
Forty twenty.
यूनियन टेरिटरी
क्या लिमिट है इसकी?
Forty twenty
Forty twenty.
forty और ट्वेंटी। कर लोगे, कर लोगे। तेलंगाना, तेलंगाना क्या है
Twenty.
स्पेशल
पहले बताओ, क्या है?
चालीस बीस
स्टेट है,
State है।
ट्वेंटी ट्वेंटी
इसके लिए क्या रहेगा?
Twenty twenty.
ट्वेंटी ट्वेंटी, क्योंकि इसे उस नोटिफिकेशन का बेनिफिट्स नहीं मिलेगा। तो मैंने तो तुम्हें चार्ट बना के दिया है, लेकिन फिर भी दिमाग लगाना है, नोटिफिकेशन को रखना है सामने। समझ में आई मेरी बात? ये नहीं कि पका पकाया सर ने दे दिया, कुछ मेरी चीजों को भी चेक करना है, गलती मुझसे भी हो सकती है, मैं भी इंसान हूं। क्लियर है? तो भाई जब भी कभी किसी को स्टेट्स को टर्नओवर बताओ तो ये वाला जो मेरा चार्ट है वो रख लेना। अब तुम्हें समझ आया वो चार्ट बना कैसे है। दस है तो क्यों है, बीस है तो क्यों है, चालीस है तो क्यों है, गुड्स है तो क्या है, सर्विस है तो क्या है। कंफ्यूज तो नहीं होंगे ना? नहीं ना? चलो आगे, हाँ चलो आ जाओ।
वो एपी में ट्वेंटी ट्वेंटी होगा कि ट्वेंटी फोर्टी फोर्टी ट्वेंटी ऐसा होगा।
आंध्र प्रदेश में सर्विस के लिए बीस, वहां पे देखो ट्वेंटी थ्री टू में आंध्र प्रदेश को हटाया गया था।
और नहीं।
मुझे लग रहा है कि
हाँ फोटो खींचा था तुमने यार,
नहीं हटा।
एपी है।
बीस चालीस है अभी ना।
बोलो जी चेक कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश
हाँ।
नहीं हटाया था।
नहीं हटाया था वहां पे। देखो भाई आंध्र प्रदेश एक बार देख लो, आंध्र प्रदेश हटाया नहीं था वहां पे, दिखा देता हूं दोबारा, कंफ्यूजन ना हो, कंफ्यूजन ना हो भाई। यहाँ पे आंध्र प्रदेश है क्या? अरुणाचल प्रदेश है, आंध्र प्रदेश नहीं है।
त्रिपुरा उत्तराखंड।
ठीक है, क्लियर हुआ? चलो अब आ जाते हैं सेक्शन 24 पे। सेक्शन 24 पढ़ने से पहले मैं आपको सेक्शन 20, ये जो सेक्शन 9 है इसमें एक चीज और बता दूं। तो 9(1 क्लियर हो गया और हमारा 9(3 क्लियर हो गया। सर 9(2 भी करा दो। देखो 9(2 काम का तो है नहीं, फिर भी तुम कर लो। 9(2 क्या कहता था, जब हमने 9(1 पढ़ा तो 9(1 में क्या कहता था, सब्जेक्ट टू, क्या कहता था, subject to, subject to 9(2, है ना। तो हमने 9(1 में क्या पढ़ा था, सारे गुड्स पर, सारी सर्विसेज पर हम क्या लगाएंगे, इंट्रा स्टेट सप्लाई पर टैक्स लगाएंगे। तो क्या उसमें पेट्रोल आया था या नहीं आया था?
नहीं आया।
आया था ना,
हाँ, इंक्लूडेड था उसमें,
लिक्विड
क्योंकि, क्योंकि भाई गुड्स में आता है ना पेट्रोल।
एक्सक्लूड
तो उन्होंने क्या लिखा था, सब्जेक्ट टू, क्या लिखा था भैया, सबके लिए कह रहे हैं लेकिन तुम्हें छोड़कर, लेकिन तुम्हें छोड़कर, तुम्हें ध्यान में रखकर, सब्जेक्ट टू सबसेक्शन 9(2। तो 9(2 में सिर्फ ये लिखा हुआ है कि the central tax on supply of petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, natural gas, और इस पर अभी नहीं लगेगा, इन फ्यूचर लगेगा। क्या लगेगा? इन फ्यूचर हम इस पे लगाएंगे, as may be notified by the government on the recommendation of council. लेकिन हमने इसे किस में डाल दिया अभी, चार्जिंग सेक्शन में, कि जब भी कभी पेट्रोल पर GST लगाना हो तो बार-बार तुम पार्लियामेंट को ना बिठाना और तुम चार्जिंग सेक्शन के प्रकोप से ही उस पर GST लगा देना। लेकिन मेरा मानना यह है पार्लियामेंट तो बैठेगी, क्योंकि अभी तक इस पर क्या लगता है, स्टेट और सेंट्रल की एक्साइज और स्टेट का वैट, तो इन दोनों को हटाने के लिए इनकी यूनियन लिस्ट में और स्टेट लिस्ट में चेंज करना पड़ेगा ना, जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, तो तब भी पार्लियामेंट बिठानी पड़ेगी। लेकिन इन्होंने अभी किस में डाल दिया, चार्जिंग सेक्शन में डाल दिया है। क्लियर हुआ 9(2? हमारे मतलब का नहीं है सिर्फ। 9(2 क्या कहता है, अगर आपसे कोई पूछे पेट्रो प्रोडक्ट्स के ऊपर GST क्यों नहीं है, तो बोल देना 9(2 की वजह से। किसकी वजह से? 9(1 में वो है कवर, लेकिन 9(2 ने उसे मना कर रखा है कि कब से लगाएंगे, फ्यूचर डेट से। कब से लगाएंगे? फ्यूचर डेट से। अगर गवर्नमेंट को कल को इस पर GST भी लगाना है, वैट भी लगाना है और एक्साइज भी लगानी है, तब तो पार्लियामेंट बिठाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वैट और एक्साइज तो चल ही रहा है इस पे, और साथ में बस GST और लगा दो, और चार्जिंग सेक्शन में है। क्लियर है? क्लियर हुआ? 9 1 2 3 क्लियर? हाँ, आप आ जाओ 9(4। भाई 9(4 पे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मार्क करो और इसे लिखो कंफ्यूजिंग सेक्शन, और आज कंफ्यूजन होगी दूर, ठीक है।
कई लोग तुमसे ना GST में कुछ भी आ जाए तो कई लोग क्या होगा, एक बार अफवाह फैला दो बस, फिर तुम्हारी रोजी रोटी चलती रहेगी। और अफवाहों में बड़ा मजा आता है। ये सेक्शन 9(4 आया था शुरुआत में 1 जुलाई 2017 से, चार्जिंग सेक्शन। और ये इतना ड्रैगन सेक्शन था, इसमें क्या लिखा था शुरुआत के 9(4 में, ये लिख, ये अमेंड हुआ है सेक्शन 9(4, पहले ये समझ लो। शुरुआत का जो 9(4 ये कहता था कि अगर तुमने किसी से भी गुड्स ले लिया, किसी से भी सर्विस ले ली और सामने वाला अनरजिस्टर्ड है, क्या है सामने वाला अनरजिस्टर्ड है, और तुमने उससे गुड्स या सर्विस ले ली कोई भी, तो रिसिपिएंट को टैक्स देना। मतलब ये भी एक आरसीएम वाला सेक्शन था। कौन सा था? आरसीएम वाला था, रिवर्स चार्ज। लेकिन 9(3 का आरसीएम अलग है और 9(4 का अलग। 9(3 का आरसीएम क्या था?
सर्विसेज
सर्विसेज और गुड्स स्पेसिफाइड। क्या जी? स्पेसिफाइड गुड्स और सर्विस, ठीक है, जिसमें हमने काजू देखा था और एडवोकेट्स देखे थे, ठीक है, जहां पे कलेक्शन में 9(4 इतना ड्रैगन था कि अगर तुम किसी अनरजिस्टर्ड से कुछ भी ले लो, कोई गुड्स कोई सर्विस कुछ भी ले लो, सभी पे लगा देंगे। लेकिन जब इस सेक्शन का विरोध हुआ, इस सेक्शन का विरोध हुआ तो इस सेक्शन को कह दिया 5000 तक। कब तक? 5000 तक अगर लेते हो तो कुछ नहीं लगेगा, 5000 के बाद लोगे तो लो। फिर इसका विरोध हुआ तो 13 अक्टूबर 2017 से यह सेक्शन खत्म हो गया। अब खत्म हुए इसे होगा कितने साल? 4 साल। कितने साल? 4 साल। लेकिन आज भी इसका प्रकोप कायम है। आज भी हर व्यक्ति दिन में एक दो बार जरूर पूछ लेता है, सर मैं अनरजिस्टर्ड से परचेज कर रहा हूं, मैं अनरजिस्टर्ड से परचेज कर रहा हूं, मुझे GST लगेगा ना? मैंने कहा ये कहाँ है सर, था तो कभी, लेकिन ऐसा अब बिल्कुल भी नहीं है। और अगर आपसे पूछे ऐसा क्यों नहीं है, तो उसे पहले पूरी हिस्ट्री समझाओ कि ये जो 9(4 जिसकी तू बात कर रहा है कि अनरजिस्टर्ड से खरीदने पर GST लगेगा, ये कहां पे लिखा हुआ था? 9(4 में, ठीक है, और वो 13 अक्टूबर के बाद खत्म हो गया था। लेकिन इसका प्रकोप है सर, ये डिलीट तो हुआ नहीं सेक्शन। तो भाई क्या हुआ, इस सेक्शन को सब्स्टिट्यूट किया गया। क्या किया गया? सब्स्टिट्यूट। सब्स्टिट्यूट का मतलब है पुराना हटाओ नया लाओ। और जब इसे सब्स्टिट्यूट किया गया तो सब्स्टिट्यूट में क्या बोला कि अब हम जैसा 9(3 का रूप है इसे भी उसी तरह का रूप देंगे। और यहां पे क्या लिखा गया, the government may on the recommendation of council by notification specify a class of registered person. इस वर्ड को हाईलाइट करना, क्या बोला? एक क्लास ऑफ रजिस्टर्ड पर्सन। अब 9(3 और 9(4 में अंतर समझना।
नाइन थ्री में क्या था? स्पेसिफाइड गुड्स और स्पेसिफाइड सर्विस, कि कुछ पर्टिकुलर गुड्स होंगे और कुछ सर्विस होंगे जिन पर आरसीएम आएगा। नाइन फोर क्या कह रहा है? नए वाला नाइन फोर कि हम क्या बनाएंगे? स्पेसिफाई एक क्लास ऑफ रजिस्टर्ड पर्सन, हर क्लास के व्यक्ति को नहीं, किसे? एक क्लास ऑफ रजिस्टर्ड पर्सन, जो आज की डेट में मैं बोल दूं प्रमोटर्स जो लोग होते हैं ना, जो बिल्डिंग वगैरह बनाते हैं, उन पे ये प्रोविजन अभी लगता है, अभी नोटिफाइड जो है। Who shall in respect of supply specified goods and service, specified goods और सर्विस होनी चाहिए, specified class of registered person होना चाहिए, received from a unregistered supplier. और वो कहां से सर्विस ले? अनरजिस्टर्ड सप्लायर से सर्विस लेनी चाहिए। Pay the tax on reverse charge basis at the recipient. Clear हुई मेरी बात? तो अगर आपसे पूछे नाइन थ्री और नाइन फोर में अंतर क्या है, कोई बताएगा मुझे? नाइन फोर तभी लगता है जब अनरजिस्टर्ड से ले, किससे ले? अनरजिस्टर्ड से ले। नाइन फोर तभी लगता है जब स्पेसिफाइड गुड्स और सर्विस हो, और साथ में किस पर लगता है बोलो? स्पेसिफाइड रजिस्टर्ड पर्सन पे। और नाइन थ्री का क्या मतलब है? स्पेसिफाइड गुड्स और सर्विस वहां तो है ही, ठीक है, चाहे रजिस्टर्ड से लो चाहे अनरजिस्टर्ड से, कोई मैटर नहीं। क्लियर है? बोलो, दोनों में अंतर क्लियर हुआ? नाइन थ्री का स्कोप बड़ा है, क्या है? बड़ा, उसमें सोलह सर्विसेज है और गुड्स है, और नाइन फोर में अभी तक सिर्फ एक या दो लोग कवर है। ठीक है, क्लियर हुई मेरी बात? जो नाइन फोर पुराना था जिसमें ये कहता था किसी भी अनरजिस्टर्ड से कुछ भी खरीद लो, किसी भी अनरजिस्टर्ड से कुछ भी खरीद लो तो आरसीएम देना है, वो खत्म हो चुका। बीच बीच में अफवाहें क्या चलती है कि एक ज्वेलर से उसने किसी अनरजिस्टर्ड से ज्वेलरी खरीद ली तो उस पर आरसीएम देना पड़ेगा, क्या लिखा हुआ है? लेकिन ये सब क्या होते हैं? प्रपोजल्स। क्या होते हैं कि हम इसे नाइन फोर में लाएंगे, लेकिन जब तक ना लाया जाए तो उसे नहीं मानना है।
अभी आया।
क्लियर है? तो अभी नहीं आया, अभी सिर्फ कौन आए? प्रमोटर्स। कौन आए? प्रमोटर्स। तो नाइन फोर में अभी सिर्फ एक एंट्री है, वो मैं आपको पढ़ा देता हूं, और इस एंट्री को अभी तुम्हें समझ नहीं आएगी, जब बड़े हो जाओगे, बड़े इन द सेंस GST थोड़ा सा पढ़ लोगे तब समझ आएगी। लेकिन अभी सिर्फ नाइन फोर के लिए ये पुराना सेक्शन था जो हट गया, और इस पुराने सेक्शन में क्या लिखा हुआ था? किसी भी अनरजिस्टर्ड से कुछ भी खरीदोगे तो GST लग जाएगा। बाद में इसकी लिमिट पांच हजार कर दी थी, तेरह अक्टूबर के बाद इसे हटा दिया गया था। अब जो नया नाइन फोर आया है उसने क्या बोला? स्पेसिफाइड पर्सन्स पे लगेगा, स्पेसिफाइड गुड्स एंड ट्रांजैक्शन पे लगेगा। और उसमें से एक ट्रांजैक्शन आपको समझा देता हूं एग्जाम्पल के साथ, समझ लेना, ठीक है। तो एग्जाम्पल के साथ इसे क्या समझ लेना, एक बिल्डर है, लेट सपोज वो एक बिल्डिंग बनाता है, तो उस बिल्डिंग में गवर्नमेंट ने क्या बोला है कि इसमें जब तुम अपने पी एंड एल अकाउंट में खर्चे डालोगे तो गुड्स के भी खर्चे डालोगे और सर्विस के भी। तो ये कहता है कि अगर तुम इसमें सौ रुपए के खर्चे डालोगे, कितने रुपए के खर्चे डालोगे? अगर तुम किसी प्रोजेक्ट के ऊपर, मैं मोटा मोटी बता रहा हूं कि अगर सौ रुपए के खर्चे डालोगे तो अस्सी रुपए के खर्चे तुम्हारे रजिस्टर्ड से होने चाहिए और बीस रुपए के खर्चे तुम अनरजिस्टर्ड वाले भी डाल सकते हो। अस्सी रुपए के किससे लेने हैं तुम्हें और बीस वाले किससे ले सकते हो? अनरजिस्टर्ड। लेकिन अगर सीमेंट है, क्या चीज है, तो सीमेंट के तो सौ के सौ रुपए तुम्हें किससे लेने पड़ेंगे? रजिस्टर्ड से। लेकिन अदर देन सीमेंट, क्या जी, अदर देन सीमेंट, अगर तुम सौ रुपए के खर्चे डालते हो, बीस के कितने डाल ले सकते हो अनरजिस्टर्ड से, उसमें लेबर भी हो गया सब कुछ, और अस्सी किससे डाल सकते हो? रजिस्टर्ड से। लेकिन इस व्यक्ति ने गलती क्या करी, सत्तर रुपए के खर्चे तो रजिस्टर्ड से डाल दिए और तीस रुपए के किससे डाल दिए? अनरजिस्टर्ड से। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला है कि इस तीस रुपए में से तुम डाल कितने के सकते थे? बीस के। अब बिल्डिंग गिराएंगे तो है नहीं तुम्हारी कि तुमने अनरजिस्टर्ड से लेके बनाई है, तो इसमें से दस रुपए पर, कितने रुपए पर? दस रुपए पर आप क्या पे कर देना? आरसीएम। कौन से सेक्शन में?
Nine four
nine four. किसमें?
nine four
nine four. तो अब आपको नाइन थ्री और नाइन फोर का अंतर समझ आया? हाँ जी, तो नाइन फोर अभी यहीं पर है, कहीं और नहीं है। इस एग्जाम्पल को नोट कर लेना, मैंने यहां पर ये नोट करा दिया। क्लियर है? तो nine three clear, nine four clear, nine two clear, nine one clear. और घर से होमवर्क लिख लो, सेक्शन फाइव आईजीएसटी का पढ़ना, क्या पढ़ना है, और जो भी सिमिलर मिले उसे काटते रहना कि हो गया, उसमें जो चेंज रहेगा वो मैं बताऊंगा। क्लियर? अब आ जाओ नाइन फाइव, क्या जी? नाइन फाइव। नाइन फाइव थोड़ा सा अलग है सेक्शन, ठीक है, बिल्कुल डिफरेंट है। मुझे सेक्शन 24 को समझाने के लिए तुम्हें नाइन थ्री भी समझाना था, नाइन फोर भी, नाइन फाइव भी, तब मैं 24 पे कूदूंगा, ठीक है। अब नाइन फाइव समझना। अभी तक तुमने क्या समझा कि GST के अंदर दो तरीके से GST जमा होता है। एक तो होता है सप्लायर से, जिसे हम क्या बोलते हैं? फॉरवर्ड चार्ज। क्या बोलते हैं?
forward charge
Forward charge. इसके लिए चार्जिंग सेक्शन कौन सा था? अब सेक्शन नाइन मत बोलना, अब तो अंदर घुसो।
Nine one
कौन सा था? नाइन वन और नाइन टू। पेट्रोल पे नाइन टू था, अभी तक आया नहीं। एक दूसरा होता है कि अगर तुम कुछ गुड्स या सर्विस लोगे
Goods and service.
तुम गुड्स या सर्विस लोगे तो भी तुम्हें GST देना पड़ जाएगा। उसे हम बोलते थे रिसिपिएंट टैक्स देता है। कौन देता है? इसे हम क्या बोलते थे? आरसीएम। ये किस किस पे था? किसानों पर हमने देखा, ठीक है, एडवोकेट्स पर देखा।
एडवोकेट पर।
नाइन थ्री पढ़ा, गुड्स और सर्विस स्पेसिफाइड। फिर हमने नाइन फोर पढ़ा, इसके लिए कौन था? नाइन थ्री और नाइन, नाइन थ्री में तो काफी लोग थे। नाइन फोर में क्या थे? प्रमोटर, स्पेसिफाइड पर्सन और स्पेसिफाइड गुड्स और सर्विस। अगर वो किससे ले रहे? अनरजिस्टर्ड से। किससे ले रहे? लेकिन नाइन थ्री में अनरजिस्टर्ड रजिस्टर्ड किसी से भी लो लग जाता था। क्लियर है? अब एक और ट्रांजैक्शन देता हूं, ना सप्लायर ना रिसिपिएंट। कोई व्यक्ति यहां पर कभी आया है, किसी ने अपनी लाइफ में यूज करी है ओला?
हम्म।
हाँ, ओला। ओला कैसे यूज करते हो जरा ध्यान से बताना मुझे। तुम क्या करते हो, अपना मोबाइल खोलते हो, एक ऐप होते हैं उसमें एक गाड़ी बुक कर देते हो। तो यहां पर है तुम, ये है रामू जो ओला बुक कर रहा है, ठीक है। ओला कहीं पहाड़ों से तो नहीं आती, एकदम आ जाती है बस ओला। और ओला को लेकर कौन आता है? एक ड्राइवर। ये कौन होता है? ड्राइवर, ठीक है, जो ओला को लेकर आता है। और तुम ओला में बैठते हो और अपने डेस्टिनेशन पे चले जाते हो, और कई बार तो पैसे ओला को दे देते हो, कई बार पैसे किसे दे देते हो? ऐसा ही करते हो ना, पेटीएम वॉलेट से चला गया कई बार रामू। अब तुम्हें ना पहचान कौन करना है, पहचान कौन क्या है, इसमें तुम्हें बताना है कि रिसिपिएंट ऑफ सर्विस कौन है।
कस्टमर
इन्होंने कहा जी रिसिपिएंट ऑफ सर्विस है रामू, है ना जी, रिसिपिएंट। अब तुम्हें बताना है सप्लायर ऑफ सर्विस कौन है, और तो फिर ड्राइवर कौन है? ये सप्लायर ऑफ सर्विस है। तो ड्राइवर कौन है? तुमने ड्राइवर से कई बार बातें भी करी हैं और बातों में उसने बताया है कि ये गाड़ी मेरी है।
यस
उसने क्या बताया, ये गाड़ी मेरी है, इसे मैं ही चलाकर ला रहा हूं, मैं ही पेट्रोल डलवा रहा हूं, बस मैं तो ओला के ऊपर रजिस्टर्ड हूं, मेरी गाड़ी ओला पे रजिस्टर्ड है, जब मन करता चलाता हूं ओला पे, नहीं तो ड्यूटी ऑफ कर देता हूं। और मन करेगा तो ओला पे चलाऊंगा, मन करेगा तो उबेर पे चलाऊंगा, मन करेगा तो ऐसे ही चलाऊंगा। तो अब इसमें सप्लायर ऑफ सर्विस कौन है?
ओला नहीं ओला ओला।
ड्राइवर है ड्राइवर है सर।
इन्होंने कहा सप्लायर ऑफ सर्विस ड्राइवर है, फिर ओला कौन है?
फैसिलिटेटर
सप्लाई तो ओला ही दे रही है, चाहे ड्राइवर कोई भी आए उससे क्या मतलब है।
ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है वो तो एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म हो गया ना ऑनलाइन।
एनीवेयर
तो अब यहां पर समझो, यहां पर यह अलग विचित्र कहानी है, और इस विचित्र कहानी की वजह से ही नाइन फाइव बना। इस विचित्र कहानी की वजह से क्या बना? नाइन फाइव। नहीं तो नाइन फाइव बनने का कोई कारण नहीं था। अगर सप्लायर और रिसीवर होते दो लोग तो हम नाइन थ्री नाइन वन से कर लेते, ठीक है। तो रामू तो रिसिपिएंट हो गया, तो यहां पर ये जो ड्राइवर है, ठीक है ना, ये भी सप्लायर ऑफ सर्विस है। लेकिन क्या ड्राइवर को पकड़कर GST लिया जा सकता है?
क्या रिसिपिएंट को पकड़कर GST लिया जा सकता है? इन तीनों में सॉलिड पार्टी कौन? ओला। तो इन्होंने कहा ओला को पकड़ो। उसने कहा मैं तो कुछ हुई नहीं, ना मैं सर्विस दे रहा ना मैं ले रहा, तुम मुझे क्यों पकड़ रहे हो? कह रहे बनाते हैं ना नया सेक्शन, चार्जिंग सेक्शन बनाते, क्या बनाते हैं? तो ये चार्जिंग सेक्शन बनाया गया ओला के केस में। और हो सकता है ओला इंडिया में हो ही ना, ओला तो ये जो बैठ के ऐप चला रही है, क्या पता यूएस से चला रही हो और मजे लूट रही है, पैसे आ रहे हैं, क्योंकि ओला की कोई अपनी गाड़ी थोड़ी है, ओला का कोई अपना ड्राइवर नहीं है, वो तो बस हवा में है, तुम्हारे मोबाइल में है या नहीं है। तो गवर्नमेंट ने कहा इस ओला को पकड़ो, ये है ओला सॉलिड। उसने कहा मुझे कैसे पकड़ोगे, मैं तो हिंदुस्तान से बाहर हूँ, सऊदी अरब में बैठी हूँ। उसने कहा बनाते हैं तेरे लिए सेक्शन। अब ये वाली बात क्लियर हुई, क्योंकि यहां पर रिसिपिएंट से लेना दिक्कत थी, ले सकते थे क्या रामू से कि पकड़ तुझे GST में रजिस्टर्ड होना है, ड्राइवर को पकड़ सकते थे क्या? नहीं। तो इस ट्रांजैक्शन के लिए क्या बना? नाइन फाइव। क्या बना? नाइन फाइव। अब याद करो नाइन फाइव को। द गवर्नमेंट में on the recommendation of council by notification specify category of service, इसे हाईलाइट करना। यहां पर वर्डिंग क्या है? Category of service. अगर मैं नाइन थ्री और नाइन फोर और नाइन फाइव में अंतर समझूं तो नाइन थ्री में गुड्स और सर्विस थे, नाइन फोर में भी गुड्स और सर्विस थे, लेकिन नाइन फाइव में सिर्फ क्या है? सर्विस। क्या है? सिर्फ service. Specify category of service on tax on intra state supply on which shall be paid by the electronic commerce operator. कि इस केस में टैक्स किससे लिया जाएगा? इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर। और हमारे केस में क्या है वो? Ola. If such service are supply through it, अगर वो सर्विस उसके थ्रू सप्लाई होती है, and all the provision of this act, और इस एक्ट के सारे प्रोविजन उस पे अप्लाई हो जाएंगे, ठीक है ना। He is the supplier liable for paying tax in relation to supply of such service. अब ओला ने कहा मैं हूं हिंदुस्तान से बाहर और मुझे पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। तो उसने कहा अगला प्रोविजो तुम्हारे लिए, provided that where an electronic commerce operator does not have a physical presence, कि अगर तुम्हारी फिजिकल प्रेजेंस नहीं है टैक्सेबल टेरिटरी में इंडिया में, any person representing the electronic commerce operator for any purpose taxable territory shall be liable to pay tax. कोई तो होगा जो तुम्हें रिप्रेजेंट कर रहा होगा, जैसे टेस्ला कंपनी का यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन खुला है बेंगलोर में, ऐसे तुम्हारा कोई ना कोई व्यक्ति तो होगा, हम उसे पकड़ लेंगे। उसने कहा उसे भी नहीं पकड़ सकते, कोई है ही नहीं, हम तो हवा में हैं, ठीक है। उसने कहा फिर अगला प्रोविजो तुम्हारे लिए है, provided further That where an electronic commerce operator does not have a physical presence, अगर तुम्हारी फिजिकल प्रेजेंस भी नहीं है, and he does not have a representative, और तुम्हारा कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, तो अगर तुम चाहते हो कि तुम टिकटॉक की तरह बैन ना हो तो तुम क्या करना, such electronic commerce operator shall appoint, उसे क्या करना पड़ेगा, appoint a person in the taxable territory for the purpose of paying tax and such person shall be liable to pay tax. तो यहां पर किसका इंतजाम किया गया, ओला का।
ये अलग
नाइन फाइव क्लियर है? हाँ, तो अब टैक्स कितने तरीके से लिया जाता है भाई?
Yes sir.
तीन तरीके से। एक तो किससे, फॉरवर्ड चार्ज, ठीक है, किससे, सप्लायर ऑफ सर्विस, एक reverse charge recipient of service, एक ई कॉमर्स ऑपरेटर जो फैसिलिटेटर है, जो अपना प्लेटफॉर्म दे रहा है। क्लियर है? तो चार्जिंग सेक्शन समझ आया? समझ आया? अब आते हैं हम SECTION-24 पे। अब इन्होंने जैसे ही ये चीज बोली, ठीक है, अब जैसे ही इन्होंने बोली तो हमने ये पढ़ा कि किसी व्यक्ति को रजिस्ट्रेशन कराना है, किस लिए कराना था? चार्जिंग सेक्शन कहता था किससे लेंगे, टैक्सेबल पर्सन से। किससे लेंगे? और टैक्सेबल पर्सन कौन होगा? जो या तो रजिस्टर्ड हो जाए या SECTION-22 और 24 में लायबल हो जाए। 24 में लायबल कौन थे मेनली? टर्नओवर बेस। कैसे थे? और टर्नओवर कितनी थी स्पेशल कैटेगरी में? 10, नॉर्मल में 20। लेकिन उस पावर को एक्सटेंड किया जा सकता SECTION-23 से, तो वहां से 20 की जगह क्या कर दी, 40। हालांकि SECTION-22 में भी प्रोविजन डाला हुआ है, लेकिन वो अभी नोटिफाइड नहीं हुआ है। अब कुछ लोगों को कहा मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन कराना है। क्या कराना है तुम्हें? उन्होंने कहा हमने क्या गुनाह किया जो तुम हमें रजिस्ट्रेशन करा रहे हो और हमारे को टर्नओवर का बेनिफिट भी नहीं दे रहे, हमारे को टर्नओवर का बेनिफिट भी नहीं दे रहे। देना चाहिए था टर्नओवर का बेनिफिट या नहीं? लेकिन ये कुछ खास लोग हैं। क्या है? कुछ खास लोग। उन्होंने कहा सबको उठाकर किसमें डालो, 24 में। 24 मतलब एक दैत्य सेक्शन है। दैत्य मतलब एक बार डल गया तो भाई रजिस्ट्रेशन कराना, और अगर बाद में पता लगा कि इन्हें रिलैक्सेशन देना तो कहां से दे देंगे, 23 से दे देंगे। दे सकते हैं या नहीं? क्लियर है मेरी बात? पहले तो उठा के किसमें डाल दो, 24 में। तो 24 के अंदर 12 लोगों को डाला गया। कितने लोगों को डाला गया? 12 लोगों। ये 12 लोग त्राहिमाम त्राहिमाम करते रहे, लेकिन फिर भी इन्हें बख्शा नहीं गया। और का, क्या कहा गया, तुम्हें बख्शेंगे बाद में अगर हमारा मन करा तो। लेकिन जब एक्ट बना तो कितने लोगों को डाला गया इसमें? 12 को। और क्या कहा, तुम्हें हम क्या नहीं देंगे, टर्नओवर का बेनिफिट नहीं देंगे। इन्होंने कहा ऐसा हमने क्या, ऐसा क्या जुर्म कर दिया? उन्होंने कहा बताते हैं तुमने क्या जुर्म करा है।
ठीक है, ये 12 लोग, ये 12 लोगों को याद रखना, कोशिश करना तुम इन 12 में से कोई से ना बनो। तो सेक्शन 24 कंपलसरी रजिस्ट्रेशन, क्या है जी? Compulsory registration. मैं चाहता हूं एक बार तुम इसकी ओपनिंग लाइन पढ़ो सेक्शन 24 की, वहां से एक क्रक्स निकल कर आएगा।
Not
पढ़ो सेक्शन 24 की, क्या कहां से स्टार्ट हो रहा है, क्या कहता है ये?
notwithstanding
नॉट विद स्टैंडिंग। क्या कहता है?
anything contained.
तो नॉट विद स्टैंडिंग का मतलब क्या होता है?
भूल जाओ सेक्शन को।
ओवर रूल करना।
ओवर रूल। क्या कहता है?
और
ओवर रूल कहता है। किसे ओवर रूल कर रहा है? 22 को। किसे ओवर रूल कर रहा है?
twenty two one
22 को। उसने कहा भाड़ में गया 22 सेक्शन। हम क्या कह रहे हैं? Not with anything contained in sub section 1 of section 22। 22 1 में क्या लिखा हुआ था? लिमिट्स। क्या था? लिमिट्स, कि भाई इतनी टर्नओवर होगी तभी करना है। इन्होंने कहा भाड़ में क्या, अगर तुम मेरे अंडर में आ गए तो हम 22 को ओवर रूल करते हैं। लेकिन इसने शराफत दिखाई, 23 को ओवर रूल नहीं करा। करा गया 23 को ओवर रूल, क्योंकि इसे पता है 23 तो इसका भी बाप है, क्योंकि 23 स्पेसिफिक सेक्शन है। क्या है? समझ रहे हो मेरी बात को? तो जब भी कभी 22 और 24 में लड़ाई होगी तो जीतेगा कौन?
twenty
22 और 24 की लड़ाई में 23 कैसे जीतेगा यार?
twenty four जीतेगा।
22 और 24 में कौन जीतेगा? 24, क्योंकि ये ओवर रूलिंग है। 22 और 23 में
Twenty three
23, 23 और 24 में
twenty three
23। कंफ्यूज हो जाते हो तुम, तुम्हारे सामने पढ़ के बता रहा हूं। 22 और 23 में कौन जीतेगा?
Twenty three,
23, क्योंकि वो स्पेसिफिक है। 22 और 24 में कौन जीतेगा?
twenty four,
24, क्योंकि ये ओवर रूलिंग सेक्शन है। 23 और 24 में कौन जीतेगा?
twenty three.
23, क्योंकि वो स्पेसिफिक सेक्शन है और 24 ने उसे ओवर रूल, समझ रहे हो?
नहीं किया।
हाँ, समझ जाओगे, इतना डाइजेस्ट कर जाओगे, ठीक है। तो not with anything contained in subsection 1 of 22। इन्होंने कहा हमसे ऐसा क्या गुनाह हुआ जो तुमने हमें इतनी कड़ी सजा दी? तो इन्होंने कहा देखो, पहली चीज तो तुम हो स्पेशल सप्लायर। क्या हो?
special
इसमें 5 लोग तो वो थे जो स्पेशल सप्लायर थे और 5 व्यक्ति ऐसे थे जो सप्लायर ही नहीं थे, लेकिन फिर भी पकड़कर क्या कर दिया, रजिस्ट्रेशन के लिए बाध्य कर दिया। ठीक है, मैंने कहा स्पेशल सप्लायर का क्या मतलब? हमने कहा तुम बने हो स्पेशल सप्लायर, इसलिए तुम्हें 24 में रजिस्ट्रेशन के लिए तुम लायबल हो और हम तुम्हें लिमिट्स नहीं देंगे। और अगर हमारा मन करा तो हम तुम्हें 23(2 में टर्नओवर बेस जैसे एग्जेम्पशन मिलती थी ना, जो 22 वालों को दी गई थी, मन करा तो हम यहां से तुम्हें दे देंगे एग्जेम्पशन।
लेकिन अभी तो मान के क्या चलो, तुम्हें रजिस्ट्रेशन कराना है। क्लियर है? तो ये पांच लोग कौन है, इनके बारे में समझो। पांच लोग कौन है, हालांकि जैसे टाइम आएगा तो मैं आपको पूरा बता दूंगा, ठीक है। फिर भी एक बार थोड़ा सा ओवरव्यू ले लो, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग ले लो। ये नए लोग हैं, जब भी ये व्यक्ति आपके पास आए तो इनका थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है, कि भाई ये 24 में लायबल है, इन पे टर्नओवर की लिमिट चेक नहीं होगी, और अगर होगी तो जो 23(2 ने एग्जेम्पशन दी होगी तो चेक कर लेंगे, ठीक है। तो आप इन तीनों सेक्शंस को कभी भी अकेले अकेले ना पढ़ें। ये तीनों सेक्शन क्या है, मिक्सअप है। क्या है, मिक्सअप है, ठीक है। क्लियर है या नहीं है, बोलो। चलो अब ये पांच लोगों में से पहला आदमी है इंटर स्टेट सप्लायर। क्या है जी? अब इंटर स्टेट सप्लायर की कहानी सुनो। गवर्नमेंट ने कहा कि भाई देखो हमारा व्यू पॉइंट क्या है, हमारा व्यू पॉइंट क्या था GST को लाने का, कि सब पे GST लगे और जिसे बाहर करना है हमने वहां से बाहर कर दिया 22 से। लेकिन अगर तुम दिल्ली में रहकर यूपी में माल बेचते हो, कहां बेचते हो? यूपी में, बेशक चाहे तुम छोटे व्यापारी हो लेकिन तुम पिंजरे से बाहर हो, मतलब कि तुम अपना दायरा छोड़ के जा रहे हो, तो हम तुम्हें रजिस्ट्रेशन के लिए बाध्य करेंगे, हम तुमसे मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन कराएंगे, चाहे तुम 2 लाख रुपए की ही कुछ भी करो। तो ऐसे व्यक्ति को उठाकर किसमें डाल दिया? Inter state supplier. और जब ये इंटर स्टेट सप्लायर हुए तो इसका मतलब इन्होंने गुड्स की भी सप्लाई करी और सर्विस की भी। अब हाहाकार मच गया। क्यों हाहाकार मच गया? एक चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक इंजीनियर, ठीक है, एक व्हाइट वॉश करने वाला, एक सर्विस प्रोवाइडर, उसे तो पता ही नहीं होता गली में घूम घूम के इनकम टैक्स की रिटर्न भर रहा है, उसे तो पता ही नहीं होता कब नोएडा आ गया, कब यूपी आ गया, कब दिल्ली आ गया, कब हरियाणा आ गया। ऐसा थोड़ी हो सकता है। तो जब सर्विस वालों के साथ ये दिक्कत आई कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट जिसकी 5 लाख रुपए की इनकम है पूरे साल में, अब उसके पास कोई रिटर्न भरवाने आ गया यूपी से, हरियाणा से, मना कर दे, तो उसके सामने बड़ी दिक्कत आई। तो इन्होंने कहा देखो यार तुमने जो बनाया है ना ये इलॉजिकल है, ऐसा कोई सर्विस प्रोवाइडर हो ही नहीं सकता जो अपने आसपास सर्विस ना दे। और आजकल तो सारी सीमाएं सटी हुई हैं, दिल्ली, यूपी, हरियाणा। तो दिल्ली का कोई व्यक्ति, अगर कोई व्यक्ति नजफगढ़ में रहता है तो हरियाणा में जा सकता है ना, या कोई व्यक्ति इधर की तरफ रहता है बॉर्डर पे तो जा सकता है वहां पे सर्विस देने। तो तुम ये बांध रहे हो बॉर्डर्स को, ये गलत कर रहे हो। तो पहले तो इन्होंने क्या कहा था कि गुड्स और सर्विस, गुड्स और सर्विस, और सर्विस को तो तुम पकड़ भी नहीं सकते, छूमंतर हो जाती है। चार्टर्ड अकाउंटेंट सर्विस दे के आगे पकड़ लोगे? हाँ, इंटर स्टेट सर्विस दे के आ जाए चार्टर्ड अकाउंटेंट पकड़ लोगे तुम? गुड्स को तो पकड़ भी सकते हो कि बॉर्डर पास नहीं होने देंगे। तो उन्होंने कहा हमारे को लिमिट में मत बांधो, लेकिन जब ये सेक्शन आया तो हर व्यक्ति, चाहे वो गुड्स दे रहा था, चाहे सर्विस दे रहा था, चाहे एक रुपए की दे रहा था, चाहे वो एक रुपए की दे रहा था, तो उसके ऊपर वो SECTION-24 में लायबल था। लेकिन बाद में सर्विस वालों को हटा दिया। सर्विस वालों ने रिक्वेस्ट करी कि भाई कुछ तो दो लिमिट, कुछ तो लिमिट दो, हमने ऐसा क्या गुनाह कर दिया, हमने यही तो गुनाह करा, इंटर स्टेट कर रहे। अगर वो विद इन स्टेट कर रहे होते तो उन्हें कोई दिक्कत थी क्या? विद इन स्टेट में तो वो किसमें बच गए थे, 22 में ही लिमिट मिल रही थी। तो इन्होंने सर्विस वालों ने ये ऑब्जेक्शन करा और क्या कहा, हमें क्या दो, लिमिट्स दो। क्या दो? लिमिट्स दो। कितने लाख तक की? जो तुमने 22 वालों को दी है, जो तुमने 22 वालों को दी है, ये लिमिट्स हमें भी दो। तो बाद में इसमें नोटिफिकेशन लाए और इन्होंने क्या बोला, ऑल सर्विस। क्या बोला जी? ऑल सर्विस अगर आप 20 लाख या 10 लाख तक की देते हो तो तुम्हें रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता नहीं है। और ये नोटिफिकेशन किसमें आई, कौन से सेक्शन में आई?
Twenty three.
23(2 में। किसमें आई? 23(2 में। क्लियर हुई ये वाली बात? तो बोलो, अब अगर कोई व्यक्ति दिल्ली से यूपी गुड्स बेचता है 15 लाख के, रजिस्ट्रेशन कराना है?
काम है sir.
कराना है। कौन से सेक्शन से कराना है? 22, 24?
Twenty four
किससे कराना है?
Twenty four.
24 से, क्योंकि 22 इसके लिए पढ़ेंगे नहीं, क्योंकि 22 से तो बच गया, लेकिन किसमें फंस गया? 24 में। अगर ये गुड्स की जगह क्या दे रहा है? सर्विस, रजिस्ट्रेशन कराना है, कैसे बचा?
तो बच गया।
Section twenty three section two
Services है क्योंकि नोटिफिकेशन से
हाँ, 24 से लायबल था, लेकिन 22 से, 23(2 से बच गया। क्लियर हुआ या नहीं? यहां तक क्लियर है डाउट? बोलो, इंटर स्टेट सर्विस क्लियर है? हाँ, क्लियर हुआ कि ऐसा क्यों हुआ? बोलो, चले आगे। चलो अब आता है अगला। अच्छा, इसका नाम सुना casual tax payer. Casual tax payer, इसके लिए एक सेक्शन पढ़ेंगे 27। क्या पढ़ेंगे? 27। लेकिन कैजुअल टैक्स पेयर पढ़ने से पहले इसका मीनिंग समझ लो। क्या समझ लो इसका मीनिंग?
जो ट्रेड फेयर टाइप के होते हैं।
हाँ वही वही, इसका एग्जैक्ट मीनिंग पढ़ा दूं कैजुअल टैक्स पेयर का।
यस सर, यस सर।
तो सेक्शन 2 निकाल लो, डेफिनेशन। ये एक विशेष प्रकार के प्राणी होते हैं कैजुअल टैक्स पेयर। निकाल लो भैया सेक्शन 2, बोलो सब सेक्शन बोलो कौन सा होना चाहिए।
ट्वेंटी।
सबसेक्शन 20 निकाल लो। अब इन हमने क्या बोला कि जिन पर जाति करी गई तो पहला व्यक्ति कौन निकला? इंटर स्टेट वाला। कौन निकला? पूरी जाति करी गई, लेकिन बाद में थोड़ी सी जाति सर्विस वालों को छोड़ दिया, ठीक है, गुड्स वालों को आज भी नहीं छोड़ा। तो आज भी कई लोग कहते हैं सर मैं अगर एक स्टेट से दूसरी स्टेट माल बेचूंगा रजिस्ट्रेशन कराना है? हाँ कराना है। क्यों कराना है? 20। सर मैं एक स्टेट में हूं दूसरी स्टेट से खरीदूंगा माल, तो कराना है? नहीं कराना यार।
परचेज की
हमने अभी क्या बोला? Inter state supply, inward supply नहीं बोला, आउटवर्ड सप्लाई बोला है।
supply
तो परचेज कर सकते हो, सेल नहीं कर सकते। मेरी बात क्लियर है यहाँ पे? बोलो। अब ऐसे आता है ये कैजुअल टैक्सेबल पर्सन। भाई ये कैजुअल टैक्सेबल पर्सन होता है गरीब इंसान। गरीब इंसान, इसकी बात को समझना, इसकी दर्द को समझना। दिल्ली में लगता है नवंबर के अंदर क्या चीज? Trade fair. अब इसकी कहानी सुनना, साथ में सेक्शन 27 आज ही खत्म करा दूंगा, ठीक है, 24 करते करते 27 आज ही खत्म करा दूंगा। कैजुअल टैक्सेबल पर्सन मींस यहां पे लगा दिल्ली में ट्रेड फेयर। अब यहां पर जब ये ट्रेड फेयर लगता है तो हिंदुस्तान के अंदर कोई भी चीज चाहे जरूरत हो या ना हो, लेकिन ट्रेड फेयर में गए हैं शुभ लगेगा, ट्रेड फेयर से सामान खरीदा जाता है, ठीक है ना। पूरे साल कुछ ना खरीदा हो, दिवाली पे होली पे सामान खरीदा जाता है, करवा चौथ पे साड़ी खरीदना शुभ माना जाता है। इसी तरीके से ट्रेड फेयर से सामान खरीदना भी कई लोग मानते हैं कि जब आए हैं तो लेके तो जाएंगे। तो इस ट्रेड फेयर के अंदर एक व्यक्ति आता है उत्तराखंड से, एक व्यक्ति आता है नेपाल से, एक व्यक्ति आता है बिहार से। सब लोग आकर अपनी यहाँ पर दुकान लगा लेते हैं ट्रेड फेयर के अंदर। ये दिल्ली का स्टॉल, ये एमपी का स्टॉल, गए हो ना ट्रेड फेयर दिल्ली में, है ना, और सब कुछ ना कुछ खरीद के लाते हैं, ठीक है। दिल्ली में जितना भी यूपी बिहार का होगा वो वहां से जरूर खरीदेगा कि हमारा बिहार के टच की चीज मिल गई, उत्तराखंड के टच की चीज। अब यहां पर इस बात को समझना, अब ये व्यक्ति जो उत्तराखंड का था ये दिल्ली में आया माल बेचने, ये दिल्ली में आया माल बेचने। अब जब ये दिल्ली में माल बेचने आ रहा है, अब हमने इसे दे दे लिमिट्स। क्या दे दे? लिमिट्स। 10 लाख 20 लाख वाली जो लिमिट्स है, अगर हम इसे वो लिमिट्स दे दे तो इसका हिसाब किताब रखना हो जाएगा मुश्किल। क्यों मुश्किल हो जाएगा? क्योंकि यहां पर दिल्ली में जब ये आएगा तो इसे जो टैक्स देगा, एक तो दिल्ली गवर्नमेंट को देगा, है ना जी,
एक उत्तराखंड
नहीं एक देगा सेंट्रल को, किसे देगा? उत्तराखंड को। क्यों देगा? दिल्ली में आया, दिल्ली का इंफ्रास्ट्रक्चर यूज करा, दिल्ली के लोगों ने खरीदा, इन जनरल वो दिल्ली को ही टैक्स देगा। तो इन्होंने कहा भाई हम तो रिलैक्सेशन देंगे नहीं, हम तो क्या कहेंगे कि अगर कोई व्यक्ति आकर हमारे यहाँ माल बेचेगा उसे मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन कराना। क्या कराना है? क्या कराना है जी? मैंडेटरी उसे रजिस्ट्रेशन कराना है। और तुम समझ लो casual taxable person means a person who occasionally, क्या जी भाई बार बार तो तुम आते नहीं, तुम तो ठहरे परदेसी।
ओकेजनली
Who occasionally undertake transaction involving supply of goods और सर्विस, कि जो कभी ओकेजनली हमारे पास आते हो और ट्रांजैक्शंस करते हो in the course of furtherance of business, क्योंकि तुम बिजनेस कर रहे हो, in the course of furtherance of business whether as a principal, whether as a agent और any other capacity in the state और union territory where he has no fix place of business, जहां पर उसका फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं है।
नहीं है।
तो उत्तराखंड वाले की दुकान उत्तराखंड में हो सकती है, लेकिन दिल्ली में तो उसकी दुकान नहीं है। लेकिन अगर किसी की दिल्ली में दुकान है तो वो दिल्ली में कैजुअल नहीं है। तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन के लिए क्या होना चाहिए? फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए, सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस होनी चाहिए, और क्या होना चाहिए? Where there is no fix place of business, तभी हम उसे क्या बोलेंगे? Casual taxable person. तो जो दिल्ली वाला व्यक्ति दिल्ली में ट्रेड फेयर लगाएगा, जो दिल्ली वाला व्यक्ति दिल्ली में ट्रेड फेयर लगाएगा, क्या वो सीटीपी होगा? क्या वो सीटीपी होगा? क्योंकि उसका दिल्ली में है। लेकिन उत्तराखंड वाला सीटीपी होगा? तो दिल्ली वाले के तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कोई दूसरा व्यक्ति आता है तो उसके लिए दिक्कत आएगी। क्लियर हुआ कैजुअल टैक्सेबल पर्सन का मीनिंग? हाँ जी, कोई डाउट है यहां तक? तो क्या इसे मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन कराना है? हाँ हाँ पक्का कराना है, समझ में आया?
पक्का है।
अब यहां पर एक क्वेश्चन मैं देता हूं तुम्हें, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे किसी भी बच्चे ने नहीं दिया। अगर तुम्हें इस क्वेश्चन का आंसर मिले तो मुझे जरूर बताना। तुमने कभी सुना है शुक्र बाजार, मंगल बाजार, मंगलवार बाजार सुना है ना? मन संडे मार्केट, मंडे मार्केट। एक एग्जांपल से बताता हूं। मंगलवार बाजार लगता है हमारे LAXMI NAGAR में, दिल्ली में। तो तुम्हें क्या लगता है जब ये म-, LAXMI NAGAR बाजार दिल्ली में लगता है तो सारे व्यक्ति दिल्ली से ही आते होंगे, बाहर से भी आ जाते हैं आसपास से?
बाहर से भी
एक व्यक्ति आता है नोएडा से, और नोएडा से आता है अपने साथ एक टेम्पू में माल लेकर आता है, बस में माल लेकर आता है, सर पर माल लेकर आता है, और मंगल बाजार LAXMI NAGAR दिल्ली में बेचता है और घर को चला जाता है। हर हफ्ते वो ऐसा करता है। अब बताओ ये जो रामू है, क्या ये कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है या नहीं?
मंगलवार को वो आता है LAXMI NAGAR में, सोमवार को आता है गांधीनगर में, बुधवार को आता है झील
परमानेंट हो गई वो तो।
है।
परमानेंट हो
चलो एक हफ्ते में एक ही बार आता है। अब
तो परमानेंट हो गया।
तब भी परमानेंट ओकेशनली नहीं आता वो,
कैसे
बार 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 बेच
एक शेड्यूल शेड्यूल में आता।
नहीं, यहां पे क्या लिखा हुआ है इसका? तो ओकेजन क्या समझते हो तुम? ओकेजन का मतलब क्या है? साल में एक बार, महीने में एक बार, हफ्ते में एक बार?
हफ्ते में एक बार।
ओकेजन का तो मतलब कुछ है नहीं।
साल में एक दो बार।
नहीं, तुम अपनी डेफिनेशन बना रहे हो।
ओकेशनल मतलब कभी
हाँ भाई, कोई व्यक्ति कहता है मैं ड्रिंक करता हूँ, ओकेजनली करता हूँ, वो बात अलग है कि ओकेजन 365 दिन होता है। जब कोई लड़का रिश्ते के लिए बताता है तो उससे पूछा जाता है तुम ड्रिंक करते हो? हाँ ओकेजनली करते हो। शादी के बाद होता है कि भाई तुम तो डेली करते हो। अब डेली ओकेजन है तो मैं क्या करूँ, <laughs> मैंने तो बोला ही था कि मैं क्या करता हूँ, ओकेजन। बोलो तो ओकेजन का मतलब क्या है यहाँ? तो भाई इस सवाल का जवाब है नहीं। मेरा मानना ऐसा है ये एक सीटीपी है, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है, और इसे एज पर SECTION-24 REGISTRATION कराना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकली कोई कराता नहीं है क्योंकि वो करा नहीं सकता।
प्लेस ऑफ बिजनेस
हाँ, तुम्हें कोई मिले इसका जवाब तो मुझे बता देना। क्लियर हुई मेरी बात है नहीं? ठीक है, क्लियर है?
कर लेना क्लियर हो गया।
नहीं, आप बताओ, आप बताओ क्या ये सीटीपी नहीं है डेफिनेशन से?
सर अगर SECTION-24 से अगर ये सप्लाई कर रहा है ना और दूसरे स्टेट से इंटरस्टेट सप्लाई हो गए
नहीं नहीं, हमेशा ये मत समझो यहां पर ये जो व्यक्ति है नोएडा से माल पहले दिल्ली लाता है, ये नोएडा में बैठे बैठे दिल्ली नहीं बेच रहा। अगर ये नोएडा में बैठे बैठे दिल्ली बेचता तो उसे हम बोलते इंटर स्टेट सप्लाई, जो मैंने तुम्हें पहले बताया था। अब ये क्या करता है, नोएडा से पहले दिल्ली लाता है और दिल्ली में बेचता है, ठीक है, तो ये सीटीपी हुआ।
स्टॉल
लेकिन इसे मेरे हिसाब से रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए, लेकिन ये कराता नहीं है, इन्हें बेचारों को पकड़ के कोई करेगा, करेगा क्या? ठीक है, तो सीटीपी समझ आया या नहीं? तो यहां पर हमने क्या बोला, इंटर स्टेट सप्लाई को मैंडेटरी कराना है, लेकिन बाद में छोड़ दिया। किसकी, किसे छोड़ दिया?
सर्विस
सर्विस प्रोवाइडर को। लेकिन कब तक? 20 लाख तक, 10 और 20 लाख तक। कभी ये नहीं सर्विस प्रोवाइडर 50 लाख की भी सर्विस दे, फिर तो वो किसमें कवर हो जाएगा? 22 में ही आ जाएगा, है या नहीं है? बोलो। फिर सीटीपी को पकड़ा और कहा तुम्हें भी रजिस्ट्रेशन करवाना है, तुम्हें भी रजिस्ट्रेशन करवाना है। क्लियर हुई मेरी बात? हाँ जी। लेकिन एक व्यक्ति था, एक व्यक्ति बड़ा गरीब, बिहार का गरीब व्यक्ति था ये, ये बेचारा पूरे साल मूर्तियां बनाता था, हैंडीक्राफ्ट गुड्स। क्या बनाता था?
हैंडीक्राफ्ट।
हैंडीक्राफ्ट गुड्स बनाता था।
और जब ये हैंडीक्राफ्ट गुड्स बनाता था, सिर्फ एक ही रट लगाता था, दिल्ली में ट्रेड फेयर लगेगा, दिल्ली में ट्रेड फेयर लगेगा, मैं जाऊंगा और हैंडीक्राफ्ट गुड्स बेचूंगा। मूर्तियां बनाता रहता, बनाता रहता, पूरे साल ये करता रहता। जब ये दिल्ली में ट्रेड फेयर लगा और ये आने लगा तो गवर्नमेंट ने इसे पकड़ा और क्या बोला, तुम क्या हो, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, और अगर तुम्हें दिल्ली में ट्रेड फेयर में माल बेचना है तो तुम्हें क्या कराना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन। इसके सारे अरमान टूट गए। इसने कहा अब मैं कैसे मूर्तियां बेचूंगा, मेरी मूर्तियों का क्या होगा, सीए साहब तो मेरे से रजिस्ट्रेशन करने के दस हजार रुपये ले रहे हैं। गवर्नमेंट को इस पर दया आई और गवर्नमेंट ने कहा जाओ हमने तुम्हें माफ किया, वैसे तो तुम सीटीपी हो, वैसे तो तुम सीटीपी हो, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, तुम्हें रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, लेकिन तुम क्या बेच रहे हो,
सी टी पी
Handicap.
हैंडीक्राफ्ट गुड्स बेच रहे हो, तो हमने तुम्हें माफ किया। इसने पूछा कहां से पावर लेकर आए, तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, कहां से लाए, 23(2 से। तो सीटीपी को रजिस्ट्रेशन करना है, लेकिन इसे भी, ये रोता था, ये कहता था मुझे भी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट दे दो, 22 वाली, कौन सी, 22 वाली। तो गवर्नमेंट ने कहा अब तो नहीं दे सकते, लेकिन 23(2 से इसे दे दी गई। तो अगर ये 20 लाख तक या 10 लाख तक क्या बेचता है हैंडीक्राफ्ट गुड्स, सीटीपी होने के बावजूद भी, तो इसे रजिस्ट्रेशन में छूट है। तो हमने क्या पढ़ा, दो विशेष व्यक्ति जिन्हें मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन था, लेकिन थोड़ा सा पुचकार दिया, किसने,
गवर्नमेंट ने।
23(2 ने, 23(2 ने। समझ आई ये वाली कहानी? हाँ, सीटीपी के बारे में एक चीज और बता के सीटीपी का चैप्टर खत्म कर दूं। हाँ, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन का। चलो तो अब मैं एक सेक्शन को और इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, यहां पर वो सेक्शन है 25, क्या है जी, 25, 22 और 24 किस लिए पढ़ा,
Twenty-five.
रजिस्ट्रेशन।
लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन। 23 किस लिए पढ़ा, Exemption not liable for registration.
Exemption.
अब आते हैं कि जब तुम इन तीन सेक्शन को पढ़कर ज्ञानी बन जाओ और ज्ञानी बनकर यह पता लगा लो कि किसे रजिस्ट्रेशन कराना है किसे नहीं, तो फिर तुम मेरे पास आना, हम तुम्हें बताएंगे रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है, कब कराना है। 22 23 24 से पढ़कर तो क्या पता चला था रजिस्ट्रेशन कराना है नहीं कराना।
या नहीं।
जब तुम्हें यह पता लग जाए तुम मेरे पास आना, मैं तुम्हें बताऊंगा कि रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है। तो सेक्शन 25 किसके लिए, प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन। किसके लिए जी, प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन। अब इस सेक्शन 24 को बीच में रोक रहा हूं मैं, प्रोसीजर पे चल रहे हैं, ठीक है। अब आता है हमारा प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन।
तो जो ये प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन है, तो या तो कोई व्यक्ति 22 से लायबल होके आएगा, या कहां से लायबल होके आएगा, और या कहां से लायबल होके आएगा,
ट्वेंटी फोर ट्वेंटी थ्री कुछ निकल के आएगा।
बस कुछ भी यहां से लायबल थोड़ी होके आएगा, वहां से बच के आएगा।
वहाँ से बच के आएगा।
तो लायबल होके आएगा 22 से या 24 से। अब ये समझो, अगर कोई व्यक्ति 22 से लायबल होके आया तो वो कैसे लायबल होके आ रहा है, उसकी टर्नओवर की लिमिट बढ़ रही है। तो इसकी लेट सपोज एक व्यक्ति है मिस्टर रामलाल, एक व्यक्ति है मिस्टर रामलाल, ये अपनी दुकान चला रहा था बढ़िया से, और आज दुकान चलाते चलाते इसे हो गई 14 मार्च, और 14 मार्च को चूंकि ये दिल्ली में है, इसकी टर्नओवर 14 मार्च को हुई 38 लाख रुपए की। क्या इसे रजिस्ट्रेशन कराना है? गुड्स का व्यापारी है, क्या रजिस्ट्रेशन कराना है? नहीं, क्योंकि दिल्ली में लिमिट कितनी है? 40 लाख, 23 2 से यूज करके है जी। तो अब मैं इसकी दुकान पर सामान लेने गया, मैंने कहा रामलाल जी मुझे आपकी दुकान से सामान लेना है। उन्होंने कहा बताओ, मैंने पूरी लिस्ट दे दी, पूरी लिस्ट का इसने टोटल करा, टोटल करा तो मेरा सामान निकला 2,10,000 रुपए का। और इसने अपना अकाउंट्स में देखा, अकाउंटिंग करता था बेचारा, अकाउंट्स में देखा कि 38 लाख की सेल कब तक कर चुका हूं, 14 मार्च तक।
आज तक
तो 2,10,000 रुपए का सामान जैसे ही जैन साहब को दूंगा तो मैं क्या बन जाऊंगा, क्या बन जाऊंगा?
टैक्सेबल पर्सन टैक्सेबल पर्सन
टैक्सेबल पर्सन, क्योंकि मैं क्या हो चुका हूं अब, लायबल। तो इन्होंने कहा जैन साहब सामान दूंगा बाद में। मैंने कहा क्यों? इसने कहा पहले मैं बन चुका हूं टैक्सेबल पर्सन, और अगर मैं टैक्सेबल पर्सन बन गया, अगर मैं टैक्सेबल पर्सन बन गया तो अब मुझे क्या कराना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन। तो पहले तो मैं दुकान बंद करके जा रहा हूं रजिस्ट्रेशन कराने सीए साहब के पास। जब वो रजिस्ट्रेशन होकर आ जाएगा तब मैं तुम्हें बिल दूंगा और तुमसे GST भी लूंगा।
लूँगा।
क्या ऐसे ही सिस्टम होता होगा या उसे कुछ मोहलत दी जाए?
टाइम दिया जाएगा।
उसे क्या दी जाए? कुछ मोहलत दी जाए। तो सेक्शन 25 ने कहा कि जिस दिन भी तुम रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल हो जाओगे तो ईमानदारी से, कि-, कैसे?
ईमानदार
ईमानदारी से 30 दिन के अंदर आ जाना। किसके अंदर आ जाना?
थर्टी डेज
30 दिन के अंदर आ जाना। और अगर आप 30 दिन के अंदर नहीं आए तो तुम पे हम क्राइम का चार्ज लगा देंगे। वो मैं आपको बताऊंगा कि क्या प्रोसीजर होगा। लेकिन अभी आपको क्या समझना है कि जब भी कोई व्यक्ति रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल होता है, चाहे वो 22 से लायबल हो, चाहे वो 24 से लायबल हो, तो जब भी कभी वो रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल होगा, ठीक है, जब भी वो कभी रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल होगा तो कितने दिन के अंदर रजिस्ट्रेशन कराना है? 30 दिन के अंदर। क्लियर हुआ मेरा पॉइंट यहां पर कि उसे रजिस्ट्रेशन कितने दिन के अंदर कराना है? बोलो जी, 30 दिन के अंदर रजिस्ट्रेशन कराना है।
तीस दिन के।
ये बात किसमें लिखी हुई है?
सेक्शन 25 में। किसमें लिखा हुआ है? और अगर तुम सेक्शन 25 में 30 दिन के अंदर रजिस्ट्रेशन नहीं कराओगे तो मैं आपको इसके खतरनाक प्रोविजन बताऊंगा कि अगर 30 दिन के अंदर नहीं कराया तो तुम्हारा बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा।
हो जाएगा।
क्लियर हुई ये वाली बात? हाँ, लेकिन, लेकिन अब जरा समझना, अभी हम किसकी बात कर रहे थे? सीटीपी की। किसकी बात कर रहे थे? और सीटीपी कौन होता था? जो दिल्ली से आता था या उत्तराखंड से? उत्तराखंड से आया और ये आया सीटीपी। कहां पर आया? दिल्ली में ट्रेड फेयर लगाने। और जैसे ये दिल्ली में ट्रेड फेयर लगाने आया उत्तराखंड से, यूके लिख देता हूं, है ना, उत्तराखंड से जब ये ट्रेड फेयर लगाने आया तो केजरीवाल साहब पहुंच गए इसके पास। ट्रेड फेयर लगा रहे हो, ठीक है, तुम्हें रजिस्ट्रेशन कराना है मैंडेटरी। अगर ये व्यक्ति हैंडीक्राफ्ट गुड्स लेकर आता, क्या लेकर आता, तो क्या मैंडेटरी था?
हैंडीक्राफ्ट
नहीं, नहीं था, क्योंकि 23(2 ने माफ कर दिया था। लेकिन ये हैंडीक्राफ्ट गुड्स की जगह दूसरे गुड्स लेकर आया, तो केजरीवाल साहब ने बोला रजिस्ट्रेशन कराना है। उसने कहा हाँ कराएंगे, उसने कहा हाँ कराएंगे। लेकिन 25 ने क्या बोला था, कितने दिन के अंदर कराना है?
थर्टी डे
30 दिन के अंदर। तो उन्होंने कहा केजरीवाल चुप रहे,
इतने दिन बाद
कितने दिन बाद आई हो? 30 दिन बाद। अब इसने ट्रेड फेयर शुरू हुआ 14 नवंबर को। कब हुआ जी?
चौदह नवंबर।
14 नवंबर को। केजरीवाल ने कहा टाइम डाल दिया अपने यहाँ पे कि 30 दिन के बाद चले जाना, ये उत्तराखंड वालों से टैक्स ले लेना। और जैसे ही वो 30 दिन के पास गए, वहां से ट्रेड फेयर उखड़ चुका था और वो वहां पर 10 करोड़ की सेल डालकर कहां पहुंच गए थे?
चौदह
उत्तराखंड। और उन्होंने केजरीवाल से कहा अगर टैक्स लेना है तो आ जाओ हमारे पास। अब क्या केजरीवाल सरकार उत्तराखंड जाएगी सरकार टैक्स लेने? हाँ, अगर उसे बुला दिया केदारनाथ पे, बद्रीनाथ पे, और वहां पे पहाड़ खिसका दिया तो गड़बड़ हो जाएगी। तो केजरीवाल ने कहा ये चीटिंग है, ये चीटिंग है।
चीटिंग
कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, बात सुनो, तुम्हें 30 दिन की मोहलत नहीं दी जाएगी। तुम्हें तो जब भी तुम रजिस्ट्रेशन कराओगे या जब भी तुम हमारे यहाँ पर बिजनेस करोगे किसी भी स्टेट में, तो आने से 5 दिन पहले बताना। क्या बताना? आ, आने से 5 दिन पहले बताना। तो सेक्शन 25 में क्या लिखा गया कि भाई नॉर्मल व्यक्ति कितने दिन के अंदर रजिस्ट्रेशन अप्लाई करेगा? 30 दिन के अंदर। और जो सीटीपी होगा, जो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन होगा, वो करेगा 5 डेज बिफोर। कैसे जी?
Five days
5 डेज बिफोर।
पांच दिन पहले रजिस्ट्रेशन कराना है। अब उन्होंने पांच दिन पहले रजिस्ट्रेशन भी करा लिया। अब जब उन्होंने पांच दिन पहले रजिस्ट्रेशन करा लिया, उसने कहा हो गया खुश, करा लिया रजिस्ट्रेशन, ठीक है। अब मैं नवंबर में पूरे सेल्स करूंगा, और तुम्हें पता होगा GST में कि अगर कोई व्यक्ति एक महीने में सेल करता है उसका टैक्स अगली बीस तारीख को देता है। कब देता है?
बीस तारीख
उसने कहा नवंबर में मैंने सेल करी है और तुम मेरे पास कब आना?
दिसंबर में।
बीस दिसंबर में आना, उससे पहले मत आना। बीस दिसंबर में केजरीवाल साहब गए, वो तो अपनी दुकानदारी उठा के चल दिया। तो उन्होंने कहा ये भी चीटिंग है, खाली रजिस्ट्रेशन कराने से थोड़ी पता चलेगा। तो उस कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को क्या बोला गया कि हम तुम्हारे लिए एक अलग से सेक्शन बनाएंगे और उस सेक्शन का नंबर होगा सेक्शन 27। क्या होगा जी? सेक्शन 27। और सेक्शन 27 सिर्फ और सिर्फ कैजुअल टैक्सेबल पर्सन के लिए और उसके भाई के लिए। मैं उसका भाई भी बताऊंगा कैजुअल टैक्सेबल पर्सन का। और सेक्शन 27 में क्या लिख दिया गया कि जब भी तुम कभी आओगे रजिस्ट्रेशन कराने, उसी टाइम पर रजिस्ट्रेशन कराने कितने दिन पहले आना है? पांच दिन पहले। और उसी टाइम पर तुम हमें यह बताना कि तुम्हारी सेल कितनी होगी, अंदाजे से। कैसे बताना? अंदाजे से सेल बताना कितनी होगी, और उस अंदाजे की सेल पर टैक्स निकालना और वो टैक्स हमें जमा करा देना, तभी तुम्हें सर्टिफिकेट देंगे, और नहीं तो सर्टिफिकेट।
थोड़ा जमा करा दो।
उसने कहा अंदाजा तो क्या होता है, हम तो दो रुपए जमा करा देंगे। उसने कहा अगर हम सेटिस्फाई हुए तो देंगे रजिस्ट्रेशन, नहीं हुए तो नहीं। अब एक व्यक्ति ने जमा करा दिया, उसने सोचा दिल्ली में ट्रेड फेयर लगा और वो बेचारा आया कहां से? सिक्किम से। कहां से आया? सिक्किम से। अब उस टाइम पे चाइना वालों से लड़ाई भी चल रही थी, ठीक है, चाइना वालों से लड़ाई भी चल रही थी। ये एक करोड़ का माल लेकर आया और उसने कहा दिल्ली में जाऊंगा, दिल्ली में माल बेचूंगा, और इसने अट्ठारह लाख रुपए क्या कर दिए, टैक्स भी जमा करा दिए। लेकिन सिक्किम वालों को दिल्ली वालों ने चाइना वाला समझ लिया, चाइना के बराबर में स्टॉल थी और इसका माल बिल्कुल भी नहीं बिका, और इसके तो जमा होगा अट्ठारह लाख रुपए। अब बताओ केजरीवाल सरकार ये वापस करेगी या नहीं करेगी? करेगी। तो क्या बोला गया कि एडवांस में टैक्स जमा करना, और अगर जब तुम जाओगे, जब तुम जाओगे तो जितना टैक्स होगा ले लेंगे, नहीं तो तुम्हें क्या कर देंगे, रिफंड कर देंगे। तो ये सारी कहानी कहां लिखी?
सेक्शन ट्वेंटी सेवन में।
सेक्शन 27, जरा निकाल लो। सर आप तो बीच में 25 पढ़ाते पढ़ाते 27 पे आ गए। मैंने कहा भैया यही तो करामात है, सीटीपी को खत्म कर लेते। क्या कर लेते हैं? सीटीपी को खत्म कर लेते। आ जाओ भैया, Section 27 special provision relating to casual taxable person. और मैंने क्या बोला था, एक इसका भाई, अगर कोई व्यक्ति उत्तराखंड से आएगा तो उसे बोलेंगे सीटीपी, और अगर कोई व्यक्ति चाइना से आएगा, चाइना वाला भी तो आता है ट्रेड फेयर लगाने, तो उसे बोलेंगे नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन। इसे बोलते हैं एनटीआरपी, एनआरटीपी। क्या बोलते हैं?
एनआरटी।
एनआरटीपी। लेकिन इन दोनों में एक अंतर है, नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन, ठीक है। अब कैजुअल टैक्सेबल पर्सन के बारे में मैंने तुम्हें क्या बताया था डेफिनेशन, कि कोई व्यक्ति जिसका दिल्ली में या जहां पर वो रजिस्ट्रेशन कराने जा रहा है वहां पर फिक्स प्लेस ऑफ बिजनेस ना हो, और वो किसके लिए आ रहा हो, फर्दरेंस ऑफ बिजनेस के लिए। किसके लिए आ रहा हो? फर्दरेंस ऑफ बिजनेस के लिए आ रहा हो। और किस चीज की सप्लाई कर रहा हो, गुड्स या सर्विस की, इन चीजों की वो सप्लाई करना चाहिए। लेकिन जब तुम एनआरटीपी की डेफिनेशन पढ़ोगे, जरा पढ़ लो एनआरटीपी की डेफिनेशन, पढ़ोगे क्या एनआरटीपी की डेफिनेशन? आ जाओ, कौन सा सेक्शन है निकालो एनआरटीपी का भाई। अरे सेक्शन 2 तो सबको ही पता है, ठीक है, अंदर वाला बताओ
Seventy seven, two seventy seven.
277। और इन दोनों में अंतर समझना। देखो जो शब्द हम पहली बार यूज कर रहे हैं उनकी डेफिनेशन पढ़ ले रहे हैं कि जिससे बाद में कोई दिक्कत होगी तो पूछ लेंगे। तो इन्होंने क्या बोला, NRTP means any person who occasionally undertake transaction involving supply of goods और सर्विस और बोथ। उसी की तरह लग रहा है, उसी का भाई लग रहा है। वेदर एज ए प्रिंसिपल और agent in any other capacity. लेकिन यहां पर एक चीज मिस है, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन की डेफिनेशन दोबारा खोल के देखो, वहां पर लिखा हुआ है फर्दरेंस ऑफ बिजनेस और यहां पे फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं लिखा। इसका मतलब, इसका मतलब जो भी एनआरटीपी होगा, अगर वो ट्रेड फेयर में आके सिर्फ शोबाजी करता है, कुछ बेचता नहीं है, सिर्फ क्या करता है, शोबाजी कर रहा है कि भाई मैं तो सैंपल लाया हूँ टेस्ला, ठीक है, टेस्ला आ गया ट्रेड फेयर में, टेस्ला सिर्फ क्या कर रहा है, बेचूंगा नहीं यहाँ पर, तुम्हें ललचा रहा हूँ, तुम्हें दिखा रहा हूँ, हाँ एग्जीबिशन दे रहा हूं मैं सिर्फ, ठीक है। तो क्या उसे रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा? हाँ, क्योंकि वो बेच कुछ नहीं रहा है, वो बेच कुछ नहीं रहा है, फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं है, फिर भी उसे मानना। But who has no fix place of business और रेजिडेंस इन इंडिया। तो इन दोनों में ये अंतर है, ठीक है। कैजुअल टैक्सेबल पर्सन तभी बनेगा जब वो फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में हो, और ये फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं भी होगा, ये फर्दरेंस ऑफ बिजनेस नहीं भी होगा तब भी इसे रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। क्लियर है दोनों डेफिनेशन में अंतर? बोलो। हाँ, इतनी बारीकी नहीं पकड़ पाओगे, वो तो मैं तुम्हें पकड़वा रहा हूं तो इसलिए पकड़ पा रहे हो, लिखा है ना सीटीपी की डेफिनेशन में, वहां पर क्या है? फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। और एनआरटीपी का मतलब क्या है कि भाई undertake transaction involving supply of goods और बोथ, चाहे फर्दरेंस ऑफ बिजनेस हो या ना हो। तुम अगर वैसे भी आ गए, शोबाजी में भी आ गए, होता है ना भाई, चाइना से आए ट्रेड फेयर के अंदर, चाइना से आए ट्रेड फेयर के अंदर टेस्ला वगैरह की गाड़ियां लगाई, और जब जा रहे थे उन्होंने सोचा भी ना ढोके कौन लेके जाएगा, बेच दो। तो उनका बेचने का पर्पज नहीं था, लेकिन उन्हें रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। क्लियर है मेरी बात या नहीं? हाँ, यहां तक कोई डाउट है? बोलो। तो अब हम इसके साथ पढ़ेंगे सेक्शन 27। क्या पढ़ेंगे? तो सेक्शन 27 किसके लिए? दो लोगों के लिए, सीटीपी और एनआरटीपी। भैया देखो, इन दोनों के रजिस्ट्रेशन होते हैं 100 में से 2, लेकिन हमें आधा घंटा इस पर लगाना है जिससे कि हम इस चीज को समझ लें। ठीक है, द सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, ठीक है, अब यहां पर यह समझना, अगर कोई व्यक्ति GST में रजिस्ट्रेशन ले लेता है नॉर्मल, तो वो रजिस्ट्रेशन को हमें रिन्यू कराना पड़ता है या नहीं कराना पड़ता? हाँ
देख रहा हूँ।
भैया, रजिस्ट्रेशन को GST में नहीं कराना पड़ता। ये तो एलआईसी की तरह है, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी, ठीक है ना। लेकिन जो ये कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है या जो एनआरटीपी है, जब ये रजिस्ट्रेशन कराने आते हैं तो हम इनसे कहते हैं तुम हो परदेसी, तुम क्या हो? परदेसी। और परदेसी ये बताओ कितने दिनों तक रहोगे? उसने कहा परदेसी हैं, जब तक मन लगेगा तब तक रहेंगे। अब हमें क्या पता। उसने कहा ऐसे फिल्मी बातें मत करो, तुम यहां पर हमें बताओ एप्लीकेशन में कि कितने दिन रहोगे। उसने कहा 2 साल रहेंगे। उन्होंने कहा यह मतलब नहीं होता, तुम सिर्फ परदेसी हो, 3 महीने से ज्यादा नहीं रह सकते। कितने महीने से ज्यादा?
तीन
3 महीने। तो कोई भी सीटीपी जो रजिस्ट्रेशन लेता है वो मैक्सिमम कितने दिन के लिए ले सकता है?
तीन
3 महीने या उससे कम समय, जो भी वो मेंशन करे। तो यहां पर क्या लिखा है? The certificate of registration issued to a CTP और NRTP shall be valid for the period specified in the application और 90 days from the effective date of registration whichever is earlier. कि तुम्हारा रजिस्ट्रेशन कितने दिन तक वैलिड होगा? 90 डेज। मैक्सिमम कितना जी?
नब्बे दिन।
90 दिन तक अब वैलिड होगा, 90 दिन के बाद वैलिड नहीं होगा। क्लियर हुई मेरी बात? बोलो। हाँ जी।
जी।
अब यहां पर एक बात समझ में आई, तुम्हें पता है भाई अब आएगा मई और जून, और मई और जून में दिल्ली में बढ़ती है गर्मी।
दिल्ली में पड़ती है भयंकर गर्मी, ठीक है। लेकिन जो दिल्ली में जैकेट का बिजनेस कर रहे हैं, जो दिल्ली में सॉक्स का बिजनेस कर रहे हैं, जुराबों का, वो क्या करते हैं, मई जून में क्या करते हैं, अपना बोरिया बिस्तर उठाते हैं और वो चलाए जाते हैं हिमाचल पहाड़ों पर। ऐसा क्यों करते हैं ये पहाड़ों पर जाते हैं? पहाड़ों पर ये लोग अपना माल बेचने जाते हैं, वहां पर मेले लगते हैं। क्या लगते हैं? पंद्रह पंद्रह दिन, बीस बीस दिन के। तो ये पहाड़ी लोगों की क्या आदत होती है, जितने भी पहाड़ के छोटे छोटे गांव होते हैं, ये क्या करते हैं, पूरे साल पहाड़ों पर रहते हैं और साल में एक बार उतर कर आते हैं नीचे मई जून में, और पूरे साल की खरीदारी करके फिर दोबारा से कहाँ चढ़ जाते हैं, पहाड़ पर। तो दिल्ली वाला व्यक्ति अगर शिमला में जाकर, हिमाचल में जाकर कुछ बेच रहा है, तो वो शिमला में जाकर कैसे रजिस्ट्रेशन कराता है अपना, कैसे? सीटीपी। अब ये व्यक्ति मेले में गया और वहां पर जाकर अपने आप को रजिस्ट्रेशन करा लिया सीटीपी से। तो इन्होंने कहा कितने दिनों तक रहोगे? तो गर्मी शुरू हुई एक अप्रैल से। कब से शुरू हुई? एक अप्रैल से, एक अप्रैल 2021। तो इसे रजिस्ट्रेशन कितने दिन के लिए मिलेगा ना, अप्रैल मई जून।
एक महीने के लिए।
ज्यादा कैलकुलेशन नहीं करते तो हमने क्या बोला, 30 जून तक। कब जी?
तीस
30 जून तक। 30 जून तक ये गया और ये अपना माल बेचने लगा। लेकिन जैसे ही 28 जून और 29 जून हुई तो इसकी दुकान पर एक गाना बजने लगा कि हम तो ठहरे परदेसी, क्योंकि अब हमारे क्या दिन होने, 90 दिन पूरे होने वाले, अब हम जाने वाले। लेकिन इसकी दुकान पर माल था बहुत सारा और दुकानदारी भी हो रही थी, लेकिन गाना वही बजता था। GST ऑफिसर आके गाना बजाता था, तुम तो ठहरे परदेसी। अब बताओ क्या ये आगे रह सकता है क्या यहाँ पर? हाँ,
रिन्यूअल कराएगा, रिन्यूअल कराएगा।
तो इन्होंने कहा कि तुम्हें अगर दोबारा रहना है तो तुम अपने रजिस्ट्रेशन को क्या करा सकते हो, रिन्यूअल। क्या करा सकते हो? रिन्यूअल। तो provided that the proper officer may on the sufficient cause being shown by the said taxable person extend the said period of 90 days, further period not exceeding 90 days. तो एक सीटीपी कितने दिन तक रैन बसेरे में रह सकता है?
नाइनटी नाइनटी
90 प्लस में 90।
One sixty
तो भैया यहाँ पे अब दोबारा गाना बजेगा कब तक? 30 सितंबर तक, जुलाई अगस्त सितंबर, फिर दोबारा गाना बजेगा, तुम तो ठहरे परदेसी। और अब की बार तुमने अगर एक्सटेंशन के लिए आए तो तुम्हारी रेडियो फोड़ दी जाएगी। या तो तुम अब क्या ले लो, परमानेंट ले लो। क्या ले लो? परमानेंट ले लो। लेकिन सीटीपी जो बनोगे कितने दिन के लिए? 90 प्लस 90। ये वाली बात क्लियर हो गई या नहीं?
आगे की बात सुनो, आगे की बात सुनो। देखो हमने यहाँ पर एग्जाम्पल से बताया है कि अगर उत्तराखंड से कोई दिल्ली आता है ट्रेड फेयर 14 नवंबर से 28 नवंबर, तो ही applies for registration for 20 days. हो सकता है इसने कितने दिन के लिए कराओ, 20 दिन के लिए। Then his registration will be valid for 20 days not 90 days. तो जितना रजिस्ट्रेशन में डालोगे उतने दिन के लिए ही वैलिड होगा। क्लियर है? अब चाहे वो सीटीपी हो या एनआरटीपी हो, उसे अपना टैक्स एडवांस में डिपॉजिट करना पड़ेगा। किस बेसिस पर करेगा? एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी। किस पे जी? ठीक है। और अगर जब ये एक्सटेंशन लेने जाएगा, 90 दिन के बाद जा रहा था ना एक्सटेंशन लेने कि मैं तो और सेल करूंगा, तो जब वो एक्सटेंशन डिपार्टमेंट देगा तो तब दोबारा भी एडवांस में टैक्स जमा करा सकते हैं। क्लियर है? किस बेसिस पर? एस्टिमेशन बेसिस पे। किस बेसिस पर? एस्टिमेशन बेसिस पे। और जब ये सब कुछ छोड़ छाड़ कर जाएगा, ये वाला जो एडवांस में टैक्स होगा, ठीक है, उसके कैश लेजर में होगा, और जो भी ये लाइबिलिटी जमा करेगा वहां से ले लेंगे, और जो अनयूटिलाइज होगा, जो क्या होगा जी, वो उसे हम रिफंड कर देंगे सेक्शन 54 से। तो सेक्शन 54 किस चीज का? रिफंड का। क्या है जी? रिफंड का। तो बताओ सीटीपी और एनआरटीपी की सारी कहानी समझ आई या नहीं? हाँ। अब यहां पर यह समझने के बाद अब आप इसके रूल्स पढ़ सकते हो। क्या पढ़ सकते हो? जब आप सेक्शन को पढ़ लेते हो तब आपको थोड़ी अंडरस्टैंडिंग पता लग जाती है, फिर रूल पढ़ने में दिक्कत नहीं आती। तो कहो तो मैं तुम्हें रूल भी पढ़ा दूं आज, इसके रूल पढ़ा दूं। हालांकि जितनी कहानी मैंने तुम्हें बताई है, जितनी कहानी मैंने तुम्हें बताई है वो रूल में कवर हो गई है, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें रीड ओनली रूल पढ़ा देता हूं। बताओ सीटीपी और एनआरटीपी के लिए कौन से रूल पढ़ने हैं? मैंने चार्ट में बताया है तुम्हें। बोलो कौन सा रूल पढ़ना है?
थर्टीन फिफ्टीन
भैया गलत, दोबारा से बताओ। रूल नंबर 15 होगा मेरे हिसाब से। रूल नंबर 15 क्या जी? एक तो रूल नंबर 15 होगा और एक कौन सा होगा? रूल नंबर 13, 13 एंड 15।
सर यही बोला था।
अच्छा मुझे कुछ और सुना, चलो। Grant of registration to NRTP. लेकिन रूल वैसे तो हमें सिस्टमेटिक पढ़ने चाहिए थे 8 9 10 11 12, लेकिन हम सीटीपी पढ़ रहे हैं तो तुम्हें समझ आ जाएगा, थोड़ी सी चीजें नहीं समझ आएगी तो वो बता दूंगा। कहता है grant of registration to non resident taxable person. एक मिनट रुको भाई, इसके अलावा मैं आपको बता दूं, इसमें एक चीज ध्यान रखिएगा, मैं यहाँ पर आपको नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन का बता रहा हूँ। सीटीपी के लिए जो प्रोविजन होगा वो जैसे नॉर्मल वालों व्यक्ति का होता है वही होगा, सिर्फ फर्क क्या आएगा, टैक्स की पेमेंट का। किसका फर्क आएगा? टैक्स की पेमेंट का। तो इसलिए यहाँ पर इन्होंने heading non resident taxable person दी है, ठीक है, इसके लिए नहीं दी। लेकिन अगर आप रूल नंबर 15 की बात करोगे, रूल नंबर 15 की, तो यहाँ पर किसकी बात करता है? एक्सटेंशन की। किसकी बात करता है? और यहाँ पे एक्सटेंशन में दोनों के लिए, किसके लिए है जी? दोनों के लिए, ठीक है, सीटीपी के लिए भी और एनआरटीपी के लिए। तो सर एप्लीकेशन दोनों के लिए अलग-अलग है क्या? हाँ जी, एप्लीकेशन दोनों के लिए अलग-अलग है। इसकी तो जो ये रूल नंबर 13 में लिखा है ये किसके लिए? एनआरटीपी के लिए। और जो नॉर्मल है, जो क्या है, नॉर्मल कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है, वहां नॉर्मल होगा, बस वो वहां पर क्या टिक करेगा? सीटीपी। क्या करेगा? जब हम प्रैक्टिकल करेंगे तो हम उसमें आपको बताएंगे और कैसे टैक्स जमा होता है वो भी आपको बताएंगे। तो उसके लिए जो हमारे रूल रहेंगे ना, जो रूल नंबर 8 और 9 है, 8 9 10 वही रहेगा, इसके लिए अलग से रूल नहीं है। क्लियर हुई मेरी बात? और ये नॉन रेजिडेंट का मैं आपको नहीं पढ़ के बता रहा, क्योंकि अगर आप इसे पढ़ोगे तो आप देखोगे कि बिल्कुल सिंपल है जो मैंने बताया है, और इस तरह के रजिस्ट्रेशन आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में कम आते हैं। पढ़ना है तो पढ़ लो। A non resident taxable person shall electronic submit an application for registration duly signed और verified this at least 5 days. क्या बोला इन्होंने? अब देखो ये जो रूल बना ये क्या एक्ट से मिलता जुलता बना ना, एक्ट को ओवर रूल तो नहीं करा ना? क्लियर है मेरी चीज यहाँ पर? हाँ, तो एक बार सेक्शन 25 पढ़ लें, फिर उसके बाद ये रूल्स पर आएंगे। लेकिन मैंने तुम्हें आइडिया बता दिया कि आइडिया कैसे। अगर जैसे रूल नंबर 15 पढ़ोगे तो इसमें भी लिखा हुआ है where a registered casual taxable person और NRTP intend to extend the period. अगर वो क्या कराना चाहता है, अपना एक्सटेंड पीरियड कराना चाहता है, वो एप्लीकेशन देगा आर ई जी जीरो वन में, ठीक है ना, the application on payment of amount specified. साथ में उसे क्या करना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है, जो हमारे सेक्शन 27 में लिखा हुआ है। क्लियर हुई ये कहानी या नहीं? बोलो, यहां तक कोई डाउट है? सीटीपी एनआरटीपी क्लियर है? रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस जब सारा पढ़ेंगे तब बता देंगे, ठीक है। अब हमने यहां पर देखा एक व्यक्ति जब रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल होता है या तो 22 से होता है या 24 से, चाहे वो 22 से लायबल हो या 24 से, जाएगा किसमें?
ट्वेंटी फोर।
25 में।
रजिस्ट्रेशन के लिए। और रजिस्ट्रेशन कितने दिन के अंदर कराएगा? 30 दिन के अंदर। लेकिन कैजुअल वाले केस में, कैजुअल और एनआरटी में 5 दिन पहले, और टैक्स भी एडवांस जमा करेगा। ये बात सेक्शन 27 ने लिखकर दी। और अगर उसे अपना पीरियड को एक्सटेंशन कराना होगा तो रूल 15 में दोबारा एक्सटेंशन की एप्लीकेशन डालेगा, दोबारा टैक्स जमा करेगा। क्लियर हो गई यहाँ पे कहानी? अब मैं तुम्हें दो रजिस्ट्रेशन और बताता हूँ, तरीके होते हैं दो और रजिस्ट्रेशन के, फिर उसके बाद 24 को फिनिश करेंगे, ठीक है। दो रजिस्ट्रेशन के तरीके और बताता हूँ। सर दो रजिस्ट्रेशन के तरीके कौन से हैं? आ जाओ मेरे साथ, लिख लो। दो रजिस्ट्रेशन के तरीके और हैं, एक है 25(3 और दूसरा है 25(8। क्या बता रहा हूं मैं आपको? दो, 25(3 और 25(8। सर अभी तो आपने हमें बताया था कि भैया रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर दिया हुआ है 25 में, मैंने कहा नाम पर मत जाना, तुम ये दो तरीके और लिख लेना। एक तो क्या बताया 25 सबसेक्शन 3 और एक क्या बताया मैंने 25 सबसेक्शन 8। सर पहले सेक्शन 24 ही करा दो कंप्लीट, चलो देख लेते हैं, दोनों में से जो मन करता है करना तो है ही। तो अब आप यहां पर समझ में आया, अब तुम्हें क्या ये तीसरा व्यक्ति भी पता लग गया एनआरटीपी? हाँ, तो हमने क्या बोला था कि सेक्शन 24 में, सेक्शन 24 में कुछ लोगों को मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन कराना है। 5 तरह के सप्लायर थे, कौन से जी? स्पेशल सप्लायर बोला था हमने इसे, क्या बोला था? स्पेशल कौन? इंटर स्टेट कर रहे हो तो स्पेशल, कोई लिमिट नहीं देंगे, लेकिन सर्विस वालों को दे दी थी। कितने तक की? 20 तक, 10 और 20, ठीक है। सीटीपी को कोई लिमिट नहीं देंगे, लेकिन दे दी थी किसे? हैंडीक्राफ्ट वाले को, 10 और 20। क्लियर है? तीसरा क्या है? एनआरटीपी, इसे कोई रिलैक्सेशन नहीं दी, ठीक है। एक चौथा होता है विशेष प्रकार का सप्लायर, इसे बोलते हैं OIDAR। क्या बोलते हैं जी?
O I D A R.
जब तुम बहुत बड़े हो जाओगे, जब बड़ी बड़ी बातें करने लगोगे GST में, तब ये तुम्हें समझ आएगा। इसे बोला जाता है online information database access retrieval service. Sir ये क्या हुआ भैया? जब कोई व्यक्ति फॉरेन में बैठकर इंडिया में सर्विस देता है, क्या जी? फॉरेन में बैठकर इंडिया में सर्विस देता है सिर्फ डेटाबेस एक्सेस की, वो इस तरह का प्राणी होता है। इसके लिए अलग ही चैप्टर है, ठीक है। बाद में कभी टाइम मिला तो बता देंगे, नहीं तो इस कोर्स में इसका कोई जिक्र नहीं होगा। बस इसका सिर्फ इतना ही जिक्र है कि अगर ये विशेष प्रकार का प्राणी OIDAR है तो इसे मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा।
कोड एटी वगैरह
ठीक है, हाँ कह सकते हो, ठीक है, गोडैडी वगैरह आप कह सकते हो कि वो ओ I D R की सर्विस देते हैं, तो उन्हें यहाँ पे रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। किसी एक स्पेशल पर्सन को देते हैं, ठीक है ना, उस व्यक्ति के केस में इन्हें रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। इसका एक अलग से चैप्टर है, अगर समय मिला तो करा दूंगा, लेकिन बहुत आगे जाके, ठीक है, अभी नहीं। क्लियर है? एक है पांचवा व्यक्ति एजेंट, क्या है जी? एजेंट। अब इस बात को समझना, यहां पर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, यहां पर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। अगर कोई व्यक्ति एजेंट है, क्या है जी?
एजेंट
एजेंट। अब एजेंट कैसे? कोई सप्लायर है, उसका कोई एजेंट है। अब अगर वो एजेंट बनकर कमीशन लेता है, क्या लेता है जी? एजेंट बनकर कमीशन लेता है, तो उसे भी मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन कराना है। अब यहाँ पर कई लोगों के मन में शंका आती है कि सर हमारे पी एंड एल अकाउंट में, हमारे 26 एस में हमें कहीं से 10,000 कमीशन आ गया, हमें कहीं से 20,000 कमीशन आ गया, तो क्या हमें रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा? भैया हाँ बिल्कुल लेना पड़ेगा, हाँ बिल्कुल लेना पड़ेगा, क्योंकि आप कैसे लायबल हो? एज ए एजेंट, ठीक है। तो SECTION-24 में ये एक तकलीफ वाली बात है कि अगर कोई व्यक्ति एज ए एजेंट है, ठीक है, जिसका प्रिंसिपल टैक्स पेयर है, तो उस व्यक्ति को यहाँ रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर भी इसमें बड़ी कंफ्यूजन है कि 5,000 10,000 पे ले या ना ले। तो हम तो सेफर साइड लोगों को ये कहते हैं कि भैया ले लो तो ज्यादा बेटर है, नहीं तो कमीशन की इनकम अपनी बुक्स में बुक ना करो, अननेसेसरी तुम्हें टैक्सेबल पर्सन बना दिया जाए, क्योंकि यहां पर इस एजेंट में कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है, ठीक है। जैसे जैसे कोर्स आगे चलेंगे तो हो सकता है फ्यूचर में मैं तुम्हें इसकी क्लैरिफिकेशन दे दूं। अभी तो आपको क्या मान के चलना है, एजेंट को रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। सर एक होते हैं एल आई सी एजेंट, क्या उन्हें भी लेना पड़ता है? क्या उन्हें भी लेना पड़ता है? ऐसा क्यों? यहां पे एजेंट को लेना है, एल आई सी वाले एजेंट को नहीं लेना। तो भैया जब आप पूरे कोर्स को पढ़ लोगे तो मैंने क्या बताया, जो एल आई सी एजेंट वाला केस है उसके अंदर आरसीएम है। क्या है जी? आरसीएम का मतलब क्या है? सप्लायर कौन हो गया सर्विस का? एजेंट। सप्लायर कौन हो गया? एजेंट ही तो है। रिसीवर कौन है सर्विस का? एलआईसी। तो गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि एजेंट को मत पकड़ो, किसे पकड़ लो? रिसिपिएंट को पकड़ लो। किसे पकड़ लो? और जब रिसिपिएंट को पकड़ लेंगे उसके लिए, टैक्स के लिए, तो वहां पर इन्हें छूट मिली हुई है, ठीक है, एलआईसी एजेंट को। लेकिन अगर मैं जनरल विनिंग पे जाऊं, अगर कोई और व्यक्ति कमीशन की इनकम कमाता है तो उसे यहां पे रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। बाद में इस वाले टॉपिक को थोड़ा सा और एक्सप्लोर हम करेंगे, क्लियर है? लेकिन अभी टाइमिंग के लिए क्या समझोगे?
एजेंट को रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है, ठीक है, क्लियर है यहां तक? तो ये पांच लोग कौन हो गए? स्पेशल सप्लायर। क्या हो गए?
स्पेशल
तो इन्हें मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन है और अगर हमें इन्हें रिलैक्सेशन देना है तो हम यहां दे देंगे। क्लियर हुई मेरी बात? चलो अब मुझे बताना, अब मैं तुम्हें फंसा रहा हूं, संभल के रहना मेरे से। एक व्यक्ति बिहार का है, हैंडीक्राफ्ट गुड्स बेचता है। क्या जी? हैंडीक्राफ्ट गुड्स बेचता है, बिहार में बैठे बैठे ही बेचता है, लेकिन बिहार से किसे बेचता है? दिल्ली वालों को या यूपी वालों को। टर्नओवर है इसकी, टर्नओवर है इसकी अट्ठारह लाख। रजिस्ट्रेशन कराना है या नहीं?
कराना है।
गुड्स का कराना पड़ेगा जी।
गुड्स का कराना है। अगर वो बिहार वाला दिल्ली में आके ट्रेड फेयर में माल बेच रहा था सीटीपी रजिस्ट्रेशन करा के, तो अब उसे रिलैक्सेशन थी
दस बीस की।
दस और बीस की थी नहीं, तो क्या इसे नहीं होनी चाहिए?
इंटरेस्टेड सप्लाई होगी ना, रेट होगी ना।
हाँ, तो भैया अभी जब मैं ये करा रहा हूं तो इसमें एक बात और नोट कर लेना, इंटर स्टेट में मैंने अभी तक तुम्हें क्या बताया था कि सर्विस वालों को रिलैक्सेशन है। एक दूसरी रिलैक्सेशन और पढ़ लेना कि अगर ये हैंडीक्राफ्ट गुड्स भी बेचते हैं, क्या बेचते हैं जी? हैंडीक्राफ्ट गुड्स भी बेचते हैं इंटर स्टेट में जाके, तो भी इन्हें रिलैक्सेशन है। ठीक है, क्लियर हुई? है, मेरे से यहां से छूट गया था तो मैंने आपको यहां पे कवर अप करा दिया। तो इंटर स्टेट सप्लायर में दो बार नोटिफिकेशन आई, एक बार किसके लिए? सर्विस के लिए, और एक बार हैंडीक्राफ्ट्स के लिए। सीटीपी में कितनी बार आई? एक बार। किसके लिए? सिर्फ हैंडीक्राफ्ट्स के लिए, ठीक है। और ये लिमिट कितनी? दस और बीस। चाहे बेशक लिमिट चालीस हो जाए, लेकिन यहां पर इनकी रिलैक्सेशन कितने तक है? सिर्फ दस और बीस तक। क्लियर है या नहीं? बोलो, ये पांचों क्लियर है या नहीं? बोलो, आगे चलें, बोलो। अब उसके बाद मैं तुम्हें, ठीक है, पांच आदमियों के नाम और बता रहा हूं। बेचारे जो सप्लायर नहीं है, बेचारे जो, लेकिन इन्हें क्या है? मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन कराना है। इन्हें क्या कराना है? Mandatory registration. अब कौन बेचारा मर गया, मैं बताता हूं। मेरी है private limited company fintech solution, और मैंने क्या करा, वकील साहब से सर्विस ले ली। मेरी टर्नओवर है 18 लाख। कितनी जी? क्या मेरे ऊपर GST लगता है? प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, नहीं लगता। SECTION-22 लगता है क्या? नहीं लगता। 24 में मैं मैंडेटरी हूं क्या? नहीं। लेकिन वकील साहब ने, एक बच्चे ने फीस नहीं दी, हमने उस पर केस कर दिया, ठीक है। अब 5000 रुपये फीस दे दी हमने वकील साहब को, और वकील साहब की सर्विस पर क्या था? आरसीएम। अब आरसीएम वर्ड को समझ चुके हो या नहीं?
रिवर्स चार्ज।
रिवर्स चार्ज था। तो रिवर्स चार्ज में लायबल कौन होता है? रिसिपिएंट। अब प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को रजिस्ट्रेशन कराना है या नहीं?
कराना पड़ेगा, जमा नहीं कराना टैक्स।
क्यों? जमा कराने के लिए। सप्लायर नहीं है, I am not a supplier, ठीक है ना। ये कह रहा है चीख चीख के I am not a supplier but I am a taxable person, क्योंकि SECTION-24 में लायबल है। तो ये बेचारा क्यों मर गया? ये सप्लायर नहीं था, ये एज ए रिसिपिएंट था। ये क्या था? एज ए रिसिपिएंट। तो एज ए रिसिपिएंट भी आपको GST में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा और ये मैंडेटरी है। क्या ये? तो भाई अगर किसी का पी एंड एल देखो तो पहले तो देखना 22 से लायबल तो नहीं हो, फिर 24 से कि सप्लायर तो नहीं हो स्पेशल वाले, फिर देखना रिसिपिएंट तो नहीं हो, मतलब अदर देन सप्लायर, मतलब अदर देन सप्लायर। तो एक रजिस्ट्रेशन होगा या नहीं होगा, इसके लिए बड़ी कसमकस है, ठीक है। क्लियर है मेरी बात? एक होता है भाई व्यक्ति टीडीएस वाला, इसके लिए थोड़े से टाइम के लिए इसे डेफर कर लो, बस मैं बताकर छोड़ दे रहा हूं सेक्शन 51। आगे चलकर हम तुम्हें सेक्शन 51 पढ़ाएंगे, तो वहां पर गवर्नमेंट ने क्या बोला हुआ है कि अगर कपिल जैन कुछ स्पेसिफाइड पर्सन्स को 2.5 लाख रुपए से ऊपर की कोई भी गुड्स या सर्विस देगा कुछ डिपार्टमेंट्स को, तो वो लोग कपिल जैन का टीडीएस काटेंगे। क्या काटेंगे? और टीडीएस अंडर GST कैसे काटेंगे? टीडीएस अंडर GST. तो उस टीडीएस को काटने के लिए उन्हें क्या कराना पड़ेगा? रजिस्ट्रेशन। उस टीडीएस को काटने के लिए रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। तो इसलिए वैसा व्यक्ति लायबल होगा रजिस्ट्रेशन के लिए कौन से सेक्शन में? 24 में। तो अगला व्यक्ति लिखो कौन? ये है टीडीएस। तो ये क्यों काट रहा है टीडीएस? क्योंकि सेक्शन 51 में लिखा है। रजिस्ट्रेशन क्यों करा रहा है? क्योंकि इसने कपिल जैन से कोई भी गुड्स या सर्विस ली है, इस वजह से ये रजिस्ट्रेशन करा रहा है। ये सप्लायर ऑफ सर्विस नहीं है, ये सप्लायर ऑफ गुड्स नहीं है, ये तो क्या है? रिसिपिएंट है। ये तो क्या है? और रिसिपिएंट होने की वजह से इस पे कौन सा प्रोविजन एप्लीकेबल है? सेक्शन 51 का टीडीएस, इसलिए इसे रजिस्ट्रेशन कराना है। क्लियर हुई मेरी बात? ऐसे ही एक तीसरा व्यक्ति है ईसीओ। क्या है जी?
कौन सा ईसीओ? वो वाला ईसीओ नहीं, दूसरा ईसीओ बता रहा हूं, इसे बता रहा हूं मैं फ्लिपकार्ट। क्या बता रहा हूं? फ्लिपकार्ट। आगे चल के हम तुम्हें कहानी बताएंगे सेक्शन 52 की। किसकी? सेक्शन 52 में लिखा हुआ है कि अगर कोई भी व्यक्ति, कपिल जैन अगर फ्लिपकार्ट के थ्रू, अगर अम्मा जान के थ्रू, ठीक है ना, पता है ना फ्लिपकार्ट और अम्मा जान, अम्मा जान, अच्छा अमेजन है, मुझे अम्मा जान लगता है, ठीक है, तो फ्लिपकार्ट के थ्रू या अमेजन के थ्रू कुछ भी माल बेचते हैं तो वो लोगों को टीसीएस काटना होता है।
अमेजन।
क्या काटना होता है? टीसीएस। तो वो सर्विस नहीं दे रहे, वो सर्विस नहीं दे रहे, ठीक है ना। वो क्या कर रहे हैं यहां पर कि कपिल जैन को रजिस्टर्ड करा हुआ है अपने ऊपर, कपिल जैन को अपने ऊपर रजिस्टर्ड करा हुआ है और उन पर टीसीएस का प्रोविजन लग रहे हैं, तो उन्हें एक सेपरेट रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। क्या कराना पड़ेगा उन्हें? एक सेपरेट रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। किस वजह से? टीसीएस काटने के लिए। अब यहां पर इसे नोट करके लिख लो, स्टार डाल के, यहां पे स्टार डाल के लिख लो कि अगर कोई फ्लिपकार्ट कंपनी हुई तो उसे दो रजिस्ट्रेशन कराने। कितने रजिस्ट्रेशन कराने? एक रजिस्ट्रेशन तो कराना है सप्लायर ऑफ सर्विस की कैटेगरी में। किस कैटेगरी में? सप्लायर ऑफ सर्विस, क्योंकि ये भी तो सर्विस दे रही है ना, लिस्टिंग की सर्विस। और इसके लिए इसे कौन सा सेक्शन चेक करना है? सेक्शन 22। कौन सा सेक्शन चेक करना है? लेकिन इसे चूंकि कपिल जैन ने इसे रजिस्टर्ड है इसके पोर्टल पर और कपिल जैन ने इसके थ्रू माल बेचा है, तो इसे क्या काटना है? टीसीएस। कौन से सेक्शन में?
Twenty four
52 में। तो इस वजह से इसे एक दूसरा रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, इसे एक दूसरा रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। वो रजिस्ट्रेशन किसमें होगा? सेक्शन 24। तो एक व्यक्ति को दो रजिस्ट्रेशन, एक व्यक्ति को दो रजिस्ट्रेशन, ठीक है। इसके बारे में जब रूल्स कराऊंगा तो एक डीपली नॉलेज इसमें और दूंगा मैं, ठीक है। क्लियर हुआ या नहीं? बोलो, ये वाला फंडा क्लियर हुआ? आ जाओ। एक तीसरा व्यक्ति होता है, उसे हम बोलते हैं आईएसडी। क्या बोलते हैं? आईएसडी। या आईएसडी से पहले एक और समझ लो, ईसीओ। क्या जी? ईसीओ के सामने लिखा है मैंने डीम्ड सप्लायर। कोई गैस करके बता कौन सा है ये? लिख लो भाई इसके सामने ओला। क्या जी? ओला वाला। तो ये लोग रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं लेकिन ये सप्लायर नहीं है। कौन कौन सा? एक आरसीएम वाला, एक टीडीएस वाला, एक टीसीएस वाला है जी, और एक ओला वाला। क्लियर हुए? हाँ। अब एक कंसेप्ट और डालता हूं आईएसडी का। क्या डालता हूं जी? आईएसडी। अब इसे समझ लो भाई, आईएसडी का क्या कंसेप्ट है।
आईएसडी सुना है तुमने नाम कभी?
Input service
हाँ, एसटीडी, पीसीओ, आईएसडी, वो वाला आईएसडी ये नहीं है, ठीक है, ठीक है।
और बाहर वाली एसिड है।
आईएसडी का कंसेप्ट है इनपुट
service distributor
सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। इसे हम डिटेल में कभी पढ़ेंगे, हमें टाइम मिलेगा। सेक्शन 21 और 22, दो ही सेक्शन है इसके लिए, ठीक है। लेकिन बार-बार नाम आता रहेगा आईएसडी का, और ये नाम आपको परेशान करता रहेगा, इसलिए आईएसडी के बारे में आज ही कुछ सुन लो। आईएसडी क्या होता है? इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। तो इसके नाम से ही पता चलता है कि ये कुछ बांटेगा, लाइन लगा लो, लंगर लगा लो, कुछ ना कुछ बांटेगा। कुछ ना कुछ क्या बांटेगा? इनपुट बांटेगा।
input service
क्या बांटेगा? इनपुट बांटेगा। तो क्या मतलब हुआ? इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। किस चीज का इनपुट बांटेगा? जो सर्विस का होगा। जो किसका होगा? सर्विस का। सर समझ नहीं आया, दोबारा से। लेट सपोज करो एयरटेल कंपनी है, मैं हमेशा एयरटेल कंपनी का एग्जांपल देता हूँ, और ये सारी टर्म्स जो है ना, ये शुरू की क्लासों में बहुत जरूरी है, क्योंकि नहीं तो तुम लास्ट तक में से पूछते रहोगे आईएसडी क्या है, टीडीएस क्या है, टीसीएस क्या है, ठीक है ना। आज पहली क्लास में, दूसरी क्लास में आपको ये क्लियर हो जानी चाहिए, ठीक है, जिससे आपके माइंड में इमेज बनती रहे। अब टीडीएस वालों की इमेज बन गई ना कि कुछ व्यक्ति होते हैं, है ना, टीडीएस वालों की इमेज बनी ना कि कुछ व्यक्ति होते हैं जो किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को सप्लाई करते हैं, तो उन डिपार्टमेंट पे जिम्मेदारी होती है वो टीडीएस काटे। टीसीएस वालों की बन गई ना कि अगर आप फ्लिपकार्ट अमेजन से माल बेचोगे तो वो हमारा टीसीएस काटेंगे। क्लियर बनी इमेज या नहीं बनी? बोलो। चलो अब मैं तुम्हारे को इमेज बना रहा हूं आईएसडी की। किसकी बना रहा हूं?
I S D
आईएसडी। एयरटेल कंपनी है, एयरटेल कंपनी का हेड ऑफिस है लेट सपोज मुंबई में। तो जब एयरटेल कंपनी का हेड ऑफिस मुंबई में है, उसकी ब्रांचेज भी होती होगी दिल्ली में, यूपी, हरियाणा।
सब
अब एयरटेल कंपनी ने, ठीक है ना, सलमान खान से, सलमान खान से टाई अप करा कि तुम आओगे और तुम कहोगे कि एयरटेल कंपनी का नेटवर्क बहुत अच्छा है। तो जब वो ए-, सलमान खान आएगा, एयरटेल कंपनी का नेटवर्क कहेगा बहुत अच्छा है, तो वो टीवी पे जब उसका ऐड देगा तो दिल्ली वाले देखेंगे उस टीवी को या नहीं, यूपी वाले भी देखेंगे और हरियाणा वाले भी देखेंगे। तो सलमान खान इस बात के लेगा 5 करोड़ रुपए। कितने रुपए लेगा? और जब वो 5 करोड़ रुपए लेगा उस पर लगाएगा GST भी, लगाएगा या नहीं, 90 लाख रुपए। वो 5 करोड़ का बिल लगा के देगा या वो कहेगा कि 50 लाख का बिल दिल्ली को, 70 लाख का बिल यूपी को, किसे देगा वो सर्विस?
वो देगा एयरटेल हेड ऑफिस में। किसमें देगा जी? एयरटेल एचओ हेड ऑफिस। और ये हेड ऑफिस कुछ नहीं कर रहा है, ये तो सिर्फ बैठा हुआ है और सारी ब्रांचों को क्या कर रहा है? मैनेज। अब हेड ऑफिस में बिल आ गया पांच करोड़ का और उस पर आईटीसी कितना है? नब्बे लाख रुपए। और हेड ऑफिस की लाइबिलिटी कितनी है? जीरो। क्या है? है या नहीं है? और जब हेड ऑफिस की लाइबिलिटी जीरो है, हेड ऑफिस को तो कोई टैक्स नहीं देना, वहां से कोई बिलिंग नहीं होती, तो जब हेड ऑफिस की लाइबिलिटी जीरो है तो नब्बे लाख रुपए का आईटीसी उस हेड ऑफिस के लिए क्या है? बेकार। क्या है? लेकिन गवर्नमेंट ने कहा बेकार मत करो, तुम अपने आप को रजिस्टर्ड करा लो। किस तरीके से? इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। उसने कहा नहीं कराता, तुम क्या कर लोगे? हमने कहा मत करा, तेरा क्या हो जाएगा नब्बे लाख का नुकसान। उसने कहा करा लेता हूं तो क्या होगा? कह रहे तुम बांट सकते हो। क्या बांटोगे? इनपुट। किसका? सर्विस वाले बिलों का। किसका? तो ये क्या करेगा? अपने आप को रजिस्टर्ड करा लेगा और इस नब्बे लाख को लंगर लगा के बांट देगा। ठीक है, लंगर लगा के नहीं, एज पर सेक्शन बीस और इक्कीस बांटेगा। कैसे बांटेगा? एज पर बीस और इक्कीस बांटेगा। लेकिन उसके लिए उसे पहले क्या कराना पड़ेगा? रजिस्ट्रेशन। तो ये व्यक्ति ना तो सप्लायर है, लेकिन ये रजिस्ट्रेशन करा रहा है रिसिपिएंट की वजह से, सिर्फ किस वजह से? आईएसडी बांटने के लिए। तो बताओ ये वाला क्लियर हुआ या नहीं कि SECTION-24 में पांच व्यक्ति तो कौन है? स्पेशल सप्लायर है जी, और पांच व्यक्ति कौन है? अदर देन सप्लायर। पांच व्यक्ति कौन है? स्पेशल सप्लायर, और पांच व्यक्ति कौन है? Other than supplier. Other than supplier समझे, आरसीएम, टीडीएस, टीसीएस और ओला और आईएसडी। हो गए दस आदमी, याद कर लोगे? एक ग्यारहवां आदमी, गवर्नमेंट ने कहा अगर हमारा मूड खराब हुआ कभी भी किसी व्यक्ति से तो वो हमसे फालतू ना बोले, नहीं तो हम उसे अदर नोटिफाइड पर्सन में डाल देंगे। किसमें डाल देंगे जी? अदर नोटिफाइड पर्सन में डाल देंगे और उसे मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन करा लेंगे। ठीक है जी, एक ओ I D R clear हो गए, क्लियर हो गए। एक व्यक्ति और बच गया भाई, एक व्यक्ति और बता दूं कौन? हाँ जी, यहां तक क्लियर है, ये वाला सेटल्ड है, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर सेटल्ड है। अब एक व्यक्ति की और पहचान करा रहा हूं, उसे ध्यान से समझना, ठीक है। एक व्यक्ति और बता रहा हूं, एक व्यक्ति है कपिल जैन, वो फ्लिपकार्ट के थ्रू, किसके थ्रू? फ्लिपकार्ट के थ्रू माल बेचता है, गुड्स बेचता है। अब बताओ फ्लिपकार्ट को रजिस्ट्रेशन कराना या नहीं कराना है? ठीक है, कब कराना है? जब ये टीसीएस काटेगा। जब ये क्या काटेगा? कौन से सेक्शन में?
Fifty two.
अब कपिल जैन को कराना या नहीं?
कराना तो पड़ेगा, माल बेच रहा तो।
उनको भी कराना कराना पड़ेगा।
कपिल जैन कहता है मैं फ्लिपकार्ट से माल बेचूंगा गुड्स, और सिर्फ दिल्ली से दिल्ली में ही बेचूंगा। कहां से बेचूंगा? दिल्ली टू दिल्ली बेचूंगा, और मेरी टर्नओवर है सिर्फ 10 लाख। बताओ कपिल जैन को कराना है? एज पर SECTION-22 नहीं कराना, एज पर SECTION-22 नहीं कराना।
नहीं
लेकिन गवर्नमेंट ने कहा ओ भाई हमने तो छोटे लोगों को बोला था नहीं कराना, तू तो फ्लिपकार्ट से माल बेच रहा, बड़ा आदमी हो गया, तेरे यहाँ पर तो आदमी आते हैं और पढ़ा लिखा आदमी है तू तो, जब तू ऑनलाइन सारे काम कर रहा है तो रिटर्न भी भर लेगा, चाहे तेरी टर्नओवर 10 लाख है चाहे तेरी टर्नओवर 1 लाख है, तो तुझे भी रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी कराना होगा। तो एक आदमी मैंने क्या छोड़ा था यहां पर, सप्लायर डूइंग ई कॉमर्स। क्या बोला जी? Supplier doing e commerce through the ECO, कि जो व्यक्ति ई कॉमर्स का बिजनेस करेगा, सप्लाई करेगा किससे? ईसीओ से, तो उसे भी रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। क्लियर है? हाँ जी। अब यहां पर ईसीओ में कंफ्यूज मत होना, ओला है और फ्लिपकार्ट है और एक वो व्यक्ति है जो फ्लिपकार्ट से माल बेचता है। यहां तक क्लियर हुआ? अब इसमें एक रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन सुन लो। अब जब ये वाली बात हुई तो हमारे जो नीचे है, ठीक है, पप्पू टी स्टॉल, इसकी टर्नओवर है बेचारे की 5 लाख रुपए। इसने कहा भाई साहब मेरी चाय की दुकान नहीं चलती, मैं इसके पास चाय पीने गया तो मैंने कहा तुम अपने आप को अंकल रजिस्टर्ड करा लो जोमैटो पे, ठीक है। नंदू छोले भटूरे वाला है, उसने अपने आप को किस में रजिस्टर्ड करा रखा है? जोमैटो पे। अब ये जब ये जोमैटो पे रजिस्टर्ड कराता है तो क्या ये बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, बहुत बड़ा होटल चल रहा है इसका, या छोटा सा चल रहा होगा बेचारे का? जोमैटो पे तो छोटे मोटे भी हैं, है या नहीं है? इनकी साल की टर्नओवर होती है 5 लाख 10 लाख। ये गुड्स बेच रहे हैं या सर्विस?
Goods service both.
अबे भैया पहले बात सुन लो, आज बता दे रहा हूं, ठीक है। जो फूड आइटम होती है ये सर्विस होती है, क्या होती है? सर्विस, ये गुड्स नहीं होती, ठीक है। ये बात आगे चल के कभी पढ़ाएंगे शेड्यूल 2 में, कहां पढ़ाएंगे? लेकिन आज के बाद मत बोलना कि हम गुड्स बेचते हैं। क्या बेचते हैं? सर्विस। क्या बेचते हैं? सर्विस। तो ये जोमैटो से माल बेच रहे थे, और जोमैटो क्या है, ईसीओ है या नहीं है?
तो जो अभी हमने पढ़ा लास्ट वाला क्लोज, सप्लायर सप्लाइंग गुड्स और सर्विस थ्रू ईसीओ, क्या इन्हें रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी हो जाएगा या नहीं? बताओ, 5 लाख की सर्विस है, जो गुड्स बेच रहा है उसकी बात अलग है, जो गुड्स बेच रहा है उसकी बात अलग है, क्योंकि गुड्स वाला व्यक्ति तो जब रजिस्टर्ड होगा तो दिल्ली में से भी ऑर्डर आएगा, मुंबई से भी आएगा, लेकिन क्या कोई जोमैटो से ऑर्डर करता होगा कि पंजाब वाला कह दे कि मुझे LAXMI NAGAR की चाय पीनी है? ऐसा तो नहीं। तो यहां पर क्या इंटरप्रिटेशन निकलती है कि जो ये जोमैटो से सर्विस वाले होते हैं ये बहुत छोटे होते हैं, तो क्या इन्हें रिलैक्सेशन मिलनी चाहिए? हाँ मिलनी चाहिए। तो कौन देगा रिलैक्सेशन?
वो
23। तो 23(2 ने इन लोगों को रिलैक्सेशन दी है कि अगर आप ईसीओ के थ्रू सर्विस देते हो, क्या देते हो जी? सिर्फ सर्विस को रिलैक्सेशन है। किसे दी है? सर्विस को रिलैक्सेशन दी है। क्लियर हुआ? तो इस तरीके से मेरे 3 सेक्शन आपके साथ कंप्लीट होते हैं, 22, 23, 24। किसे कराना है किसे नहीं कराना, ये इन 3 सेक्शन को पढ़कर आप बताओगे। अगली क्लास में जब तुम मेरे पास आओगे तो मैं तुम्हें यहां पर कई सारे क्वेश्चन दूंगा, अगर मैंने वो क्वेश्चन बना लिए कि तुम्हें रजिस्ट्रेशन कराना है या नहीं, और अगर कराना है कौन से सेक्शन से, और नहीं कराना तो कौन से सेक्शन से। क्लियर हुआ? तो अब ये 3 सेक्शन पढ़ के बता दोगे? हम्म, इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो बोलो, लेकिन ध्यान से पढ़ना है, 22, 23, 24। तो मैंने यहां पर क्या करा, जब तुम्हें 24 पढ़ाया तो 24 के साथ साथ 23 को भी टच अपॉन करा। ठीक है यार, लॉजिक क्लियर हो रहा है या नहीं, या रट रहे हो सारी चीजें? लॉजिक क्लियर हो रहा है? हाँ चलो, अब अगर तुम मुझे परमिशन दो तो 2 सेक्शन हो रहे, 25(3 और 25(8, वो और करा दो। हम्म, आ जाओ, मेरा आज का कोटा पूरा हो जाएगा 25(3 और 25(8 कराने पे। फिर उसके बाद होमवर्क जो तुम्हारा रहेगा वो तुम्हारा होमवर्क रहेगा रूल 8 से लेकर 26, क्योंकि अगली क्लास में हम सेक्शन 25 को कंप्लीट करेंगे। 27 हमने कर ही लिया, 26 छोटा सा सेक्शन है उसे कंप्लीट करेंगे, और सेक्शन 28, 29, 30 को करके रूल्स करेंगे, जिससे कि हमारा सारा खत्म हो जाए। और रूल्स इसके इंपॉर्टेंट है, बिना रूल्स के आपको चीजें समझ नहीं आएंगी। तो सेक्शन कराऊंगा मैं, रूल्स पढ़ोगे तुम, और अगर पढ़कर आए होंगे तो मैं अच्छे से रूल्स थोड़े बहुत रीड करा दूंगा। ठीक है, चलो अब बात करते हैं 25(3 की। 25(3, हालांकि मैं तुम्हें पढ़ा चुका हूं, फिर भी सिर्फ टच अपॉन कर रहा हूं। एक व्यक्ति ये कहता है ना तो मैं 22 से रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल, ना मैं 24 से लायबल, लेकिन मैं आत्महत्या करना चाहता हूं, मतलब कि मैं GST में रजिस्ट्रेशन कराना चाहता हूं। तो गवर्नमेंट उसे क्या कहेगी?
क्या कहेगी? नहीं नहीं कराने देंगे।
आ जाओ आ जाओ।
उसे कहेगी आओ आ जाओ। अब एक व्यक्ति ने GST में रजिस्ट्रेशन ले लिया, उसकी टर्नओवर थी 8 लाख, और GST में रजिस्ट्रेशन ले लिया और उसके बाद जब उसकी मर्जी होती है तब तो रिटर्न भर देता है, जब मर्जी नहीं होती तब नहीं भरता, जब मन करता है किसी बिल पे GST लगा देता है, किसी पे नहीं लगाता। जब हम उससे पूछते तू ऐसा क्यों करता, कहता मैंने तो अपनी मर्जी से लिया है और अब मैं काम भी अपनी मर्जी से करूंगा। हमने कहा ऐसा नहीं, सेक्शन 25(3 तेरे लिए बनाया गया है। तो क्या बोला सेक्शन 25 ने? A person though not liable to be registered under section 22 और 24 may get himself registered voluntary. कि वो अपने आप को कैसे रजिस्टर करा सकता है? वॉलेंट्री। लेकिन अगर तुम एक बार बंधन में बंध गए, मतलब तुम्हारे घर वालों ने तुम्हें कहा नहीं था कि शादी कर लो, लेकिन तुम तो हुमा हुमा में खुशी खुशी में कर ली शादी तुमने बस अपनी मर्जी से, तो अब तुम्हें सारे नियम निभाने पड़ेंगे, ठीक है, तुम्हें बीवी को घुमाने लेके जाना पड़ेगा। तो and all the provision of this act are applicable to registered person shall apply on, भाई तुम पे वो सारे प्रोविजन एप्लीकेबल होंगे जो बाकियों पे होते हैं।
नहीं है।
और तुम्हें अब हम क्या मान लेंगे? टैक्सेबल पर्सन। याद करो टैक्सेबल पर्सन की definition, a person who is registered और लायबल टू बी, तो तुम उसी श्रेणी में आ गए। क्लियर हुई मेरी बात यहां तक या नहीं? तो 25(3 समझ आया? हाँ जी, ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत है यहां तक नहीं? अब आ जाओ 25(8। अब भाई 25(8, अब ये क्या, ये भी बड़ा बेहतरीन सेक्शन है। ये सेक्शन है उनके लिए, ठीक है, ये सेक्शन है उनके लिए जो करते हैं टैक्स की चोरी। अब मैं तुम्हें एक एग्जांपल देता हूं। अब मान लो लेट सपोज KJ Classes का ही एग्जांपल दे लो। अब क्या हो रहा है, यहाँ पे क्लास चल रही है, क्लास चल रही है, यहाँ पर बच्चे देखे कि यहाँ पर 15 बच्चे बैठे, बाहर फीस भी पूछी कि फीस कितनी है, एक बच्चे की 10,000। तो GST ऑफिसर ने कंप्लेंट कर दी कि भाई 15 बच्चे 10,000 फीस ले रहे हो, 1.5 लाख रुपए तुम्हारी फीस आती है और तुम ऐसे डेली पढ़ाते हो और साल में पता नहीं कितने बैच पढ़ाते हो, तो तुम्हारी टर्नओवर हो गई 25 लाख। क्या हो गई?
ठीक है।
25 लाख। मैंने कहा गुरुजी मेरी टर्नओवर 25 लाख नहीं, मैं तो संडे संडे पढ़ाता हूँ और साल में एक ही बैच पढ़ाता हूँ, तो मेरी तो टर्नओवर कितनी है कुल 1.5 लाख। उसने कहा नहीं मुझे तो डाउट लग रहा है, मुझे तो क्या लग रहा है, डाउट लग रहा है, तो मैं तो तेरा रजिस्ट्रेशन करूंगा। तो इसे बोलते हैं सुओ मोटो। क्या बोलते हैं?
Suo motu registration under section 25 subsection 8। तो जो व्यक्ति ये सोच कर बैठा है कि मुझे तो कोई नहीं पकड़ सकता, मैं तो अपनी मर्जी से जाऊंगा नहीं रजिस्ट्रेशन कराने, और मैं 22 या 24 में लायबल हूं लेकिन मैं जा नहीं रहा, तो गवर्नमेंट कहेगी कोई बात नहीं, हम आएंगे तुम्हारे पास, हम आएंगे तुम्हारे पास। जैसे कई बार तुमने देखा होगा ना, कचौड़ी वाले होते हैं बहुत सारे, चांदनी चौक वगैरह में तुम्हें मिल जाएंगे। तो वहां पर क्या होता है, वो कचौड़ियाँ खाते रहते हैं, बेचते रहते बेचते रहते बेचते रहते, टर्नओवर दिखाते नहीं, गल्ले से पैसा ले जाते रहते ले जाते रहते, और दोनों डालते नहीं, तो GST ऑफिसर कई बार घात लगा के छापा मार देते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति ऐसा है तो वो ये ना समझे कि वो बच जाएगा। तो 25(8 ने क्या बोला, a person liable to registration under this act, अगर कोई व्यक्ति लायबल है रजिस्ट्रेशन के लिए इस एक्ट में, has failed to apply for registration, has failed to apply for registration, और वो रजिस्ट्रेशन नहीं कराता है, the proper officer may, the proper officer may without prejudice to any action which may taken under this act, और कुछ एक्ट में जो एक्शन लिया जाएगा वो तो लिया ही जाएगा, लेकिन हम रजिस्ट्रेशन की पेनल्टी फेनल्टी तो लगाएंगे ही तुम पे, लेकिन उसके साथ साथ हम तुम्हारे को रजिस्ट्रेशन कर देंगे, proceed to register such person in such manner as may be prescribe, तुम्हें पकड़कर उसी टाइम तुम्हारा रजिस्ट्रेशन कर देंगे टेम्परेरी बेसिस पे। किस पे कर देंगे जी? टेम्परेरी बेसिस पे। अब आप यहां पर इस बात से कंफ्यूज हो जाओगे कि सर इस पावर को तो ऑफिसर यूज कर लेगा किसी पे भी। तो जब इस पावर को यूज किया जाएगा तो दो बातें होंगी। क्या दो बातें होंगी? या तो तुम सचमुच लायबल थे या तुम्हारे पर अन्याय हुआ। अगर सचमुच लायबल थे तो तुम चुपचाप अपना रजिस्ट्रेशन करा लेना, और अगर तुम्हारे ऊपर अन्याय हुआ है, अगर तुम्हारे ऊपर अन्याय हुआ है तो तुम क्या कर देना, गवर्नमेंट से अपील। सर ये बात कहां लिखी है? ये बात लिखी है रूल 16 में। कहो तो पढ़ा दूं? चलो मुझे पता है कि तुम कुछ रूल पढ़ोगे नहीं, तो कुछ तो मैं पढ़ाऊंगा, बाकी तुम्हें पढ़ने। आ जाओ रूल 16, सिर्फ तुम्हें पढ़ाने के लिए बता रहा हूं, ये बात मैंने बता दी। Suo motu registration where pursuant to any survey, government को कैसे पता चलेगा? सर्वे से, इंक्वायरी से, इंस्पेक्शन से, सर्च से और एनी अदर प्रोसीडिंग कि हमें पता लगा the proper officer finds that a person liable to registration, कि वो व्यक्ति लायबल है रजिस्ट्रेशन कराने के लिए under this act and fail to apply, और वो क्या है, फेल है, रजिस्ट्रेशन नहीं करा रहा, सच ऑफिसर में registered the said person on temporary basis, वो व्यक्ति उसे क्या कर देगा, टेम्परेरी बेसिस पर रजिस्टर कर देगा और एक इशू कर देगा ऑर्डर 12 में। ठीक है, अब उसे जो रजिस्ट्रेशन मिला shall be effective from date of such order granting, जिस दिन उसे रजिस्ट्रेशन दिया उसी दिन से वो एप्लीकेबल हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया। Every person to whom a temporary registration has been granted, जिस व्यक्ति को वो टेम्परेरी रजिस्ट्रेशन दिया गया under sub rule 1 within a period of 90 days, कितने दिन के अंदर जी, या तो 90 डेज के पास तुम आ जाओ और प्रॉपर रजिस्ट्रेशन करा लो या अपील में चले जाओ। For the date of grant of registration submit an application for registration, कि आप प्रॉपर एप्लीकेशन जमा करा दो जो हम रूल 8 में बात करेंगे। ठीक है, provided that where the said person file appeal, क्या करता है वो कि नहीं भाई साहब मेरे से तो ये रिश्वत मांग रहे थे, मैं तो इस वजह से इन्होंने जबरदस्ती कर दिया, मैंने दी नहीं, मैं तो लाइबल हुई नहीं, मेरी किताबें चेक कर लो। Grant of temporary registration in such case the application for registration shall be submitted within a period of 30 days. तो भैया आपका क्या होगा, 30 दिन के अंदर आप अपील में चले जाओ। क्लियर है, या तो 90 दिन में आ जाओ, नहीं तो 30 दिन के अंदर अपील में चले जाओ from the issuance of order upholding the liability of registration by the appellate authority. Clear हुई यहां पर ये वाली बात या नहीं, बोलो जी। हाँ, तो ये क्लियर हुआ सुओ मोटो रजिस्ट्रेशन, इसमें कोई दिक्कत है? तो अब रजिस्ट्रेशन कितनी तरीके से हो सकता है, 22 में लायबल हो, 24 में लायबल हो, या 25/3 में मर्जी से हो, तो ठीक है अपना वॉलेंट्री करा लेना, ठीक है, या डिपार्टमेंट तुम्हारा पकड़ के वॉलेंट्री कर देगा। ठीक है, बोलो जी, बोलो।
जी।
ठीक है, यहां पर इस बात को समझना, थोड़ा सा इंटरप्रिटेशन और दोबारा क्लियर कर लो। यहाँ पे अपील का टाइम नहीं लिखा हुआ, ठीक है, कि अपील कितने दिन में करनी है। ठीक है, अपील तो मेरे हिसाब से 3 महीने में ही होगी, लेकिन अपील का अगर अब जब अपील में जाएंगे तो दो बातें होगी, या तो गवर्नमेंट कह देगी, अपील वाले कह देंगे नहीं रजिस्ट्रेशन नहीं कराना, तो फिर तो बात ही खत्म, और अगर अपील वाले कह देते नहीं कराना है तो फिर हमें 30 दिन के अंदर कराना पड़ेगा, है ना। यहाँ पे ये 30 दिन का टाइम अपील के लिए नहीं है। देखो ध्यान से पढ़ा मैंने इसे दोबारा, provided that where the said person has filed an appeal against the grant of temporary registration, in such case the application for registration shall be submitted within a period of 30 days from the date of issuance of order upholding the liability to registration by the appellate authority. Order आने के बाद 30 दिन के अंदर, या तो चुपचाप चले जाओ 90 दिन में, अपील में जाओगे जीत गए तो अच्छी बात है, हार गए तो 30 दिन के अंदर करा लेना। क्लियर हो गया वाला रूल? ठीक है, साथ के साथ तुम्हें एक दो रूल और बता देता हूं आज ही। ठीक है, एक रूल और सुन लो, एक रूल है भाई हमारा, रूल नंबर 18, इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लो क्योंकि इसका किसी सेक्शन से कोई मतलब है नहीं, लेकिन ये सेक्शन तुम्हारे को 10-20 हजार की पेनल्टी लगवा सकता है। ठीक है, 20,000 की पेनल्टी लगवा सकता है। इस रूल को लोग बाग इग्नोर करते हैं क्योंकि इसका लिंक किसी सेक्शन से नहीं है। इसे बोला जाता है display of registration certificate and goods and service tax identification number on the name board. कहता है कि जब तुम्हारे को रजिस्ट्रेशन मिल गया, तुम GST में रजिस्टर्ड हो गए, तो अब ये हमें बताना, जैसे होता है ना किसी की शादी हो जाती है, अब किसी लेडीज की शादी हो गई, अब वो शादी होने के बाद भी मांग में सिंदूर ना लगाए तो तो कंफ्यूज कर रहे हैं ना सामने वाले को। अब भाई किसी की मांग में सिंदूर लगा हुआ है तो ये तो क्लियर है ना कि इनकी शादी हो चुकी है, अब इन पे लाइन वाइन नहीं मारने, ठीक है। तो यहां पर इन्होंने क्या कहा, जब तुम्हें GST नंबर मिल जाए, रजिस्ट्रेशन जब तुम्हें मिल जाए, तो उसके बाद तुम क्या करना, तुम क्या करना, अपनी दुकान के बाहर, घर के बाहर डिस्प्ले करना क्या चीज, registration certificate and goods and service tax identification number. एक बच्चा पूछ रहा है सर अगर किसी जेंट्स की शादी हो जाए उसका कैसे पता लगेगा, उसका तो चेहरा ही उतरा होता है, उसे तो किसी पहचान की जरूरत ही नहीं होती, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला कि भाई क्या क्या लगाना है तुम्हें, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और साथ में क्या लगाना है, जीएसटीएन नंबर, जिससे कि जब GST ऑफिसर तुम्हें ढूंढने आए तो वो दूर से ही देख के पता लगा ले कि भाई हाँ ये व्यक्ति यहां पर रजिस्टर्ड है। तो क्या कहता है, every registered person shall display his certificate of registration in a prominent location. अब ये नहीं कि तुमने GST नंबर लगा दिया छत पर, छत पे नहीं लगाना, फ्रंट पे लगाना है, प्रोमिनेंट लोकेशन पे लगाना है कि जिससे दिखता रहे, ठीक है। At his principal place of business and at every additional place of business. Principal place of business पे भी लगाना है और एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस पे भी लगाना है। Every registered person shall display his GSTN number on the name board, कि वो जो नेम बोर्ड पे क्या लगाएगा, GST number, exhibit at the entry of his principal place of business और additional place of business. Principal place of business पे भी लगाएगा और एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस पे भी लगाएगा। क्लियर हुई ये वाली बात या नहीं? हाँ, रूल 18 क्लियर है। हम्म, एक रूल और है जो बहुत ही टेक्निकल है, अगर तुम लोग कहो तो वो भी करा दूं मैं, लेकिन उसे समझने के लिए थोड़ी सी हाई लेवल की नॉलेज चाहिए। रेडी हो तुम?
Yes sir.
देख लो, एक अलग सा रूल है, आ जाओ भैया। देखो अगर मैं आपको आज का कंटेंट बताऊं, आज हमने क्या क्या कर लिया इस रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में, टिक करते रहना। सबसे ऊपर आ जाओ भाई, सबसे ऊपर आ जाओ। क्या क्या रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में हमने टिक कर लिया? SECTION-22 पढ़ लिया हमने, लेकिन SECTION-22 का सबसेक्शन 1 पढ़ा है, सबसेक्शन 2 3 4 आप घर से रीड कर लेना, उसमें कुछ और लोगों को मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन दिया हुआ है, ठीक है ना। मैंडेटरी कैसा दिया हुआ है उस वाले केस में कि अगर किसी व्यक्ति का अमलगमेशन हुआ, दो बिजनेस मर्ज हुए, या जो व्यक्ति वैट से GST में आए थे उनके लिए प्रोविजन थे, ठीक है। एक बार उसे रीड कर लेना, नहीं समझ आएगा तो बता दूंगा। SECTION-23 हमने पढ़ लिया, person not liable for registration, compulsory registration हमने पढ़ लिया, साथ में हमने ये नोटिफिकेशन पढ़ ली, कौन कौन सी नोटिफिकेशन बताई जो 23 में पास हुई, ठीक है जी। प्रोसीजर फॉर रजिस्ट्रेशन पढ़ लिया, विद इन 30 डेज वाली कहानी पढ़ ली, ठीक है जी। कैजुअल टैक्सेबल पर्सन के केस में पढ़ लिया हमने, है जी, बोलो।
जी।
वॉलेंट्री रजिस्ट्रेशन पढ़ लिया हमने, हाँ।
जी। चलिए।
स्यू मोटो रजिस्ट्रेशन पढ़ लिया हमने डिपार्टमेंट से, रूल 16 पढ़ लिया इसका, SECTION-27 पढ़ लिया, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, हाँ जी, इसका रूल पढ़ लिया।
हम्म।
अब हमारा ये कंटेंट रह गया, ठीक है, क्लियर हुई मेरी बात। अब अगर हम रूल की बात करें तो रूल के अंदर अभी हमने कोई ज़्यादा रूल नहीं पढ़े, रूल के अंदर हमने कोई ज़्यादा रूल नहीं पढ़े, हमने सिर्फ क्या करा, डिस्प्ले वाला पढ़ लिया, ठीक है, 16 हमने पढ़ लिया, ठीक है, थोड़ा बहुत हमने ये पढ़ लिया, ठीक है।
तेरह पंद्रह सोलह
अब इसमें एक रूल है, ठीक है, रूल नंबर 12, ये, ये मैं तुम्हें थोड़ा सा बताना चाहता हूँ, लेकिन इसके लिए तुम्हें थोड़ी सी नॉलेज टीडीएस और टीसीएस की होनी चाहिए, तो ये रूल आपको समझ आ जाएगा, नहीं तो नहीं आएगा, ठीक है। अभी हमने क्या समझा है, अभी हम टीसीएस के एंगल से देख रहे हैं, ठीक है। किस टीसीएस किस पे था, फ्लिपकार्ट पे, है ना, हमारे एग्जाम्पल में। आ जाओ रूल नंबर 12 बताता हूँ, क्या बता रहे हैं हम, रूल नंबर 12, क्योंकि जितने रूल यहां पर खत्म हो जाएंगे सही है, बाकी रूल तुम्हें घर से पढ़ने हैं होमवर्क में। ये लास्ट रूल है आज की क्लास का, क्योंकि हमने इसके रजिस्ट्रेशन की चर्चा कर ली, इन्हें रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है कौन से सेक्शन की वजह से, 24, किसकी वजह से, और मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन है, और ये सप्लायर ऑफ सर्विस नहीं है, सप्लायर ऑफ गुड्स नहीं है, इन पे तो टीडीएस और टीसीएस लग रहा है, इस वजह से इनकी बात हो रही है।
ट्वेंटी फोर।
तो मैं तुम्हें एक एग्जांपल देता हूं, हमेशा ध्यान रखना, अगर GST के अंदर कोई व्यक्ति दिल्ली में है कोई व्यक्ति यूपी में है और कोई व्यक्ति हरियाणा में है, तो यहाँ पर एक स्टेट में एक रजिस्ट्रेशन मिलता है, और अगर आप दूसरी स्टेट से काम करोगे तो तुम्हें वहां भी रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। From where he makes a taxable supply. लेकिन, लेकिन टीसीएस के केस में, किस केस में जी? टीसीएस का केस है, इस बात को बड़े ध्यान से समझना। हालांकि जब मैं सेक्शन 51, 52 कराऊंगा तो वहां पर भी एक बार बताता हूं, लेकिन अगर वहां भूल जाऊं तो इसलिए यहां पर बता के चल रहा हूं तुम्हें कि जब ये व्यक्ति फ्लिपकार्ट कंपनी है, अब फ्लिपकार्ट कंपनी का ऑफिस है लेट सपोज बेंगलोर में, लेकिन फ्लिपकार्ट कंपनी से जो माल बेचता है वो कहीं से भी बेच सकता है। तो लेट सपोज मैं रजिस्टर्ड करा दिल्ली से माल बेचने के लिए, एक व्यक्ति ने रजिस्टर्ड करा नागालैंड से, कपिल जैन ने अपने आप को रजिस्टर्ड करा कि नागालैंड से मैं फ्लिपकार्ट के थ्रू माल बेचूंगा, है या नहीं है? जब ये व्यक्ति नागालैंड से माल बेचेगा फ्लिपकार्ट के थ्रू और इसने फ्लिपकार्ट के थ्रू 1 लाख का माल बेचा, तो फ्लिपकार्ट कंपनी जब इसे पैसे देती है तो क्या काटती है? टीसीएस। और टीसीएस काटती है सीजीएसटी और एसजीएसटी काटती है या नहीं? क्योंकि इस व्यक्ति ने नागालैंड से नागालैंड में ही माल बेचा और वो माल किसके थ्रू बेचा? फ्लिपकार्ट से। और जब इसने नागालैंड से नागालैंड में माल बेचा तो इसकी सप्लाई क्या हुई? सीजीएसटी और एसजीएसटी।
L G S
और इस सीजीएसटी एसजीएसटी पे फ्लिपकार्ट ने टीसीएस काटा या नहीं काटा? और कौन सा काटा? सीजीएसटी। और सीजीएसटी जाएगा सेंट्रल के पास और एसजीएसटी जाएगा नागालैंड के पास। और फ्लिपकार्ट का ऑफिस कहां पर है? बैंगलोर। कहां पर है? तो अब उसके पास कोई भी व्यक्ति कहीं से भी रजिस्टर्ड हो सकता था। अब एक व्यक्ति है जो नागालैंड से रजिस्टर्ड है और नहीं है, तो क्या अब फ्लिपकार्ट को इस व्यक्ति का टीडीए टीसीएस काटने के लिए क्या अपना ऑफिस खोलना पड़ेगा या नहीं? कहां पर? नागालैंड में खोलना पड़ेगा और वहां पर रजिस्ट्रेशन भी लेना पड़ेगा। तो फ्लिपकार्ट कंपनी ने कहा कि भैया हमें जो है ना रजिस्ट्रेशन लेने में कोई दिक्कत नहीं है, रजिस्ट्रेशन हमारे GST वाले बंदे ले लेंगे, हमें रिटर्न भरने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहां पर ऑफिस चलाएं, ये व्यक्ति 10-20 हजार की तो सेल करता है पूरे महीने में, और वहां पर हमारे ऑफिस का किराया ही 5,000 10,000 आ जाएगा। क्लियर है? तो गवर्नमेंट ने ये आउट ऑफ द बॉक्स जाकर फ्लिपकार्ट कंपनी को ये मोहलत दी और कहा कि रजिस्ट्रेशन तो तुम्हें कराना पड़ेगा। किस वजह से? टीसीएस और टीसीएस काटने के लिए, लेकिन जाओ तुम अपने आप को रजिस्टर्ड कराना, तुम अपने आप को रजिस्टर्ड कराना नागालैंड में ही, लेकिन आप एड्रेस यूज कर सकते हो बैंगलोर का। कहाँ का एड्रेस यूज कर सकते हो? बैंगलोर का। तो यहाँ पर ये आपके लिए एक एक्सेप्शनल है। ये केस भी मैं इसलिए बता रहा हूं कि मेरे पास एक कंसल्टेंसी के लिए आया कि हम ईसीओ हैं, ई कॉमर्स ऑपरेटर की तरह काम करते हैं, फ्लिपकार्ट अमेजन की तरह, तो कई लोग हमसे जुड़े हुए हैं, लेकिन हमारा ऑपरेशन सिर्फ गुजरात में है। तो लेकिन एक व्यक्ति हमसे दिल्ली से जुड़ना चाहता है, एक यूपी से जुड़ना चाहता है, तो क्या हमें रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा? यस, लेना पड़ेगा। क्या हमें वहां पर ऑफिस खोलना पड़ेगा? नो, वहां पर ऑफिस नहीं खोलना पड़ेगा। ये वाली बात को किसने जस्टिफाई करा? रूल 12 1 ए ने। किसने? रूल 12 1 ए ने। मैं पहले तुम्हें रूल 12 पढ़ाता हूं। ये वो रूल है जो मैं इन जनरल कभी कोर्स में नहीं पढ़ाता था, लेकिन चूंकि अब कंसल्टेंसी का काम आने लगा है इन रूल्स के बेसिस पर, तो हमें ये पढ़ाने पड़ रहे हैं। ठीक है, क्लियर हुआ? Grant of registration to person required to deduct tax at source और टीसीएस। ध्यान से पढ़ना, any person required to deduct tax in accordance with the provision of section 51, ठीक है, और इन प्रोविजन ऑफ सेक्शन 52, वो सिंपली एक एप्लीकेशन सबमिट करेंगे। कौन से फॉर्म में करते हैं ये एप्लीकेशन सबमिट? आरईजी 07 में। नॉर्मल एप्लीकेशन जाती है आरईजी 01 में, लेकिन जो टीसीएस और टीडीएस वाले होते हैं वो किस में देते हैं अपनी एप्लीकेशन? आरईजी 7 में, for grant of registration. A person applying for registration, 1A का मतलब क्या है? 1A का मतलब क्या है? अमेंडमेंट, पहले से नहीं था, बाद में आया। A person applying for registration to deduct collect tax in accordance with the provision of this, this in a state or union territory where he does not have a physical presence. जहां पर उसकी क्या नहीं है, हमारे एग्जाम्पल में फ्लिपकार्ट की फिजिकल प्रेजेंस कहां नहीं थी? नागालैंड में। ठीक है, shall mention the name of the state और यूनियन टेरिटरी इन पार्ट ए। वो अपने यूनियन टेरिटरी या स्टेट का नाम लिख देगा आरईजी 07 में, in the name of state और union territory in part B thereof in which the principal place of business is located which may be different from the state और union territory mention in part A. तो कल को अगर आपसे बड़ी कंपनी में इंटरव्यू होता है तो इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं कि भाई वहां पे हमारा रजिस्ट्रेशन नहीं है, तो ये फैसिलिटी सिर्फ किसे है? टीडीएस और टीसीएस वाले को, ठीक है। और फिर प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा, इसे ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन कर देगा। इसमें बस यही स्पेशल बात थी जो मुझे बतानी थी। तो ये वाला जो रूल है इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ये हटके रूल है। <coughs> यहां पर क्लियर हुआ ये वाला रूल? हाँ जी, समझ आया वाला रूल? लेकिन ये किस पे एप्लीकेबल है? सिर्फ टीसीएस और टीसीएस वालों को।
टीसीएस
और ये जो भी रूल मैं आपको बता रहा हूं, ये मैं इस वजह से बता रहा हूं क्योंकि इनकी सबकी कंसल्टेंसी आई है, सबने मेरे से कंसल्टेंसी ली है। तो अगर मैं ये ना पढ़ा होता तो मैं वो नहीं ये जवाब नहीं दे पाता। क्लियर हो गई ये वाली कहानी? यहां तक कोई दिक्कत हो तो बोलो, बोलो जी, यहां तक कोई दिक्कत? अब होमवर्क लिख लोगे अपना, आज इतना ही रहने दे। हाँ देखो, आपको हमने क्या करा है, जो हमारी मेन बुकलेट थी पहली क्लास, उसमें एक बार लिस्ट दे दी हमने आपको कि क्या क्या सेक्शन है, क्या क्या रूल पढ़ने हैं, है ना, जिसमें सारे आप कभी भी टिक मार्क कर लो। और हमने क्या करा कि जैसे अब हमने बनाया चैप्टर रजिस्ट्रेशन का, उसमें भी हमने कोशिश करी कि शुरुआत में तुम्हें एक चार्ट दे दिया जाए और साथ में ही तुम्हें बता दिया जाए, जिससे कि आप समझ लो। लेकिन ये जो रूल्स हैं बहुत सारे, ये भैया मैं नहीं करा पाऊंगा आपको, तो इसलिए इन्हें पढ़कर आना आप जरूर। अगर पढ़कर आओगे तो देखो एक प्लेन रीडिंग है, तो जैसे जो चीज इंपॉर्टेंट है, जैसे इस वाले रूल में grant of registration TDS TCS में कौन सा रूल इंपॉर्टेंट था, बारह वन ए, ठीक है, क्लियर हुई मेरी बात या नहीं? तो अब जैसे ये नए रूल्स होंगे, रूल 21 ए, ये इनमें मैं आपको ये चीजें करा दूंगा, लेकिन आपको ये सारे रूल्स पढ़कर आने होंगे। 21 मार्च को हमारी क्लास नहीं होगी, अगली क्लास हमारी कब होगी? 28 मार्च को। 28 मार्च को कई लोग कहेंगे होली है, तो भैया होली वो वाली है, ठीक है, जिसके अंदर रंग नहीं होता, मतलब छोटी होली। तो छोटी होली को तो कोई दिक्कत नहीं है ना, छोटी होली को क्लास रख सकते हैं। तो छोटी होली को आपको आना 28 तारीख को, उस दिन आपकी अगली क्लास होगी, होमवर्क करके आना। हमारा टारगेट ये रहेगा कि रजिस्ट्रेशन को थियोरेटिकली फिनिश कर लें, ठीक है, रजिस्ट्रेशन को थियोरेटिकली फिनिश कर ले, फिर एक क्लास हम प्रैक्टिकल की जरूर आपको कराएंगे, जिससे कि जब थ्योरी हमने कर रखा होगा तो हमें प्रैक्टिकल समझ आ जाए। लेकिन प्रैक्टिकल में हमें टाइम नहीं लगेगा। रजिस्ट्रेशन का समझ लो कि लगभग हमने 4 घंटे की क्लास आज कर ली, ठीक है, अगली अगर चार घंटे की क्लास में, अगली अगर हम चार घंटे की क्लास में थ्योरी और खत्म कर लेते हैं, क्योंकि कैंसिलेशन की जो थ्योरी है, GST कैंसिलेशन अब इसमें इंपॉर्टेंट है, वो थ्योरी बहुत ज्यादा जरूरी है, सेक्शन 29। ठीक है, सेक्शन 25 के अंदर जो अमेंडमेंट आई है आधार कार्ड ऑथेंटिकेशन वाली, ठीक है ना, सेक्शन 25 6 ए बी सी डी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमारे को चार घंटे और लग जाएंगे। तो हमारा ये है कि तीन क्लासों में बारह घंटे की क्लास में हमारा रजिस्ट्रेशन खत्म हो जाए, क्योंकि हम बारह घंटे से ज्यादा रजिस्ट्रेशन पे नहीं लगा सकते। इसमें हमें थ्योरी भी खत्म करनी है, प्रैक्टिकल भी खत्म करना है, रूल्स भी खत्म करने हैं, और अगर हमें समय बचा तो आपसे कुछ क्वेश्चंस भी हम पूछेंगे। क्लियर हुआ? लेकिन ये तभी संभव हो पाएगा कि जब आप रूल्स पढ़कर आओ और नेक्स्ट क्लास का होमवर्क सेक्शन 25 के जो रिमेनिंग सेक्शन है वो पढ़कर आओ, और जो कैंसिलेशन का सेक्शन है 29 वो पढ़कर आओ। ठीक है, अब जो टफ है वो मैंने आपको बता दिया। ठीक है, और फिर उससे अगली क्लास में हम क्या कराएंगे, प्रैक्टिकल। क्लियर हुई मेरी बात? प्रैक्टिकल तभी करना है ना जब पूरा थ्योरी आ जाए। हाँ, मजा आ रहा है ना थ्योरी में, है ना? आशा करता हूं अगर ये आपने वीडियो सही से समझी होगी और इसका रिवीजन करोगे तो आपको अब ये पता लग जाएगा कि किसे रजिस्ट्रेशन कराना है और किसे नहीं कराना। अभी तक जो आप बताते थे सिर्फ तुक्के से बताते थे, पता तो अब भी था, लेकिन अब आप बाय लॉ बताओगे। ठीक है, अगर इस वीडियो को आपको अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर तो कैसे करोगे, अपने दोस्तों को बता देना कि भाई रजिस्ट्रेशन की हम पे डीपली नॉलेज है, क्योंकि मैं जब ये रजिस्ट्रेशन कराऊंगा तो इसमें याद दिला देना मुझे नेक्स्ट क्लास में एक रूल टेन जरूर कराना है मुझे, और जब रूल टेन कराऊंगा तो आपको एक लिंकेज कराऊंगा सेक्शन अट्ठारह से, जो आईटीसी का सेक्शन होगा, ये भी मुझे जरूर बता देना। तो इस लिंकेज को कराने के लिए पहले आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए, रूल्स आपके पढ़े होने चाहिए। अगर आपको इस वीडियो को देखने में कुछ भी दिक्कत है, कोई भी चीज समझ नहीं आई है, वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेरी है, नंबर मैं आपको दोबारा दे रहा हूं, आप हमें व्हाट्सअप कर देना। चलिए जी, इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। नेक्स्ट क्लास अट्ठाईस मार्च को होगी, आज की क्लास हमारी चौदह मार्च को हुई है, एक क्लास का गैप है। ठीक है, जो अट्ठाईस मार्च को क्लास होगी उसमें रजिस्ट्रेशन कहां से शुरू करेंगे हम, ट्वेंटी फाइव को खत्म करेंगे। ठीक है जी, और सेक्शन ट्वेंटी नाइन हमारा मेन फोकस रहेगा और रूल्स हमारे मेन फोकस रहेंगे, मतलब कि बचा कुचा जितना भी है थ्योरी पार्ट हम नेक्स्ट क्लास में फिनिश अप कर लेंगे। ठीक है जी, चलिए जी, थैंक यू।